नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर हम बहुत अच्छे हैं, आप सुनाइएगा। हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। हमने दोनों डोज लगवा ली हैं वैक्सीन की और उम्मीद करते हैं कि आपने भी लगवा ली होंगी। नहीं लगवाई है तो लगवा लीजिएगा। दूसरी डोज कल लगवाई है और आज ऐसा लग रहा है जैसे मुझे नींद ना आए, मुझे चैन ना आए, पर कोई बात नहीं। चलें? यस सर, वैक्सीन ध्यान से लगवा लीजिएगा। लास्ट क्लास में हमने क्या गुल खिलाए थे उनका एक हल्का सा रिकैप ले लेते हैं। सप्लाई चैप्टर था, इसमें छोटी सी एक करेक्शन थी बेसिकली। यहां पर यह था कि जब हम एक बिजनेस एसेट का परमानेंट या फिर टेम्परेरी ट्रांसफर करते हैं तो वो सप्लाई बन जाती है, विद कंसीडरेशन हो या विदाउट कंसीडरेशन हो। ये चर्चा की विद कंसीडरेशन विदाउट कंसीडरेशन, ये शब्दावली रेलिवेंट होती है सिर्फ ये पता करने के लिए कि वो घटना सप्लाई है या नहीं। जब एक बार कोई चीज सप्लाई बन गई है और हमें ये डिसाइड करना है कि वो गुड्स की या सर्विस की, तो इस क्लासिफिकेशन के लिए अब ये बोलना जरूरी नहीं है कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट थी या विद कंसीडरेशन थी। तो अकॉर्डिंगली इन्होंने यहां पर सुधार कर दिया लाकर कि शेड्यूल टू के अंदर जो विद कंसीडरेशन और विदाउट कंसीडरेशन जैसी बातें थी उनको यहां से हटा दिया गया है। राइट? यस सर, कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है सर जी। आगे बढ़ते हैं। आगे आ, क्या निकल के आया था साहब यहां पर? ये अपना था कॉम्पोजिशन स्कीम। इसमें जो व्यक्ति एलिजिबल नहीं होते हैं वह तीन जगहों पर और सर्विस वर्ड ऐड किया गया है। क्यों ऐड किया गया है वो मैंने आपको इसका रीजन दे दिया। तो ये ऐड होना जरूरी था, जब तक ऐड नहीं था तो कहीं ना कहीं एक लॉ मेकर का जो पर्पज होता है वो डिफीट हो रहा था, उसका ऐसा कोई इंटेंट नहीं था। तो जब बात ध्यान में आई कि यार यहां पर तो और सर्विस भी होना चाहिए, तो इन्होंने यहां पर ये ऐड कर दिया है। <clears throat> उसके बाद में फिर यहां पर मैंने एक बहुत ही शानदार सी बैकग्राउंड आपके सामने रखी थी कि अगर मैं यहां पर हूं और मैं पीछे से लेता हूं भाई अपने इनवर्ड सप्लाई लेता हूं, आगे आउटवर्ड सप्लाई देता हूं, और हर व्यक्ति यही चाहता है कि सामने से तो जीएसटी कलेक्ट कर ले पर सरकार को कम से कम देना पड़े, तो इसके लिए चोरी चकारी के प्रावधान आ जाते हैं। हर व्यक्ति चाहता है कि उसका नेट जीएसटी नीचा देखे। इसको नीचा दिखाने के लिए व्यक्ति कितना नीचे तक गिर जाता है आप अनुमान भी नहीं लगा सकते। वो कभी-कभी अपने टैक्स की चोरी करता है, इवेजन करता है, या फिर आईटीसी को अनयूजुअली इन्हांस करता है, बढ़ाता है, उसके लिए बड़े-बड़े कारनामे करता रहता है, लाइक इनवॉइस इश्यू नहीं करेगा या फेक इनवॉइस इश्यू करेगा या अंडर वैल्यू इनवॉइस इश्यू करेगा, इनवॉइस के साथ प्ले करता है।
उधर पीछे से सप्लाई ली नहीं और इनवॉइस आ गया, खर्चा बुक कर लिया फर्जी, या सप्लाई ले ली पर इनवॉइस नहीं लिया, है ना। तो ये लोग प्रैक्टिस करते हैं कि अगर मैं पीछे से 100 यूनिट लेकर आ रहा हूं और मैं आगे किसी पार्टी को माल बेच रहा हूं, एक पार्टी कहती है भैया <clears throat> कच्चे में दे दो, बिल नहीं चाहिए, बिल नहीं चाहिए, वो कह रहा बिल नहीं चाहिए, कच्चे में दे दो, क्योंकि सामने वाला अगर मान लीजिए एंड यूजर है, सामने वाला एंड यूजर है, तो बोलेगा भाई साहब मुझे आप बिल मत दो, कच्चे में दे दो, क्योंकि बिल दोगे तो जीएसटी लगा कर दोगे और जीएसटी लगा कर दोगे तो उसे क्रेडिट मिलने वाला है नहीं, सामने वाला अनरजिस्टर्ड है, तो वो चाहेगा कि भैया कच्चे में दे दो ताकि मेरा जीएसटी बचे। और अब इसका मिसमैच करेगा कि जो कच्चे में रिमूव कर दे, डिपार्टमेंट क्वेश्चन मार्क डालेगा, भाई ये कहां गया गुड्स तुम्हारा दिखाओ, क्योंकि फिजिकली स्टॉक तो निकल चुका है पर बिलिंग तो हुई नहीं उसकी। तो कुछ लोग ऐसे आते हैं इनके पास में जो रजिस्टर्ड पर्सन होते हैं कि हमें सप्लाई मत दो, हमें सिर्फ बिल दे दो। तो किसी को गुड्स बेच रहा है और किसी को बिल बेच रहा है खाली। तो ऐसे करके लोग मैनिपुलेट करके चलते हैं चीजों को। तो इन्हीं सभी से गवर्नमेंट के अधिकारी परेशान है। ज्वाइंट कमिश्नर साहब से लंबी चौड़ी बात हुई थी हमारे अभी जो रिसेंटली रेगुलर बैच कंप्लीट हुआ उसके अंदर। विश्वास मानी बहुत सारी परत खुल के सामने आई उनसे डिस्कशन के दौरान, और जो बातें हम पहले एज्यूम करते थे कि डिपार्टमेंट में ऐसा होता होगा, वो सारे क्वेश्चन मैंने उनसे किए ड्यूरिंग द क्लास कि ये कैसे होता है, वो कैसे होता है, और उन्होंने बड़ा प्रैक्टिकली बड़े फ्रेंडली एटमॉस्फेयर में सारी जानकारी हमको दी। उनका कहना यह था कि सर हमारा जो मेन पर्पज है वो यही करते हैं, हम क्या करते हैं, जीएसटीआर वन थ्री बी को यहां मैच करा लिया, तो इनका मैच कराने के लिए कोई वन टू वन वैसे नहीं बैठते, बीफा नाम का सॉफ्टवेयर होता है, इनकी मैचिंग कराते हैं, इससे यहां मैचिंग कराते हैं, और टू ए वो जो पीछे से जीएसटीआर वन यहां से निकल कर आ रहा है। तो लोग क्या करते हैं, <coughs> जीएसटीआर वन में दिखा दिया लेकिन थ्री बी तक आते आते उसे गायब कर दिया इनवॉइस को, मतलब नियत में खराबी आ गई। इसलिए सरकार चीजों को इनवॉइस लेवल पर ही पकड़ना चाहती है, फेक इनवॉइसिंग को पकड़ना चाहती है, खोखली इनवॉइसिंग को पकड़ना चाहती है। इसलिए सरकार ई वे बिल लेकर आई, ई इनवॉइस कॉन्सेप्ट लेकर आई। ई इनवॉइस का दायरा सरकार बढ़ाती जा रही है, पहले 500 करोड़ था, फिर 100 करोड़ वालों तक के लिए आया, अभी 50 करोड़ वालों के लिए, तो उसका दायरा बढ़ता जा रहा है। सरकार <clears throat> डायनामिक क्यूआर कोड का कॉन्सेप्ट लेकर आई कि इनवॉइस को पेमेंट के साथ लिंक करके रखिएगा। इसमें क्लेरिफिकेशन रिसेंटली आई हुई है कि अगर मान लीजिए अब डायनामिक क्यूआर कोड तो जनरेट नहीं कर रहे हैं, लेकिन किन्हीं अदरवाइज तरीके से आप इनवॉइस और पेमेंट को लिंक कर रहे हैं, तो यहां गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव फुलफिल हो जाता है, तो डायनामिक क्यूआर कोड की रिक्वायरमेंट को फुलफिल मान लिया जाता है। उसके बाद में फिर यहां सरकार एक और कॉन्सेप्ट लेकर आई है एक परसेंट वाला। हम इसकी अभी शुरुआत करेंगे। एक परसेंट वाला कॉन्सेप्ट क्या है? आधार वेरिफिकेशन की बात करेगी, केवाईसी प्लस पीवीआर की वहां पर बात करी गई।
पीनल एक्शन सरकार लेती है, ब्लॉक कर देंगे ई वे बिल को, सस्पेंड कर देंगे रजिस्ट्रेशन को, है ना। मास्टरमाइंड को पकड़ने के लिए एक नया जाल बिछा कर लेकर आए हैं। जो आपका अनड्यू आईटीसी आप ले लेते हैं, इसको एक नॉन बेलेबल ऑफेंस सरकार ने बताया, खूब डरा धमका रही है। आईटीसी को जो लेजर है उसका फ्रीज कर देंगे अगर आपने कुछ उल्टे पुल्टे कारनामे किए तो, क्योंकि अल्टीमेटली जो चिड़िया की आंख, मछली की, जो मछली की आंख है वो ये है, यहां पर ये नहीं होना चाहिए, और अगर होता है तो फिर सरकार उस पर एक्शन अपना लेकर चलती है, और अधिकारी का जो मोस्टली टाइम होता है वो इन्हीं कामों में जाता है। तो यहीं से आगे बढ़ते बढ़ते हम आगे बढ़े थे मालिक, और यहां पर एक छोटा सा सुधार और किया गया था। इनवॉइस की यहां पर चर्चा करी गई थी और बताया गया था कि भाई देखो, हमारे पास में जो स्पेशल इनवॉइसिंग जो बैंकिंग और इंश्योरेंस की हम बात करते थे उसके लिए पहले पावर नहीं थी लॉ के अंदर, अभी वो पावर यहां पर जनरेट कर दी गई है, तो कोई ऐसा इंपैक्ट नहीं कर रही ये वाली अमेंडमेंट। उसके बाद में ये आ, आपका ये आ गया, और जो ई इनवॉइस है लिमिट रिड्यूस्ड टू 50 करोड़ रुपीस। उसके बाद क्यूआर कोड की वहां पर डायनामिक क्यूआर कोड की बात हो गई, एंड उसके बाद फिर ये क्लैरिफिकेशन थी कि इनवॉइस पेमेंट को लिंक करेंगे, एंड उसके बाद इनपुट टैक्स क्रेडिट के अंदर हम आए <clears throat> और यहां पर आकर बताया गया कि देखिए जो हमारी लास्ट डेट होती है क्रेडिट को बुक करने की, तो पहले क्या था कि ये इनवॉइस की शक्ल देखते थे और अगर कोई डेबिट नोट भी इसके संबंध में इश्यू किया गया है तो डेबिट नोट और इनवॉइस दोनों के लिए एक जैसा ट्रीटमेंट हुआ करता था। मतलब ये कि अगर मान लीजिए एक बंदर है, हम्म, माँ है, मादा बंदर, तो वो अपने बच्चे को अपने कलेजे से चिपका के रखती है और आप केले बांटने जाते हो तो हाथ तो सिर्फ उसकी माँ का ही आएगा ना, जो छोटा बच्चा है बंदर का, तो एक केला आपने उनको दे दिया। तो लेकिन जब बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो बच्चा अलग से हाथ आपके सामने करता है, तो उसका एग्जिस्टेंस अलग हो जाता है। ऐसे यहां पर किया गया है, पहले डेबिट नोट को चिपका के रखा जाता था इनवॉइस, तो इनवॉइस कौन से फाइनेंशियल ईयर में इश्यू किया गया है उसके आधार पर क्या लास्ट डेट निकलती है, वही लास्ट डेट डेबिट नोट के लिए भी एप्लीकेबल होती थी, भले ही debit note different financial year में इश्यू किया गया हो। लेकिन अब डेबिट नोट के संबंध में जो आईटीसी की बात होगी वो अब निर्भर करेगी इस बात के ऊपर कि वो खुद डेबिट नोट कौन से फाइनेंशियल ईयर के अंदर इश्यू किया गया है, इंडिपेंडेंट बना दिया गया है। फिर यहां पर आगे हम ये अपने तमाम प्रकार के <clears throat> इसकी बात करी हमने, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के बाद में ये आया निकल के कि जो मिसिंग इनवॉइस होते हैं उनके संबंध में हम कितना क्रेडिट ले सकते हैं, तो जितना जीएसटीआर 2 में दिख रहा है उसमें 5% और ऐड कर दीजिए, उतना तक ले सकते हैं। पहले ये 10% अपना हुआ करता था।
फिर रजिस्ट्रेशन चैप्टर में कई सारी अमेंडमेंट्स हमें देखने को मिली। रजिस्ट्रेशन बिल्कुल शादी की तरह होता है, उस तरह से मैंने इस चैप्टर को यहाँ पर देखा था साहब, और उसके चलते इसमें जो जो चेंजेस आपके लिए आए हैं वो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दे रखे थे। हालांकि पूरा चैप्टर मैंने आपको दिया है ये एक एनालाइज करके, क्योंकि कहीं कोई किसी प्रकार की दिक्कत आपके दिमाग में ना रह जाए। तो रजिस्ट्रेशन टेकन मतलब शादी मुबारक। फिर झगड़ा हो सकता है, झगड़े के बाद दोनों एक दूसरे से अलग रहेंगे, यानी कि राज जो शादी थी वो सस्पेंड रहेगी। फिर वो हो सकता है वापस बोलचाल हो जाए या फिर बात तलाक तक पहुंच जाए। तो अलग-अलग घटनाक्रम जब होते हैं तो वहां पर ट्रीटमेंट क्या रहेगा वो सारा हम अपना बता के चलते हैं। सबसे पहले पॉइंट, जब एप्लीकेशन है वहां पर एक चेंज डाला गया है। चेंज डाला गया है कि जब आपकी एप्लीकेशन वहां पहुंचती है तो आपको ये देखिए क्या आपके केस में पीवीआर हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर आपके केस में फिजिकल वेरिफिकेशन है, पीवीआर हो रहा है, तो अधिकारी का जो फर्स्ट रिएक्शन आ रहा होगा उसमें वो 30 डेज का समय लेगा। पीवीआर होने के क्या कारण हो सकते हैं? नंबर एक, जब आप GST portal पर जाकर अपने ऑथेंटिकेशन को ऑप्ट आउट नहीं करते हो, जैसे मैं आपको दिखाना चाहूंगा मैं क्या बात कर रहा हूं। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे आ गया ये G S T dot G O V dot in, dot G O V dot in आपका ये पोर्टल आ जाता है। ठीक है, मैं इसमें जरा लॉग इन कर लूं, एक सेकेंड। देखो साहब, ये मैं यहां तक आ गया, मैं आपका समय बचाने के लिए। तो यहां जब ये हम आ जाते हैं पोर्टल पर तो वहां सर्विसेज पर आते हैं। सर्विसेज के अंदर रजिस्ट्रेशन में आएंगे, रजिस्ट्रेशन में न्यू रजिस्ट्रेशन पर आ जाते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन पर आते हैं तो यहां हमें सिलेक्ट करना होता है कि मैं कौन हूं, पार्ट ए टैक्स पेयर है, टैक्स डिडक्टर है, कौन है, या टैक्स कलेक्टर है, जीएसटी प्रैक्टिशनर है। मान लो मैं टैक्स पेयर हूं, मैं यहां पर आ जाता हूं। सेलेक्ट करते हैं अपना कि भाई कौन से स्टेट में है, जहां पर भी मेरा कारोबार मैं स्टेट अपना सेलेक्ट कर देता हूं, चाहे चंडीगढ़ में हो चाहे यूपी में, चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर देंगे उसके अंदर आकर हम हमारा यहाँ पर आ, जो परमानेंट अकाउंट नंबर है उस पर जो हमारा नाम लिखा हुआ है वो यहाँ पर आ जाएगा और पेन हमारा इसमें नीचे लिख दिया जाएगा। उसके बाद ये ईमेल आईडी और then बाबू हमारा जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर लिख दिया जाएगा। कैप्चा फिल करेंगे, सबमिट कर देंगे। फिर हमारे पास में दो ओटीपी आते हैं, एक मेल पर आएगा और एक हमारे मोबाइल एसएमएस के थ्रू आएगा। दोनों ओटीपी डालते हैं तो उसके बाद हमारा ये सारा का सारा डेटा वेरीफाई हो जाता है। क्या क्या स्टेट वेरीफाई हो गया, पैन वेरीफाई हो गया, हमारी ईमेल आईडी और हमारा मोबाइल नंबर ये वेरीफाई हो जाता है। ठीक है, ये होता है पार्ट ए बेसिकली। और उसके बाद ये मैं पूरा फुलफिल कर देता हूं तो यहां पर ये टीआरएन जनरेट हो जाता है। अगला पेज ये आता है, मैंने टीआरएन जनरेट कर रखा है दरअसल ताकि ओटीपी वगैरह का चक्कर ज्यादा आपके सामने आकर ना पड़े, तो मैं इसमें टीआरएन अपना भर दूं मालिक। हाँ जी भर दीजिए।
मैंने अपना यहाँ पर टीआरएन फिल कर दिया है जो मेरे पास में आया था, कैप्चा भी मैंने फिल कर दिया है और यहाँ से अब मैं आगे प्रोसीड्स कर जाता हूँ। तो जब प्रोसीड यहाँ से करेंगे मालिक तो मेरे मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, मैं इस ओटीपी को भी इसमें डाल देता हूँ। तो ये इसमें मैंने अपना ओटीपी डाल दिया, ओटीपी डाल के क्लिक किया तो मेरे सामने ये खुल जाता है यहाँ पर आकर। अब मुझे यहाँ पर क्लिक करना है एक्शंस के ऊपर। अब जैसे मैंने एक्शंस पे किया तो इसे बोलते हैं पार्ट बी, ये आपकी एप्लीकेशन का पार्ट बी है, ठीक है। अब इसमें कई सारी इंफॉर्मेशन मांगी गई हैं, ये अलग-अलग पेज हैं, ये इसका पहला पेज, दूसरा, तीसरा, जो ऊपर आप देख रहे हैं ये अलग-अलग पेजेस हैं इसके। और इसका जो सेकंड लास्ट पेज दिखाई दे रहा है वो है आपका आधार ऑथेंटिकेशन को लेकर, ठीक है। अच्छा जी, ध्यान दीजिएगा पार्ट ए और पार्ट बी। एक अमेंडमेंट और इसके अंदर आई हुई है कि जब मैं मेरा ये पार्ट बी को भी भरने के बाद अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर देता हूं, उसके बाद पीवीआर होता है या मेरी आधार ऑथेंटिकेशन होती है एज द केस में भी, तो उसके बाद मेरा एआरएन जनरेट होता है। एआरएन जनरेट होने के बाद अगर कुछ दिक्कत निकल के आती है, कुछ डेफिशिएंसी निकल के आती है, तो अधिकारी मुझसे उसकी क्लैरिफिकेशन मांग सकता है, तीस दिन या सात दिन एज द केस में भी। तो वहां क्लैरिफिकेशन वर्ड का मतलब यह है कि जो इंफॉर्मेशन मैं अपनी पार्ट बी के अंदर दे रहा हूं इन पर वो मुझसे क्लैरिफिकेशन मांग सकता है। पार्ट ए के अंदर जो इंफॉर्मेशन दी थी मैंने क्या क्या दिया था, स्टेट दिया था, नाम दिया था, mobile number, email ID etcetera दिया था और मैं टैक्स पेयर हूं, तो इस पर कोई क्लैरिफिकेशन नहीं मांगी जाएगी, वो तो है ही है भाई, उसमें क्या दिक्कत है, वो सारी चीजें ऑथेंटिकेट हो चुकी हैं ऑलरेडी, तो क्लैरिफिकेशन पार्ट बी में मांगी जाएगी। तो ये एक्सप्लेनेशन इस पर ऐड करी गई है। तो थोड़ा सा <clears throat> मैं आपको आधार वाले पेज पर लेकर जाना चाहता हूं। तो ये मेरा ट्रेड नेम यहाँ पर मैंने भर दिया, प्रोप्राइटरशिप इसमें आ गया, नॉर्थ ईस्ट रीजन ये पकड़ रखा, मैंने दिल्ली भरा था जो अपना मैंने टीआरएन जनरेट किया था। उसके अंदर यहाँ पूछता है कि क्या आप एक कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हैं, हैं तो ठीक है भैया अपनी डिटेल्स यहाँ पर दे दीजिए, क्योंकि कैजुअल टैक्सेबल पर्सन में एडवांस में पेमेंट करना होता है। तो यहाँ से आपसे जलान चलान जनरेट करवा लेगा, लेकिन मैंने कहा भाई साहब मैं नहीं हूँ कैजुअल टैक्सेबल पर्सन। तो क्या आप कॉम्पोजिशन को ऑप्ट कर रहे हैं? अगर कॉम्पोजिशन को ऑप्ट, जी हाँ, अगर मेरा न्यू रजिस्ट्रेशन है और I want to opt for composition scheme, तो मैं रजिस्ट्रेशन के साथ ही यहां पर कर सकता हूं, जो भी रिक्वायर्ड डिटेल्स है मुझे यहां पर देनी पड़ जाएगी। उसके बाद में <clears throat> आप रजिस्ट्रेशन क्यों ले रहे हैं उसका रीजन दीजिए, अलग-अलग है। क्या आपने थ्रेशोल्ड लिमिट को क्रॉस कर दिया है, इंटरस्टेट सप्लाई है या कोई और कारण है? तो मैंने कहा भाई साहब मैंने ये क्रॉस कर दिया है, ये क्रॉस कर दिया, तो ये बताइए फिर आपकी date of commencement of business क्या थी? तो मैंने बताया भाई साहब ये मेरी थी, लेट सपोज दो अगस्त को मैंने धंधा शुरू किया था अपना, और यहां पर आकर साहब ये बताओ कि अब आप आ, रजिस्ट्रेशन की लायबिलिटी अराइज कब हो रही है, मतलब कि आप अपनी लिमिट को 10-20 लाख या 40 लाख जो भी आपके ऊपर एप्लीकेबल हो रही है उसको आपने कौन सी डेट पर लाइक निकाल दी थी। वो हमने कहा भाई साहब 12 तारीख को, 12 अगस्त को ही हमारी हो गई थी, तो अब 12 अगस्त से मेरे पास में 30 डेज का समय होता है, मैं अपनी एप्लीकेशन को यहाँ पर दे सकता हूँ। टाइप ऑफ रजिस्ट्रेशन वगैरह ये मैंडेटरी फील्ड मेरा नहीं है, यहाँ पर आकर मैं इसको कर दूंगा सेव एंड कंटिन्यू, यहाँ पर कर दिया जाएगा। कुछ रह तो नहीं गया, नहीं। सेव एंड कंटिन्यू होते ही आप देखिए मेरा पहला पेज भर चुका और मैं दूसरे पेज पर आ चुका हूं। जब इस पर इंफॉर्मेशन को भरता चला जाऊंगा तो ऐसे one by one, one by one मैं इंफॉर्मेशन को भरता चला जाऊंगा और जहां जैसी आवश्यकता होगी वहां पर आकर मुझसे बात कर ली जाएगी। यहां पर आकर ध्यान दीजिएगा, <clears throat> ये पूछ रहा are you citizen of India, अगर है तो अच्छी बात है, यहां से आपको आधार के लिए आगे लेकर जाएंगे। शुरुआत दौर में पुराने समय के अंदर आधार की बात यहां पर करी जाती थी, लेकिन अब ये वाला जो पॉइंट है आपका जो बॉक्स है इसको डीएक्टिवेट कर दिया गया है। देखते हैं क्यों कर दिया गया है। वो कह रहा है कि भाई साहब सेपरेट प्रोसेस हमने आधार के लिए रखवाया हुआ है, इसलिए ये वाला पॉइंट हमने यहां से डीएक्टिवेट कर दिया है। मैं आपको पोर्टल इसलिए दिखा रहा हूं ताकि बात आपके समझ में अच्छे से बैठ जाए कि आखिरकार चल क्या रहा है, आपको चीजें लाइक बार बार रिवाइज ना करनी पड़े। यहां देख लो आप, तो पहले यहीं से हो जाया करता था, आधार बस डालना होता था, उसकी ऑथेंटिकेशन या वेरिफिकेशन नहीं हुआ करती थी। तो वैसे करके, तो अगर मैं सिटीजन ऑफ इंडिया नहीं हूं तो क्या होगा, जरा ध्यान देखिए परिवर्तन कहां पर आ रहा है। इस पर देखना, पासपोर्ट वाले पॉइंट पर आकर देखना, जहां पर ये रेड फील्ड दे रखा है, रेड मतलब कि कंपलसरी फील्ड है। अगर मैं सिटीजन ऑफ इंडिया नहीं हूं तो मुझे यहां पर पासपोर्ट देना पड़ जाएगा, और अगर मैं सिटीजन ऑफ इंडिया हूं तो मुझे पासपोर्ट मेरे लिए मैंडेटरी फील्ड नहीं रह जाता है। ठीक है, अच्छा जी। दूसरा, अगर मैं यहां पर ऐसे क्लिक करके चलता हूं तो फिर अगले वाले पॉइंट पर जाकर मालिक जहां आधार ऑथेंटिकेशन की बात आती है तो आधार वाली जो रिक्वायरमेंट है वो मेरे ऊपर अब लागू नहीं होगी। यहां पर आकर जो अगली पॉइंट है, यहां मैं पहुंच जाता हूं, आधार वाले पेज पर मैं डायरेक्ट जंप करके पहुंच गया। तो यहां पर जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्या आप आधार ऑथेंटिकेशन, मैं देखिए सेकंड लास्ट पेज पर आ गया हूं, यहां पर पूछता है आधार का वो शुरू के जो सेकंड नंबर पेज था उस पे से आधार की रिक्वायरमेंट को डीएक्टिवेट करके सेकंड लास्ट पेज पर ले आए हैं। क्या आप आधार को ऑप्ट करना चाहते हो या नहीं करना चाहते हो, ऑथेंटिकेशन करवाओगे? अगर मैं आज यहाँ पे नो कर देता हूं कोई दिक्कत नहीं, मेरी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी, लेकिन उसके बाद फिर मेरा पीवीआर होगा, फिजिकल वेरिफिकेशन मैंडेटरी करवा दिया जाएगा। क्या बोलता है, application will be marked for site visit mandatorily, कि आपकी साइट विजिट मैंडेटरी होगी। ध्यान दीजिए, ये वर्डिंग से भी पता लग रहा है कि ऐसा नहीं कि साइट विजिट सिर्फ इसी केस में होती है जब आप आधार नहीं दे रहे हो।
इस केस में तो मैंडेटरी होती है, बाकी किसी और वजह से भी साइट विजिट यानी कि फिजिकल वेरिफिकेशन आपका करवाया जा सकता है। और जब जब फिजिकल वेरिफिकेशन की बात होगी तब तब वह आपके लिए थर्टी डेज का समय ले लिया जाएगा। अगर मैं इसको यस करता हूं तो यस करने पर कहता है कि ठीक है भैया कोई दिक्कत नहीं, यस करके आप इसे सबमिट कर दीजिए। यहां आधार के बारे में और कुछ नहीं करा, बस आपको ऑप्शन चूज करना है, ऑथेंटिकेट करवाना चाहते हो या नहीं करवाना चाहते हो। और मैं करूं करवाओ भैया, फटाफट अपना एप्लीकेशन मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा आपको। तो सेव एंड कंटिन्यू करके मैं अपनी इस एप्लीकेशन को फाइल कर दूंगा। उसके बाद फिर मेरे मोबाइल पर और मेरे इस, अ, ईमेल आईडी पर एक लिंक आएगा। उस लिंक को जैसे मैं क्लिक करूंगा तो वहां पर वो आधार नंबर मुझसे मांगेगा और जो आधार सेंटर पे मैंने अपना मोबाइल नंबर दे रखा है उस पर एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी मैं जैसे ही वहां पे डालता हूं तो मेरा आधार ऑथेंटिकेट हो जाता है और उस पोर्टल को सूचना मिल जाती है। जैसे वो सूचना पोर्टल पर मिलती है, अब मेरी एप्लीकेशन को हर मायने में कंप्लीट माना जाएगा और अब अधिकारी उस एप्लीकेशन को एक्नॉलेज करेगा और एक्नॉलेज करते ही उसका ARN application reference number की हाँ आपकी कोई एप्लीकेशन आई हुई है उसको वहां पर रिकॉग्नाइज करेगा और उसके सेवन डेज के अंदर अंदर हमें आरसी ग्रांट कर देगा या फिर सात दिन के अंदर अंदर हमें एक डेफिशिएंसी, अ, अ, दे देगा कि भाई हमें ये क्लैरिफिकेशन और चाहिए। लेकिन क्लैरिफिकेशन मांग सकता है सिर्फ इस पार्ट बी के संबंध में, जो भी यहां पर पेजेस दिख रहे हैं इनके संबंध में, पार्ट ए के संबंध में कोई भी जानकारी नहीं मांगी जा सकती है। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। हाँ बोलोगे तो मुझे अच्छा लगेगा। <clears throat> जब तक मैं चीजों को पोर्टल से आपको लिंक ना करा दूं मुझे चैन नहीं आता है मालिक। तो आगे बढ़ते हैं प्रभु। तो यहाँ तीस दिन और सात दिन की चर्चा चल रही थी हमारी, एंड उसके बाद में एक पॉइंट और आया था इसके अंदर, उसमें बोला गया था कि, अ, <clears throat> voluntary basis पर आप ले भी सकते हो और एग्जिट भी कर सकते हो। मन करे तो शादी करवा लीजिए, मन करे तो तलाक भी हो सकता है ऐसे व्यक्तियों का। उसके बाद यहां पर बोला गया कि कैंसिलेशन के लिए कुछ एक एडिशनल फील्ड यहां पर सरकार ने ऐड किए हैं। बीफास नाम के सॉफ्टवेयर से पता लगाते हैं कि क्या आपने एक्सेस क्रेडिट ले रखा है या जीएसटीआर वन आपका एक्सेस है जीएसटीआर थ्री बी की तुलना में, है ना, या जीएसटीआर आप भाई आपके जीएसटीआर थ्री बी को कंपेयर करा रहे हैं, थ्री बी को कंपेयर करा रहे हैं आपके खुद के जीएसटीआर वन से या आपका जो वेंडर था जहां से आपको क्रेडिट मिलता है उसके जीएसटीआर वन से। ध्यान दीजिए, मेरा GSTR three B will be compared with my GSTR one, कि मैंने कोई इवेजन तो नहीं कर लिया, कोई इनवॉइस छिपा तो नहीं लिया, and with the GSTR one of my vendor, so that मेरा वहां पर आईटीसी के साथ उसका कोरिलेशन आए कि कहीं अनयूजुअल और एक्सेस आईटीसी तो नहीं ले रखा कि आउटपुट जीएसटी दस लाख का और आईटीसी भाई साहब भर के बैठे हो पचास लाख का। तो ये सब चेक करने के लिए वहां पर होता है और बीफा नाम का सॉफ्टवेयर कैटेगराइज कर देता है कि भाई साहब यहां मामला खराब है, जाके देख लो चल क्या रहा है। ठीक है जी, ऐसे करके। <clears throat> उसके बाद में फिर सस्पेंशन की बात यहाँ निकल कर आई थी और हमने उसके बारे में बात की कि सस्पेंशन के दौरान क्या-क्या नहीं हो सकता है। विदाउट, अ, अ, मतलब जो सस्पेंशन है, ऑर्डर है, वो किया जा सकता है बिना किसी अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ट के सस्पेंड कर सकते हैं। और जब चाहे, मतलब पत्नी भैया जब चाहे बोलना बंद कर सकती है और जब चाहे बोलना शुरू कर सकती है, उसकी यहां पर पूरी कॉल दी गई है, ठीक है। अच्छा, एक चीज और ऐड करी गई है, जैसे हम बोलते हैं ना कि सस्पेंशन के दौरान हम क्या-क्या नहीं कर सकते हैं। हमको ना, ना कस्टमर से जीएसटी लेना है, ना सरकार को देना है, ठीक है, ना रिटर्न फाइल करनी है हमने, ना ही सरकार से हमें कोई रिफंड मिलेगा और ना ही कोई किसी प्रकार का हम ई वे बिल इश्यू कर पाएंगे। No e way bill during the suspension period, e way bill issue नहीं हो पाएगा। तो इसका मतलब धंधा बंद, धंधा बंद मतलब कि अगर आपने बिना ई वे बिल के फिर भी आपने माल रिमूव किया तो आपका गुड्स रास्ते में सीज हो जाएगा और उसे नीलाम करवा दिया जाएगा। Is it okay? Yes sir. तो इसलिए बड़ी दिक्कत यहां पर सरकार ने पैदा खड़ी कर दी है इस बंदे के लिए। फिर बोल रहे हैं कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन में अधिकारी का जो थोड़ा लोड था उसके ऊपर उसको कम किया गया है कि रिवोकेशन की एप्लीकेशन पर आपको जो अपना फैसला सुनाना है, ये रजिस्ट्रेशन का और रिफंड का ध्यान दीजिए, पूरा का पूरा matter assistant commissioner, deputy commissioner के हाथों में होता है। बहुत सारे एसीडीसी हैं जो अपने स्टूडेंट हैं, उनसे रेगुलर बातचीत चलती रहती है, या तो उनका फोन आ जाता है या मैं कर लेता हूं कि क्या-क्या इश्यूज आते हैं, टैक्स पेयर के क्या ग्रीवेंसेस होते हैं, अधिकारियों की क्या परेशानी होती है, वो सब नजरों में आता है कि चल क्या रहा है। तो इनका वर्कलोड थोड़ा ज्यादा था, एक प्रेशर था माइंड के ऊपर, तो उसको और यहां पर बढ़ाया जा सकता है। तो ये सारी बात मालिक हमारी हो रही थी और मैंने अच्छा खासा आपको इसका रिकैप यहां पर दिया है। और अब हम बढ़ना चाहते हैं आगे की तरफ, और आगे आ जाता है अपना कौन सा चैप्टर, मैनर ऑफ पेमेंट का, ऐसे करके, ठीक है, यस सर। तो यहाँ इस चैप्टर के अंदर दो बातें आपकी आई हैं, एक छोटी सी और एक बहुत ही शानदार सा कॉन्सेप्ट लॉन्च किया गया है। अब यहाँ देखिए, जो आपका टीडीएस का प्रोविजन हुआ करता था उसमें हम करते क्या थे, मैं आपको थोड़ा सा याद दिला दूं। हाँ, हाँ सर जी, याद दिला दो। देखो यहाँ पर ये हुआ करता था मालिक, <clears throat> यहाँ पर ये एक सप्लायर है और ये एक रेसिपिएंट होता है, और रेसिपिएंट जब जब आपका गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हो, ठीक है, और जो आपका सप्लायर है वो आपका एक नॉन गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से है, तो जब जब यहाँ पर सप्लाई की जाती थी तो ये इसको यहाँ पर पेमेंट करता था और पेमेंट करता था नेट ऑफ टीडीएस, जीएसटी के नाम पर TDS one plus one percent is equal to two percent TDS काट कर ये इसका जो जीएसटी वाला टीडीएस है यहाँ पर पोर्टल पर जाकर जमा करा देता था, और ये पोर्टल से इसको जो टीडीएस है उसके ई कैश लेजर के अंदर आकर वो यहाँ पर पैसा मिल जाया करता था। यानी कि छोटा सा एक कांटा डाला गया था कि जो पैसा इसको यहां से डायरेक्टली मिल जाता वो थोड़ा घुमा के मिला कि ऐसे करके भाई हम यहां से आपको दे देंगे तो ई कैश लेजर में आपको वो मिल जाएगा, डायरेक्ट आपके पॉकेट में आकर वहां से आपकर आपको ये मिल जाएगा। तो इस प्रकार की बातें यहां पर आपके लिए रखी गई हैं, ठीक है। अब यहां पर आकर एक लाइक सर्टिफिकेट और इशू करना होता था कि भाई आपने जितना टीडीएस काटा है ना, इस टीडीएस के लिए आप एक सर्टिफिकेट इशू कीजिए, और अगर आपने सर्टिफिकेट इशू नहीं किया तो आपके ऊपर कुछ एक हम पेनल्टी भी यहां पर आकर लगा देंगे, ऐसे करके वो अपना बोल रहे थे। तुम एक बात बताइए भैया, सारा काम ऑटोमेटेड तरीके से हो रहा है, आप अपना G S T R seven भी फाइल कर रहे हैं जिससे कि वो यहां पर आता था और यहां पर आकर रिफ्लेक्शन उसका हो रहा है, ये उसे एक्सेप्ट करता है और इसका ई कैश लेजर के अंदर वो पैसा क्रेडिट कर दिया जाता है। तो फिर सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट का चक्कर क्यों बिना बात के डाल रखे हो? यहां पर मैंने डाल रखा है कि जब मैं आता हूं मालिक यहां पर तो मेरा टीडीएस जो क्रेडिट है वो रिसीव्ड कितना हुआ, कैसे हुआ, वो यहां पर दिखाई देता है। मैं आपको पोर्टल पर लाइव दिखाऊं? हाँ सर जी दिखाइए। तो यहाँ ये सर्विसेज पर आ जाते हैं और सर्विसेज पर आकर ये मेरे लेजर्स, ये पेमेंट्स और एक सेकेंड, सर्विसेज और एक, एक सेकेंड जी सर, मैंने दोबारा से लॉगिन किया इसको। तो यहाँ पर सर्विसेज पर हम आ जाते हैं और सर्विसेज पर आने के बाद में ये रिटर्न्स पे आके मैंने क्लिक किया तो रिटर्न्स के अंदर मैं देख रहा हूँ return dashboard, track return status, ITC form, TDS and TCS credit received. यहां पर आ जाइए। यहां पर जो जीएसटीआर सेवन या एट, सेवन होता है टीडीएस के लिए और एट होता है आपका टीसीएस के लिए। तो जो टीडीएस डिडक्टर या टीसीएस कलेक्टर अपना ये जीएसटीआर सेवन या एट जैसे ही पोर्टल पे जाके सबमिट करता है तो जिसका कटा है, जिसकी जेब से वो टीडीएस टीसीएस का पैसा निकला है बेसिकली, तो उसके यहां पर आकर पूछ लिया जाता है कि भाई साहब बताइए सीन क्या है यहां पर आकर। तो ये पेज हमारे सामने खुल जाता है, prepare online TDS and TCS credit received, prepare online. तो यहां पर आकर जो मुझे दिख जाएगा, अगर हालांकि मेरे पास ऐसा कोई भी रिसीव नहीं हुआ है, लेकिन जो भी रिसीव हुआ होगा मालिक, तो वो मेरा यहां पर आकर दिख जाएगा टीडीएस क्रेडिट रिसीव्ड, क्योंकि मैंने कोई गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को कोई गुड्स या सर्विसेज नहीं दी है जिस पर कि टीडीएस की एप्लीकेबिलिटी आती हो। अब आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, सर दी तो है आपने सर्विसेज, आप कहते हो कि आपने जो आईआरएस अधिकारी हैं उनको ट्रेन किया है और उनका पैसा आपको गवर्नमेंट से मिलता है, तो उस पर क्या आपका टीडीएस नहीं बनेगा क्या? नहीं बनेगा, क्योंकि जब हम गवर्नमेंट को सर्विसेज दे रहे हैं जहां पर कि सारा का सारा खर्चा ट्रेनिंग की सर्विसेज है, जहां पर सारा खर्चा सरकार बेयर करके चलती है, तो ये आपका एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में आ जाता है। It's an exempted services, और जब ये एग्जेम्प्टेड सर्विस है तो उसके ऊपर टीडीएस का कोई रोल ही नहीं होगा, तो वहां पर मेरा टीडीएस नहीं दिखाई देता है। ठीक है, यस सर।
तो जो भी मेरा टीडीएस का क्रेडिट है वो यहाँ पर आकर रिसीव्ड हो जाता है मालिक, और जो भी मेरी इसमें लाइक डिटेल्स होगी ना तो वो उसको मैं एक्सेप्ट करूंगा आके, और जैसे एक्सेप्ट करूंगा तो वो पैसा मेरा ई कैश लेजर के अंदर आकर रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो सारा काम ऑटोमेटेड तरीके से हो रहा है। तो आप मुझे बताइए यार, सर्टिफिकेट वगैरह की फिर कोई अलग से जरूरत है क्या कि वो सर्टिफिकेट बना कर देंगे, ऐसे देंगे, वैसे देंगे, ऐसे कि तैसे, उसकी आवश्यकता है ही नहीं। तो इसलिए इन्होंने यहां पर आकर क्या चेंज किया मैं आपको बताता हूं। यहां पर जो रिक्वायर्ड चीज थी वो ये थी, पहले क्या लिखा था, deductor shall furnish, deductor shall furnish to the deductee a certificate mentioning therein the contact contract value rate of deduction, amount deducted, amount pay to government and such other particulars as may prescribed. एक सर्टिफिकेट यहां पर देना होता था, कह रहे अब वैसे की कोई आवश्यकता नहीं है। आगे बोलते हैं, if any such deductor fails to furnish the certificate, अगर उस सर्टिफिकेट को आप नहीं दे पाते थे तो फिर आपको एक पेनल्टी का भी सामना करना पड़ता था। जब सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट खत्म कर दी तो ये भी आपका करस्पॉन्डिंगली यहां पर आकर जो पेनल्टी थी वो भी खत्म हो जाएगी। क्या लिख दिया इसकी जगह पे, A certificate of tax deduction at source shall be issued in such form and in such manner as may be prescribed. अब ये सारा काम पोर्टल अपने आप हैंडल करके चलेगा, उसको ऑटोमेटेड तरीके से सर्टिफिकेट जनरेट करवा दिया जाएगा। बेसिकली सर्टिफिकेट के जो जीएसटी या सेवन एट होंगे उन्हीं से इंफॉर्मेशन शूट आउट होगी वहां पर आकर, और वो उसे अपना प्रिपेयर कर देगा ऑनलाइन तरीके से, और वहीं से एक सर्टिफिकेट भी जन्म ले लेगा। तो सारा काम ऑटोमेटेड कर दिया मैनुअली से हटाकर कि आपकी लायबिलिटी जो थी उसको यहां से हटा दिया गया है। तो इसलिए करस्पॉन्डिंग अमेंडमेंट यहां पर डाल दी गई है साहब। <clears throat> उसके बाद में आगे क्या बोलते हैं, आगे बढ़िएगा। हम्म, ये ये आया है आपका 86 बी करके, इन्होंने एक वन परसेंट का फॉर्मूला डाला है। क्या है फॉर्मूला और क्यों डाला हुआ है? जब मेरी जॉइंट कमिश्नर साहब से बात हुई थी अच्छी खासी, तो वहां पर एक चीज बड़ी बेहद सामने निकल के आई, यानी कि डिपार्टमेंट का दर्द सामने निकल के आया। दर्द ये था कि जो ये मास्टरमाइंड लोग होते हैं ना, तो ये करते ये हैं कि बड़ी बड़ी फर्में चलाते हैं जहां करोड़ों की ट्रांजैक्शन हो रही है, और वो जो फर्में होती हैं वो चलाते हैं किन के नाम पर, अपना ड्राइवर हो गया इनके नाम पर चला रहे हैं, घरेलू नौकर हो गया इसके नाम पर करोड़ों का बिजनेस चल रहा है, माली हो गया इसके नाम पर करोड़ों का बिजनेस चल रहा है, जीएसटी का रजिस्ट्रेशन इनके हिसाब से लिया, इनके नाम से लिया, ठीक है, बैंक खाता भी इनके नाम, मतलब हर जगह फेस इनका दिखा दिया ऐसे करके। अब अधिकारी बड़ी मेहनत से इन तक पहुंचते थे, अपना बीफा टूल लगाया, ये किया वो किया, वहां से इंफॉर्मेशन, ऐसे इंफॉर्मेशन, और इनको पकड़ने के लिए वहां पर पहुंचते हैं।
तो पता लगा कि भाई ये तो एक माली निकला, अब भैया पकड़ लाओ इसे। अब क्या अधिकारी इसे पकड़ के करेगा भी क्या, इस बेचारे को खुद नहीं पता, घास काटने के अलावा कुछ आता ही नहीं इसे, है? क्या करेगा ये, क्या कैसे बात करोगे आप इससे? सौ करोड़ का फ्रॉड कर रखा है, तो क्या आप सौ करोड़ के फ्रॉड के लिए इन बेचारे गरीब लोगों को क्या आप जेल में डालोगे? सर इन्होंने क्यों दिया, आप साइन वाइन क्यों किए? देखिए भाई गरीब आदमी है, मजबूरी में सब कुछ करना पड़ जाता है। अगर मालिक बोलेगा कि चलो भाई साइन कर दें यहाँ पे, करना पड़ जाएगा बेचारे को। हो सकता है कि भाई थोड़ा सैलरी का लालच दे दे कि तेरी सैलरी बीस की जगह तीस कर दूंगा मैं, इतने में बेचारा साइन कर देगा, कोई दिक्कत नहीं, होगा सो देखा जाएगा, पापी पेट का सवाल होता है भाई। तो इनको बंद कर भी दोगे तो, तो क्या, कुछ नहीं। मास्टरमाइंड मालिक है भाई जो पर्दे के पीछे छिपा बैठा है, वो ये नहीं तो किसी और को पकड़ेगा, उसके लिए क्या है, वो किसी और को सड़क से पकड़ लाएगा भाई, लोगों को, इस तरह के व्यक्तियों को थोड़ा लालच देकर उनके नाम पे धंधा करेगा, आधार वगैरह सब इनका लगाएगा। सरकार ने बहुत सारी चीजें कर रखी, आधार ऑथेंटिकेशन करवाना, ये करवाना, कर इनके नाम पे करवाओ सारा का सारा। तो अब उनको कैसे पकड़ा जाए, उनको कैसे पीनलाइज किया जाए, तो इसके लिए एक तो मैं बताऊं, पेनल्टी चैप्टर के अंदर भी हमें देखने को मिलेगा कि वहां साहब बोल रखा है कि इनके ऊपर पेनल्टी भी लगाई जाएगी, मतलब जो मास्टरमाइंड है पर्दे के पीछे हैं, कि जो व्यक्ति इस तरह के व्यक्तियों का इस्तेमाल करके पर्दे के पीछे बैठकर लड्डू खा रहा है, उसके लड्डू में नहीं जहर तो नहीं मिलाएंगे खैर, बट उसको छोड़ेंगे नहीं, पेनल्टी भी लगाएंगे उसके ऊपर और उसको सलाखों के पीछे भी बंद किया जा सकता है, ऐसे प्रोविजंस भी बनाए गए हैं। अब सरकार के सामने चैलेंज ये था कि अब क्या करें, मतलब ठीक है तुमने बना दिया, एक मेरी बात समझना प्लीज समझना, आपने नियम बना दिया कि अगर हमें कोई ऐसा केस मिला तो हम ये कर देंगे, गोली मार देंगे हम, पर आप ये बताओ आप ट्रैक कैसे करोगे? इतना बड़ा देश है यार, इतना बड़ा देश है, तो इतने बड़े देश में आप ये कैसे ट्रैक करोगे कि कौन व्यक्ति सही से काम कर रहा है और कौन फर्जी तरीके से काम कर रहा है? तो यहां पर भाई साहब एक ऐसा कॉन्सेप्ट लेकर आए, एक ऐसा टूल लेकर आए ये कि जिससे कि दूध का दूध और पानी का पानी यूं हो जाएगा, छिटके अपने आप निकल के सामने आ जाएंगे कि यार ये है आपका ग्रे एरिया, यहां पर आप दिमाग लगाइएगा। सरकार ने क्या नियम बनाया, कहा ऑब्जेक्ट तो वही है, ऐसे मास्टरमाइंड लोगों को पकड़ना जो फेक इनवॉइस में अपना डील कर रहे हैं, सब उल्टे सीधे क्रेडिट बांटते हैं, डेढ़ सौ दो सौ पांच सौ करोड़ का फेक क्रेडिट बांटा, बांट बूट कर भाई साहब मौज कर गए, है ना। तो सरकार ने क्या किया कि अगर आपका जो कारोबार है वो पचास लाख से ऊपर जा रहा है, टैक्सेबल कारोबार आपका पचास लाख से ऊपर जा रहा है, तो फिर आपको एक परसेंट, वन परसेंट अमाउंट आपको ई कैश लेजर से देना ही पड़ेगा, भले ही आपके पास सफिशिएंट क्रेडिट क्यों ना हो, कम से कम एक परसेंट आपको देना पड़ेगा। मतलब क्या? मतलब समझिए पहले, आराम से तसल्ली से बात करेंगे, ठीक है। हालांकि इनको पकड़ने के लिए सरकार बहुत उपाय करती है, ई वे बिल लेकर आती है, आधार लेकर आई, ई इनवॉइसिंग लेकर आई, ये सब काम करती है, लेकिन एक इन इसी सीरीज के अंदर एक काम और ये कर दिया गया है कि अगर मान लीजिए वैल्यू यहां पर ये फेक आईटीसी ले रखा था इसने 200 करोड़ रुपए का, आगे फेक बिलिंग करी 1000 करोड़ की, जीएसटी 180 करोड़ रुपए का बना और 180 करोड़ को सेट ऑफ कर दिया आपने 180 करोड़ से, बाकी 20 करोड़ का बचा हुआ है और करोड़ों का क्रेडिट बांट कर ये गायब हो जाते हैं, जेब से कुछ भी नहीं गया। यही काम ये करते हैं। ऐसे व्यक्ति को सरकार ने बोला कि आप वन परसेंट, भले ही आपको ई कैश लेजर यूज करने की आवश्यकता नहीं पड़ रही है because you have sufficient balance of credit, but you have to pay one percent from e cash ledger of your liability. तो यहां पर देखिए इसका जो आउटपुट लायबिलिटी वो 180 करोड़ रुपए की है, तो 180 करोड़ रुपए का जो मालिक वन परसेंट निकल कर आएगा वो आएगा 1.8 करोड़ रुपीस आपको ई कैश लेजर से भरना ही पड़ेगा। अब कुछ लोग पता है इसकी क्या इंटरप्रिटेशन निकालते कि सरकार अपनी कैश की दिक्कत को दूर कर रही है, कैश इनफ्लो बढ़ा रही है, ऐसी की तैसी बढ़ा रही है कैश इनफ्लो। हजारों करोड़ की ट्रांजैक्शन में 1.8 करोड़ रुपए आपसे मांग लिया एक्स्ट्रा, जो कैश के रूप में मांग लिए, तो क्या सरकार वो बढ़ा रही है? मान लो जैसे सपोज करो मेरी 20 लाख की लायबिलिटी बनती है, 20 लाख का एक परसेंट कितना होता है भाई? भाई 20 लाख का 10 परसेंट हो गया दो लाख बीस हजार रुपए। तो मुझसे अगर सरकार मान लो मेरे पास सफिशिएंट बैलेंस भी है, सरकार मुझसे बीस हजार रुपए कैश मांग रही है, तो क्या पहाड़ तोड़ लिया एक परसेंट के अंदर? कुछ नहीं होता एक परसेंट भाई। अभी मत देखना कि सर ये तो दो करोड़ के आसपास का, अरे भैया एक परसेंट है ट्रांजैक्शन, देखना कहां सैकड़ों करोड़ की ट्रांजैक्शन में इक्का दुक्का करोड़ की क्या वैल्यू है वहां पर। तो हियर ऑब्जेक्टिव ये नहीं है कि सरकार अपना कैश इनफ्लो बढ़ा रही है, नहीं, सरकार ने तो ये एक कांटा डाला है, कांटा ये डाला है कि ताकि लोग छटके आए जो फर्जी लोग हैं। अब कैसे मैं बताता हूं। पहली बात तो ये इसकी आलोचना ये हुई कि भाई एक बात बताओ, इतने लाखों करोड़ों के जो टैक्स पेयर हैं क्या सब चोर हैं? आपने तो सबके लिए यूनिफॉर्मिटी के साथ प्रोविजन डाल दिया, ये सब चोर हैं क्या? ये आप एक मुट्ठी भर लोगों को सजा देने के लिए आप सबको ऐसी मार रहे हो, है ना? सबको, सबके लिए आपने प्रोविजन लगा दिया, गलत है ये तो।
ऐसा तो नहीं करना चाहिए। तो अब यहाँ से जो लोग जेन्युइन हैं उनके ऊपर इसकी एप्लीकेबिलिटी ना आए, ये बिना बात के रिस्ट्रिक्शन उनके ऊपर ना लगे, तो उनको यहाँ से बाहर निकाल दिया गया। अगर मान लीजिए यहाँ ये सिचुएशन है तो सरकार चाहती कि भाई इनके केस में एक परसेंट यहाँ पर आना चाहिए, लेकिन अगर मान लीजिए मेरा यही कारोबार है, करोड़ों का मैं बिजनेस कर रहा हूँ मान लीजिए, तो ऐसे हालात के अंदर मुझे बताइए क्या मेरे ऊपर भी ये कंडीशन आनी चाहिए? सर नहीं आनी चाहिए। सरकार उसको ढूंढ रही है कि जहाँ पर बहुत ही गरीब व्यक्तियों के नाम पर माली, घरेलू नौकर, ये वो, इनके नाम पर जो कारोबार चल रहा है उसको ट्रैक करना चाह रही है, इसे ट्रैक नहीं कर रही। तो इसके लिए उन्होंने क्या एक गेम खेला कि सुनिए, ये एक परसेंट वाली बात किन पर लागू नहीं होगी। क्या बोला गया कि वो व्यक्ति अगर मान लीजिए प्रोप्राइटरशिप में है तो खुद मालिक, कंपनी है तो डायरेक्टर, और या फिर जो मतलब मुख्य पर्सन होता है पार्टनरशिप फर्म है तो पार्टनर, अगर उसका जो इनकम टैक्स पेड है वो एक लाख से ज्यादा है in each of the two last financial year, पिछले दो सालों में उसका जो इनकम टैक्स पेड है वो एक लाख से ज्यादा है, उस पर ये वन परसेंट का क्लॉज लागू नहीं होगा। एक लाख से सरकार ने क्या कर दिया? अब तुम्हें क्या लगता है क्या इनकी इनकम टैक्स लायबिलिटी, क्या इनकम टैक्स अलग चीज हो गई? अगर ये कंपनी में डायरेक्टर भी बना रखे किसी मास्टरमाइंड ने, तो क्या इनको अच्छी खासी सैलरी दे रहा होगा सालों से, एक दो साल से पीछे? नहीं, नहीं ना, कि जिस पर इसकी इनकम टैक्स लायबिलिटी एक एक लाख रुपए से ऊपर की बन रही हो, नहीं ना। तो ये क्लॉज डाल के सरकार ने कहा कि नहीं भैया, अगर इसका जो मुख्य आदमी है उसको इनकम टैक्स लाखों की लायबिलिटी बन रही है पिछले दो सालों के अंदर, तो मतलब वो केस इस तरह का नहीं है जो हम ढूंढ रहे हैं। वो माली या नौकर वाला चक्कर नहीं है। या तो इनकी अपनी जो पर्सनल होगी वो तो शायद इनकम टैक्स इनका तो जीरो आता होगा, और वैसे भी इनकी तो शायद इनकम टैक्स की रिटर्न भी फाइल नहीं होती होगी। एम आई राइट? तो सरकार ने उनको अलग कर दिया। या फिर, या फिर claim refund of ITC of one lakh. ITC का रिफंड दो में से किसी एक कारण में मिलता है, या तो एक्सपोर्ट ट्रांजैक्शंस आपकी रही हो या फिर इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर। अगर लाख रुपए से ऊपर का आप आईटीसी का रिफंड क्लेम कर रहे हो तो तब भी आप इस तरह के व्यक्ति नहीं हो। मतलब रिफंड देते समय अधिकारी बहुत सारी चीज चेक करता है, कौन हो, क्या है, कैसे है। तो आप लाखों से लाखों रुपए के रिफंड की बात आपके साथ हो चुकी है, आप चित परिचित हो, तो आप, हम मान के चल रहे हैं कि आप इस कैटेगरी में आने वाले व्यक्ति नहीं हो, आप वो नहीं हो, आप वो नहीं हो जिन्हें हम ढूंढ रहे हैं। हम ढूंढ रहे हैं फर्जी वाले लोगों को जो इंडिया के अंदर डोमेस्टिकली वो बांट मुट के निकल जाते हैं, हम उनको यहाँ पर ढूंढ रहे हैं।
ठीक है, हम उनको नहीं ढूंढ रहे जिनका naturally inverted tax rate structure की वजह से आईटीसी ज्यादा होता है और उनका सेट ऑफ हो जाता है, उनके पास तो उन्हें कैश देने की जरूरत पड़ती ही नहीं है, है ना। तो वो अपना आईटीसी लाखों रुपए में रिवर्स क्लेम कर रहे हैं, हमारे पास आ रहे हैं, हम उनके ऊपर ये वन परसेंट की रिक्वायरमेंट लागू नहीं कर रहे, क्योंकि वो बेचारे, अब सोचिए क्या दिक्कत हो जाएगी। मेरे मान लीजिए इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का मैं जेन्युइन पर्सन हूं, मेरा जो आ, ये एक्सेस आईटीसी का अमाउंट बनता है, ठीक है, मेरा एक्सेस आईटीसी का अमाउंट बनता है, तो सरकार मुझे इसका रिफंड दे देती है जो भी मेरा एक्सेस बनता है। तो जिस व्यक्ति का नेचुरली ही एक्सेस बन रहा है उसका फालतू आईटीसी पड़ा रहता है, आप उसको भी कह रहे हो कि तू हमें कैश में पेमेंट कर एक परसेंट, मैं कैश में पेमेंट करूंगा तो आईटीसी और ज्यादा बचेगा और फिर वो आईटीसी में रिफंड क्लेम करूंगा, तो एक उल्टा तरीका हो जाएगा। तो उन व्यक्तियों को भी यहां से बाहर निकाल दिया कि ठीक है, आपके ऊपर वन परसेंट कॉन्सेप्ट लागू नहीं होगा। खुद सरकारी महकमे हैं, अगर उनके साथ ये इश्यू बनता है कि if they have sufficient balance, अगर सफिशिएंट बैलेंस है तो, तो उनको क्या एक परसेंट कैश में पे करना ही पड़ेगा? जी नहीं। हम ढूंढ किसको रहे हैं? फर्जी लोगों को। तो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को फर्जी नहीं माना जा सकता है, इसलिए उनको भी यहां से बाहर निकाल दिया गया है। दूसरा, वन परसेंट की जो लिमिट है ये क्यूमुलेटिवली चेक करी जाएगी। क्यूमुलेटिवली कैसे? जैसे मान लीजिए, ध्यान से देखना, आपका सपोज करो जो टर्नओवर है वो साठ लाख पर मंथ का है, मतलब हर महीने ऐसे मान लेते हैं, ठीक है। तो अप्रैल से लेकर दिसंबर तक तो साठ लाख हर महीने का मतलब हो गया नौ महीने में हो गया आपका पांच सौ चालीस लाख रुपए, ठीक है। और जनवरी मंथ का है मान लो आपका साठ लाख का, वही मतलब लेके चल रहा हूं, तो दस महीने का आपका छह सौ लाख हो जाता है। आपका आउटपुट जीएसटी सत्ताईस लाख यहां बनता था, तीन लाख आपका यहां बनता था, तीस लाख आपका बनता था आउटपुट जीएसटी, ठीक है। आपने जो कैश पेमेंट करी वो यहां पर कर दी सत्तर हजार रुपए की मान लेते हैं, लेकिन वन परसेंट के हिसाब से आपकी जो न्यूनतम राशि बनती थी, कम से कम कितना पे करना था आपको, सत्ताईस यहां पे करना था, बिकॉज आपकी सत्ताईस लाख की थी, तो सत्ताईस हजार आपका पे हो जाना चाहिए था इन नौ महीनों के अंदर, और यहां आपका तीन हजार ये बनता था, तो कुल मिलाकर दस महीनों में आपको थर्टी थाउजेंड एटलीस्ट आपका कैश से जाना चाहिए। लेकिन किसी कारणवश भाई मेरे पास उतना किसी महीने में आईटीसी नहीं रहा था, तो मैं टोटलिटी में सत्तर हजार दे चुका हूं, तो क्या मुझे यहां पर अब देने की आवश्यकता पड़ेगी? सब मेरा दस महीने में होना चाहिए कुल मिलाकर तीस हजार, और मैं ऑलरेडी पे कर चुका हूं सत्तर हजार, तो मुझे जनवरी में यहां पर वो एक परसेंट की रिक्वायरमेंट को फॉलो करने की आवश्यकता नहीं है। यानी कि ऐसा नहीं है कि वन परसेंट इंडिपेंडेंटली हर महीने की बात करेंगे, क्यूमुलेटिवली अगर मैंने किसी महीने में ज्यादा पैसा दे दिया है कैश में, तो अगले महीने मेरे पास सफिशिएंट बैलेंस है उसकी कवरअप के लिए, तो फिर वहां पर मुझे उसकी आवश्यकता नहीं पड़ेगी वैसे करके।
ये हमारी बात हो गई। और <clears throat> उसके बाद एक चीज और निकल के आती है, तो उसमें देखिए छटनी कैसी हो गई कि एक तो जो इनकम टैक्स की लायबिलिटी अच्छी खासी बनती है वो नहीं आ रहे वन परसेंट के क्लॉज में, है ना, और दूसरा <clears throat> जो रिफंड वाले हैं वो नहीं आ रहे, तो कई सारे व्यक्तियों को बाहर निकाल दिया गया। अब आपको क्या लगता है कि जो GST PORTAL हमें आपको दिखाई दे रहा है, क्या अधिकारियों को भी वैसा ही दिखता होगा? जी नहीं, वो बैकएंड पे काम करते हैं, वो बैकएंड पे काम करते हैं। ये तो हमारे लिए इंटरफेस है जो हमें दिख रहा है कि रिटर्न फाइल कैसे करते ये करते, उनका तो इंटरफेस बैकएंड पे है ना। तो आईआरएस अधिकारियों की बैकएंड की जो ट्रेनिंग होती है वो बेंगलोर में होती है, बेंगलोर में होती है कि उनको सिखाया जाता है कि आपको बैकएंड पर सॉफ्टवेयर को यूज कैसे करना होता है। तो अब वो सॉफ्टवेयर के साथ में उनके इस GST PORTAL के साथ में और एडिशनल सॉफ्टवेयर्स और लगे हुए होते हैं, तो वो उसको कमांड देते कि एक बात बताइए, हमारे पास उन व्यक्तियों की लिस्ट जनरेट करो, उनको रन कराएँगे कि जिनका सफिशिएंट बैलेंस ऑफ आईटीसी था लेकिन वो वन परसेंट उन्होंने भरा हुआ है, उनकी लिस्ट सामने आ जाएगी। तो इसका मतलब किन किन लोगों ने भरा होगा, उन्होंने भरा होगा कि सफिशिएंट बैलेंस पर फिर भी एक परसेंट कैश में भर रहे हैं। तो ध्यान दीजिए वो कौन लोग होंगे, वो डेफिनेटली यही वाले लोग होंगे, हाई चांसेस हैं, क्योंकि वैसे तो उनका टर्नओवर अच्छा खासा है, साठ लाख से ज्यादा की सेल आ रही है, मतलब सॉरी पचास लाख से ऊपर की महीने की सेल आ रही है। तो पचास लाख महीने की सेल का मतलब अगर मैं लगा के चलूं तो भैया मोटा मोटी छह सात करोड़ की टर्नओवर हो गई। तो छह सात करोड़ की टर्नओवर करने वाला व्यक्ति, क्या उसकी इनकम टैक्स की लायबिलिटी लाख रुपए से ऊपर भी नहीं बनती होगी क्या? तो कहीं ना कहीं लूप होल है कि अगर वो दे रहा है तो मतलब वो वो व्यक्ति है जिसका टर्नओवर तो पचास लाख रुपए से ऊपर का है महीने का, बट उसकी खुद की इनकम टैक्स लायबिलिटी एक लाख रुपए की भी नहीं बनती है। तो भाई यहाँ पर ये इंडिकेशन मिल गया, तो पोर्टल जो उनका है बीफा सॉफ्टवेयर के साथ अटैच करके वो उसकी लिस्ट जनरेट कर देगा। दूसरा वो ये भी कहेंगे कि ये बताइए कि यहाँ पर जो सौ असेसी की रिटर्न आई है इसमें, इसमें बताइए कि वो व्यक्ति कौन-कौन से हैं, वो व्यक्ति कौन-कौन से हैं कि जिनके पास में सफिशिएंट बैलेंस ऑफ आईटीसी था, जिनको एक परसेंट की कैटेगरी में आना चाहिए था पर नहीं आ रहे हैं, उन्होंने एक परसेंट नहीं दिया है। हो सकता है कि मैं एक परसेंट की रिक्वायरमेंट में आ रहा हूँ कि मुझे एक परसेंट देना है कैसे, लेकिन मैंने नहीं भरा, उनको भी सॉफ्टवेयर निकाल कर रख देगा सामने कि ये आ रहे थे। इनकम टैक्स की वेबसाइट से कनेक्टिविटी होती है, बीफा, बीफा जो है कई सारी वेबसाइट के साथ कनेक्ट होकर काम करता है कि देख बेटा इसका इनकम टैक्स में तो ये सीन था और यहाँ पर इसका ये सीन निकल के आ रहा है GST PORTAL पे, और ये इसके अंदर, इसके अंदर इसको एक परसेंट देना चाहिए था पर इसने नहीं दिया, तो वो तो पक्का चोर है। तो इस प्रकार से सिस्टम छटनी करके रख देगा कि भैया ये रेड वाले हैं, ये या फिर ग्रे वाले हैं। फिर अधिकारी अपनी इंटेलिजेंसी वहाँ पर इस्तेमाल करेगा और फिर उनको आगे ट्रैक करके चलेगा। ध्यान दीजिए, सॉफ्टवेयर अधिकारी को सिर्फ इंडिकेशन देता है, आगे जो पूरा काम होता है वो सारा का सारा अधिकारी की अपनी सोच समझ पर होता है। यानी ऐसे मान के चलिए कि अगर कोई व्यक्ति खो जाता है या कोई मतलब लाइक किसी का किडनैप हो जाता है तो पुलिस उसका पीछा करती है, है ना, लेकिन पुलिस को मदद देता है सर्विलांस वाले जो होते हैं कि भाई इसका मोबाइल ये था, यहां पर ये ट्रैक किया गया, ये इसकी लोकेशन आ रही है, तो एक डायरेक्शन इंडिकेशन और एक प्लेस वो बता देता है सर्विलांस वाला। लेकिन उसके बाद उस व्यक्ति को उस लोकेलिटी में जाके सर्च कैसे करना है ये पुलिस अधिकारी की अपनी खुद की इंटेलिजेंसी पे निर्भर करके चलता है। हाँ, ऐसे में आपको बताऊं, हम भी गए थे एक बार पुलिस के साथ में किसी व्यक्ति को ढूंढने के लिए, तो वहां पर जो सर्विलांस की जो लोकेशंस आती है वो जो आता है निकल के, वो दो तरह से होता है। एक होता है एग्जैक्ट लोकेशन देना और एक होता है टावर की लोकेशन देना। जो जियो वाले कनेक्शन होते हैं, सर्विलांस वाले इसकी एग्जैक्ट लोकेशन दे देगा जहां पर मोबाइल है, और अदरवाइज एयरटेल वगैरह के केस में वो टावर की लोकेशन देता है। तो हम सामने वाले व्यक्ति के पास में जो जो खो गया था टावर की लोकेशन उसके सामने आ रही थी, तो हम भी पुलिस के साथ में गए थे। तो पहले हम गए चलो भाई टावर तक चलते हैं, लेकिन जब टावर तक जा रहे थे तो जहां पर वो मैप खत्म हो रहा था एग्जैक्टली वहीं पर वो व्यक्ति छिपा हुआ था। तो मतलब फिर हमने आसपास के जो होटल्स वगैरह थे उनमें तलाश किया। ये मतलब कुल मिला के कहने का तात्पर्य क्या है कि वहां पर पुलिस की अपनी खुद की इंटेलिजेंसी होती है, सर्विलांस वाला सिर्फ इंडिकेशन देता है। In the same manner software सिर्फ इंडिकेशन दे रहा है कि यहां पर दिक्कत है, टक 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 टक, अब आप खुद देखो कैसे करना है आपको, ठीक है। तो ये इस तरह से बात निकल के आती है। तो इस प्रकार से ये वन परसेंट कॉन्सेप्ट सरकार लेकर आई है, लेकिन इसमें कुछ व्यक्ति ने आपत्ति जाहिर करी। मतलब वही ना, मुझे तो बड़ा अजीब सा लगता है कि साहब वन परसेंट हमारे लिए बर्डन है, हम तो चोर नहीं हैं, हमारे लिए बर्डन है। अब बर्डन कैसे आ सकता है वो बताऊं मैं आपको। जिनका सीजनल बिजनेस होता है, जैसे <coughs> वुलन कपड़ों का आपका बिजनेस है, ठीक है, तो गर्मियों में आपकी प्रोडक्शन चल रही होगी और सर्दियों में आपकी सेल होगी। तो जब आप लाइक गर्मियों के अंदर जब सेल तो हो नहीं रही है, आपका इनवर्ड अच्छा खासा वहां पर खड़ा हुआ है, और जब सेल होनी शुरू होती है तो आपके पास में एक ह्यूज अमाउंट ऑफ आईटीसी इकट्ठा हो गया होगा जो गर्मियों के महीने में इकट्ठा हो गया था, क्योंकि गर्मियों में वूलन कपड़े की सेल नहीं थी। अब जैसे ही विंटर शुरू होंगी, अब अक्टूबर का महीना आया तो सेल एक साथ पीक पर नहीं आ जाएगी ना, तो वहां पर सेल हुई, but you have sufficient balance to cover up, but वो आप कह रहे हैं कि एक परसेंट लेकर आओ। तो अगर आपके साथ इस तरह की दिक्कत और आप जेन्युइन पर्सन है तो आप मिल सकते हैं अधिकारी से जाकर कि भैया हमारे लिए इसमें रिलैक्सेशन आप दे दीजिए, तो वहां पर रिलैक्सेशन दिया जा सकता है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे राधे। बात समझ में आई या नहीं आ गई हो तो हाँ बोल दीजिएगा, हाँ सर आ गई है। तो इस प्रकार से सरकार ने इसको पकड़ने का प्रबंध किया है। दूसरी बात, अगर मैं एक परसेंट की रिक्वायरमेंट में आता हूं और मैं इसको फॉलो नहीं करता हूं तो सरकार मेरा क्या करेगी? तो सरकार कहती है कि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो हम आपको जीएसटीआर वन फाइल नहीं करने देंगे। अब ये क्या तरीका है?
कि आपको जीएसटीआर वन फाइल नहीं करने दिया जाएगा। अगर मुझे जीएसटीआर वन फाइल नहीं करने दिया जाएगा, इसका क्या मतलब? इसका मतलब यह है कि मैं ई वे बिल इश्यू नहीं कर पाऊंगा। ई वे बिल इश्यू नहीं कर पाऊंगा तो मतलब धंधा बंद। अगर उसके बाद भी मैंने धंधा किया तो मेरा सारा गुड्स सीज हो जाएगा और मुझे सलाखों के पीछे पहुंचा दिया जाएगा, ऐसे करके। दूसरा, आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो आपका कैंसिल हो सकता है अगर आप इस एक परसेंट वाले रिक्वायरमेंट को फॉलो नहीं करते हो तो। तो डरा दिया, धमका दिया कि जिनके ऊपर एप्लीकेबिलिटी आ रही है उनको ये फॉलो करना ही करना है, और जो कर रहे होंगे तो ये वही कर रहे होंगे जहां पर नौकर मालिक जैसे संबंध आ रहे होंगे, और सॉफ्टवेयर एक सेकंड में बाहर निकाल देगा कि भाई साहब ये दिक्कत चल रही है। तो एक परसेंट एक प्रकार से कांटा डाला गया है ऐसे व्यक्तियों को ट्रेस करने के लिए, और जब ट्रेस हो जाते हैं तो पेनल्टी चैप्टर के अंदर इसकी बात करी गई है कि वहां पर जाकर ऐसे व्यक्तियों के ऊपर अच्छी खासी पेनल्टी ठोकी जाएगी और ऐसे व्यक्तियों को सलाखों के पीछे भी डाला जाएगा। It is a criminal offence. तो ट्रैक करने का तरीका यह है और पेनलाइज करने के प्रोविजंस आगे उन्होंने दे रखे हैं, और डरा धमका इसलिए दिया कि आपको ये फॉलो करना ही पड़ेगा, नहीं किया तो आपका रजिस्ट्रेशन ऐसी की तैसी, आपका ई वे बिल रोक देंगे, ये कर देंगे और वो कर देंगे। तो ये है बाबू मेरे यहां पर आकर कॉन्सेप्ट। एक बड़ी बात ध्यान रखना, जो हम 50 लाख पर मंथ की यहां पर बात कर रहे हैं तो उसमें टर्नओवर कौन सा वाला लिया जाएगा। तो टर्नओवर ना तो टर्नओवर जो होता है आपकी आउटवर्ड सप्लाई जो होती है ना बाबू, वो तीन तरह की होती है। तीन तरह की होती है, एक होती है जीरो रेटेड, एक होती है एग्जेम्प्टेड, एक होती है टैक्सेबल। तो आपको सिर्फ यहाँ टैक्सेबल देखनी है जिस पर आपकी टैक्स लायबिलिटी बनती हो, क्योंकि एक्सपोर्ट टर्नओवर पे तो आप जानते ही हैं कि एक्सपोर्ट द गुड्स या सर्विसेज not the taxes, लेकिन तो उसको हम नहीं बात करेंगे। तो हमें ना तो ये चाहिए ना हमें ये चाहिए, हमें सिर्फ ये चाहिए होता है। अगर मान लीजिए एक व्यक्ति का एग्जेम्प्टेड 40 लाख रुपए का था, जीरो रेट 60 का था, टैक्सेबल 45 का था, तो कुल मिलाकर 145 लाख बन जाता है तो एक महीने का। क्या ये व्यक्ति एक परसेंट की रिक्वायरमेंट में फॉल करेगा? द आंसर इज नो, क्योंकि हमें सिर्फ देखना होगा टैक्सेबल। टैक्सेबल 50 लाख से ऊपर नहीं है, इसलिए ये रूल 86 बी के प्रोविजंस इसके ऊपर यहां लागू नहीं होंगे। आई होप बाबू बात समझ में आ गई होगी। ये लिखा है, इसका पूरी की पूरी थ्योरी यहां लिखी हुई है मालिक, और ये इसका मैंने सिंपल वर्डिंग्स में एनालिसिस करके आपको दे रखा है कि if a taxable turnover of registered person particular 50 lakh से ऊपर है तो person need to pay at least one percent from e cash ledger, भले ही उसके पास में सफिशिएंट बैलेंस क्यों ना हो, लेकिन ये रिक्वायरमेंट इनके ऊपर लागू नहीं होगी। ओनर, डायरेक्टर, करता वगैरह, रिफंड वाले, पीएसयू वाले, और अगर एक्सेस पे कर दिया तो क्यूमुलेटिव बेनिफिट आपको मिल जाएगा ये करके। और ये इसका लीगल बेस यहां पर टैक्स आपका मालिक दे रखा है, ठीक है, ऐसे करके। तो ऑब्जेक्टिव समझ में आ गया कि क्यों सरकार ये लेकर आई, राइट। या।
अब बढ़ते हैं आगे की तरफ, और आगे आता है साहब आपका अगला चैप्टर आता है मालिक फाइलिंग ऑफ रिटर्न का। इसमें आती है आपकी QRMP scheme की यहां पर बात करते हैं। ये ये सर ये ये चित्र का क्या मतलब है? चित्र का मतलब है इसका इसका मतलब ये है मेरे मुन्ना कि ये है डिपार्टमेंट, यहां पर आकर पत्नी के रूप में डिपार्टमेंट है, और ये है टैक्स पेयर, ये टैक्स पेयर है। तो पत्नी कह रही भाई साहब ठीक है आप पेमेंट करने वाले हो, लेकिन हिसाब तो दो भाई, क-, भाई, भाई, कितना कमाया, कितना खर्च किया, क्या मामला है, हिसाब तो दो। अब आप जानते कि भाई हिसाब के लिए एक नई स्कीम आई है, नाम तो सुन रखा होगा QRMP, quarterly return monthly payment करके है। अब ये स्कीम फूल है या अंगारे है, क्या है, कैसे है, तो आइए इसको डिस्कस करते हैं। मैंने अभी रेगुलर बैच के अंदर ये स्कीम पढ़ाई है बहुत ही शिद्दत और शानदार से, तो वो वीडियो उसका मैं यहाँ पर ऐड करता हूँ QRMP का, आप एंजॉय करें इसको, ठीक है। तो आइए मालिक शुरू करते हैं QRMP scheme. Ton ton. यहां से आती है आपकी स्कीम QRMP करके। हालांकि इस स्कीम के अंदर कई सारे सेक्शंस, नोटिफिकेशंस और जो रूल्स हैं उनका समावेश है, लेकिन फिर भी बहुत ही सरल और सहज लैंग्वेज में मैंने इसका टेक्स्ट आपको दिया है। साथ में मैंने इसका कंप्लीट एनालिसिस भी किया है और भी सिंपलेस्ट वे में, और उससे भी आसान लैंग्वेज में मैं आपको बात को समझाता हूं। <clears throat> मैं आपको इसमें प्रॉपरली पहले ये बातों को समझाऊंगा, उसके बाद जो इसका लीगल कंटेंट है उसे रीड भी कराऊंगा, और साथ में मैं पोर्टल से भी बातों को लिंक करूंगा कि इस स्कीम का पोर्टल से क्या ताल्लुकात है, वहां पर जाकर कैसे इसको ऑप्ट करते हैं, कैसे ऑप्ट आउट करते हैं और कैसे पेमेंट किया जाता है अंडर दिस स्कीम, वो सारी बातें हम करके चलेंगे। 35% का क्या मसला है, 65% का क्या मसला है, पोर्टल पर जाकर सारी चीजें देखकर चलेंगे, ठीक है। तो समझते हैं अपने QRMP को। ये QRMP बार बार नाम अजीब सा लगता है, अगर आप मुझसे इजाजत दो तो मैं क्या इसे क्यू रिटर्न बोल दूं आगे, क्यू रिटर्न मतलब स्कीम का पूरा नाम क्यू रिटर्न बोल देते हैं, या क्यू आर स्कीम मैं बोल दूंगा, QRMP ना बोलकर क्यू आर स्कीम या क्यू रिटर्न, ठीक है। <clears throat> बड़े लंबे समय से आ, मांग चल रही थी जो टैक्स पेयर हैं उनकी कि साहब GST में फाइनेंशियल के साथ साथ जो आपके कंप्लायंस के बर्डन्स हैं ना वो बहुत ज़्यादा हैं, सरकार कुछ तो आप इसका सुधार कीजिएगा, कंप्लायंस हमारे कम से कम होने चाहिए, रिटर्न मंथली की बजाय आप हमारी क्वार्टरली रिटर्न कर दीजिएगा। मैं आपको बता दूं यहाँ रिटर्न से मतलब GSTR 3B से है। जो GSTR 1 है आपका वो तो काफ़ी पहले से ही सरकार ने क्वार्टरली का ऑप्शन दे रखा है।
कि जिन व्यक्तियों का कारोबार प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में डेढ़ करोड़ तक सीमित है, वो व्यक्ति अपना जीएसटीआर क्वार्टरली भर सकते हैं, ऑप्शन है। अब यहाँ पर इस क्यूआर स्कीम के अंदर बताया गया है कि थ्री बी के लिए भी है, आप चाहे तो अपना थ्री बी भी आप भर सकते हैं क्वार्टरली फ्रीक्वेंसी पर, क्योंकि लंबे समय से इंडस्ट्री इसी बात की डिमांड कर रही थी, तो सरकार अल्टीमेटली क्यूआर स्कीम यहाँ पर ले आई है। <clears throat> सरकार भी चाहती थी कि यार बेसिकली बर्डन तो बहुत ज्यादा हो रहा है रिटर्न्स वगैरह का, पोर्टल कभी भी हैंग हो जाता है, दिक्कत हो जाती है, तो चलो टैक्स पेयर की बात भी रख जाएगी और अपना काम भी बन जाएगा, तो स्कीम को ले ही आते हैं। फिर सोचा यार रिटर्न तो क्वार्टरली ले लोगे, लेकिन पेमेंट कैसे कराओगे, क्योंकि पेमेंट कितना करना है ये रिटर्न के साथ ही तय होता है कि भाई रिटर्न में सारा कुछ समावेश होता है, फिर पेमेंट करवाया जाता है रिटर्न के साथ ही। तो क्या पेमेंट भी क्वार्टरली ही आएगा? अगर पेमेंट क्वार्टरली आएगा तो वहाँ सरकार को दिक्कत है, कैश फ्लो बिगड़ जाएगा सरकार का सारा का सारा, है ना, और इस कैटेगरी में आने वाले बहुत सारे लोग हो जाएँगे। तो गवर्नमेंट ने कहा नहीं भैया, रिटर्न भले ही क्वार्टरली रख लेंगे, लेकिन जो पेमेंट्स है जीएसटी का वो आपको मंथली बेसिस पर ही करना पड़ेगा। ये स्कीम यहाँ पर प्रिंसिपली लॉन्च उन्होंने कर दी। जब कोई नई स्कीम लॉन्च होती है तो सबसे पहले यही आता है कि कौन व्यक्ति इसके लिए एलिजिबल है और कौन एलिजिबल नहीं है। मैं भी कोई ऑफर या स्कीम आपके लिए निकालूं तो आप यही देखोगे कि यार इसके लिए कौन-कौन एलिजिबल है। तो प्रिंसिपली इसमें जो मुख्य कंडीशन, हालाँकि वो तीन बातों को ध्यान में रखना है, लेकिन प्रिंसिपली इसमें जो बात ध्यान रखनी सबसे पहली वो ये कि अगर आपका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में जो टर्नओवर है वो पाँच करोड़ तक सीमित है तो आप इस स्कीम के लिए हकदार हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप कब तक के हकदार बने रहेंगे, जब तक कि करंट फाइनेंशियल ईयर में आपका टर्नओवर पाँच करोड़ से ऊपर ना निकल जाए। जिस क्वार्टर में आपका टर्नओवर पाँच करोड़ को क्रॉस कर जाएगा उसके अगले क्वार्टर से आपको ये स्कीम नहीं मिलेगी, आप मंथली रिटर्न प्रोसेस के अंदर आ जाओगे। ऐसा उन्होंने यहाँ पर बोला है पहली कंडीशन के अंदर। एग्रीगेट टर्नओवर जो बता रही हैं वो पोर्टल के मुताबिक कैलकुलेट किया जाएगा, पोर्टल अपने आप कैलकुलेट कर लेगा कि आपका पिछले साल में सीन क्या रहा था, ठीक है। तो ये इन्होंने यहाँ पर बोल दिया कि भाई <clears throat> स्कीम के लिए एलिजिबल है अगर पाँच करोड़ तक सीमित है, पर कब तक एलिजिबल रहेंगे? जब तक कि आप क्रॉस नहीं कर जाते पाँच करोड़ के टर्नओवर को with in the current year. ऐसा आपके कॉम्पोजिशन में भी होता है, उसमें बोलता था कि अगर, अ, पिछले साल में आपका कारोबार डेढ़ सौ लाख तक सीमित था तो करंट ईयर में आप कंपोजिशन के लिए हकदार हैं, लेकिन आप कंपोजिशन में तब तक ही रहेंगे जब तक कि करंट ईयर में आपका कारोबार डेढ़ सौ लाख को पार नहीं कर जाता है। ऐसा ही यहाँ पर है। अब मैं आपसे एक छोटा सा इलस्ट्रेशन डिस्कस करता हूँ, आप मुझे बताइए यहाँ पर क्या होना चाहिए आपके मुताबिक, ठीक है।
एक व्यक्ति यहाँ वो प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में उसका जो कारोबार था साहब वो था जी चार करोड़ रुपए का, मतलब करंट फाइनेंशियल ईयर के अंदर वो इस क्यूआर स्कीम के लिए एलिजिबल है। ठीक है, करंट फाइनेंशियल ईयर में चार क्वार्टर बनाए गए, वन टू थ्री फोर। ध्यान दीजिए क्वार्टर का मतलब वही है जो सेक्शन दो में डेफिनेशन में दे रखा था कि जहां पर लगातार तीन महीनों की बात होती है और कोई से भी तीन महीने नहीं, ये स्पेसिफाइड अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, ये वाले स्पेसिफाइड तीन महीने की बात होगी, उसे क्वार्टर कहा जाएगा। कहने का मतलब यह है कि आप ऐसा नहीं कर सकते कि भाई मई जून और जुलाई ये एक क्वार्टर हो गया, ये क्वार्टर नहीं हो सकता, अप्रैल मई जून ही एक क्वार्टर होगा, क्वार्टर वन टू थ्री फोर ऐसे करके। तो करंट ईयर में आप एलिजिबल थे, क्यूआरएमपी स्कीम में आप आ गए, क्यूआर स्कीम में आप आ गए <clears throat> एंड पहले क्वार्टर में टर्नओवर रहा एक करोड़ का, दूसरे में भी एक करोड़ है, तीसरे क्वार्टर में चार करोड़ हो गया है जिसमें अट्ठाईस नवंबर तक तीन करोड़ था, उसके बाद एक करोड़ और हुआ इसी क्वार्टर में, और चौथे क्वार्टर में ये एक करोड़ आपका होता था। अब मुझे देखना है कौन से क्वार्टर में मैंने तीन करोड़ को पार किया। मैंने क्यूमुलेटिव लगाकर देखा इसका, तो पहले क्वार्टर में एक करोड़, दूसरे क्वार्टर में हो गया दो करोड़, तीसरे क्वार्टर में मेरा आंकड़ा पहुंच गया छह करोड़ का, यानी कि तीसरे क्वार्टर में मैंने इवन 28 नवंबर तक मेरा पांच करोड़ था, उसके बाद मैंने इसको पार कर दिया, तीसरे क्वार्टर में पार कर दिया है। अब मुझे कौन सी स्कीम मिलेगी? पहले क्वार्टर में क्यूआर स्कीम यस, दूसरे क्वार्टर में क्यूआर स्कीम यस, तीसरे क्वार्टर में क्यूआर मिलेगी या मंथली मिलेगी? कोई कह सकता नहीं सर यहां तो पार कर गया, यहां तो मंथली स्कीम रहेगी। अच्छा, मंथली स्कीम रहेगी, ये बात आप कब कह पा रहे हो कि भाई मंथली स्कीम आपको मिलेगी? क्योंकि जब तक आप 28 नवंबर तक की कैटेगरी में आ रहे हैं, यहां तक तो आपने टर्नओवर को पार नहीं किया था, तो यहां तक तो आपके साथ यही आश्वासन था कि आप क्वार्टरली स्कीम के अंदर हैं। 28 नवंबर को 5 करोड़ के बाद अगला टर्नओवर जैसे हुआ होगा, फिर आपको मना कर दिया जाए कि नहीं नहीं अब नहीं रहे आप, सॉरी नो मोर, अब आप इस स्कीम के अंदर नहीं रह गए हो। बोलेगा भाई साहब क्या बेवकूफ बना रहे हो? अरे भैया मैंने अक्टूबर की रिटर्न, अक्टूबर की रिटर्न मैंने नहीं भरी इस चक्कर में कि मुझे यह था कि मैं क्वार्टरली स्कीम में हूं, वरना 20 नवंबर को अपनी रिटर्न फाइल नहीं कर देता मैं। और अब आप 28 नवंबर के बाद उसे बोलो कि अब क्वार्टरली नहीं आपको मंथली स्कीम मिलेगी, तो ये गलत हो जाएगा उसके साथ में। तो कहा कि नहीं यार इस, इस क्वार्टर का तो रहने दो, यहां मंथली मत डालो, इसको जैसे चल रहा चलने दो, इसके लिए क्यू आर एम पी ही लगेगा। लेकिन हां अगले क्वार्टर से, अगले क्वार्टर से अब आप मंथली सिस्टम के अंदर आ जाओगे। कहने का मतलब यह है कि प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में पांच करोड़ तक सीमित हो तो करंट ईयर में आप क्यूआर स्कीम के लिए एलिजिबल हो जाओगे, लेकिन इसमें कब तक एलिजिबल रहोगे? जिस क्वार्टर में आपका पांच करोड़ क्रॉस हुआ है उस क्वार्टर तक एलिजिबल रहेंगे, उस क्वार्टर में भी एलिजिबल रहेंगे, हाँ उसके अगले क्वार्टर से एलिजिबल नहीं रह जाएंगे। पहली बात तो यह है।
एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर। दूसरी बात ये आती है कि जिस दिन आप पोर्टल को खोलकर बैठे हो क्यूआर स्कीम को ऑप्ट करने के लिए कि मुझे स्कीम चाहिए, मुझे सीए को फीस भी कम देनी पड़ेगी अब तो, है ना, कि भाई पहले वो मंथली रिटर्न फाइल करते हैं तो चार्ज ज्यादा लेते हैं, अब क्वार्टरली रिटर्न फाइल होगी। अरे पेमेंट का क्या, पेमेंट पहले भी मंथली जाता था, अभी भी मंथली जाएगा, अरे कम से कम रिटर्न तो क्वार्टरली जाएगी, सीए की फीस तो कम से कम कम होगी। तो हम यहाँ बैठ के भैया हमें तो क्वार्टरली चाहिए, सीए से भी जिद कर बैठे हम तो क्वार्टरली चाहिए, क्वार्टरली चाहिए। अच्छा, सीए लगातार मना करता रहा, क्यों मना करता रहा वो सबसे बाद में भेद खुलेगा कि रहने दो, मत लो मत लो मत लो स्कीम को। पर क्लाइंट कहता नहीं मैं तो लूंगा, मैं तो लूंगा। अच्छा तू लेगा तो ले ले भैया। तो जिस दिन ऑप्ट करने के लिए बैठे हैं आ, उस दिन हमें यह श्योर करना होगा कि हमारी जो लास्ट रिटर्न ड्यू थी वो फर्निश हो चुकी है, वो हमने फाइल कर दी है अच्छे तरीके से। जैसे मान लीजिए आप 1 दिसंबर 2020 को ऑप्ट करने के लिए बैठे हैं, फॉर एन एग्जांपल लेके चलते हैं, 21 कर देता हूं, चलो 1 दिसंबर 2021 को आप इसे ऑप्ट करने के लिए बैठे हैं मालिक। तो 1 दिसंबर 2021 को अगर मैं खड़े होकर देखूं तो मेरे पिछली रिटर्न कौन सी थी जो ड्यू हो चुकी है, जिसकी ड्यू डेट निकल चुकी है? सर इससे पिछली जो डेट रही होगी ड्यू डेट वो 20 नवंबर रही होगी, और 20 नवंबर जो ड्यू डेट होगी वो कौन सी वाली रिटर्न की होगी? सर अक्टूबर वाली रिटर्न की। तो अगर मैं यहां पर ऑप्ट करने के लिए बैठा हुआ हूं तो मुझे एश्योर करना पड़ेगा कि जो मेरी पिछली रिटर्न है अक्टूबर वाली, जिसकी ड्यू डेट निकल चुकी है, जिसकी ड्यू डेट ही नहीं आई उसको क्या फाइल करेंगे, जिसकी ड्यू डेट निकल चुकी है, तो वो मेरी फाइल हो गई है या नहीं। अगर हो गई है तो मैं यहां पर आ सकता हूं क्वार्टरली रिटर्न के अंदर, अगर नहीं हुई है तो फिर हमें ये स्कीम का बेनिफिट नहीं मिलेगा। ठीक है, तो ऐसे यहां पर बोल दिया जाता है कि यार तुमसे मंथली डेटा नहीं दिया जा रहा, क्वार्टरली तुम तब दोगे, तुम्हें इतना इकट्ठा तब दोगे तुम, है? तो आपकी ये पिछली वाली रिटर्न फाइल होनी चाहिए, आप डिफॉल्टर किस्म के व्यक्ति नहीं होने चाहिए। सरकार छटनी तो ऐसे कर रही है जैसे कि पता नहीं कितना बहुत बड़ा तोहफा इसमें मिलने वाला है, पता नहीं क्या मिठाई मिलने वाली है इसके अंदर। अब देखना मिठाई मिलेगी क्या मिलेगा, आप खुद देखिएगा इसके अंदर। ठीक है साहब, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तीसरे एक और चीज ध्यान में रखनी है कि आप ओइडार वाले व्यक्ति नहीं होने चाहिए। ओइडार मतलब हमने पूरा कॉन्सेप्ट देखा था ओइडार का कि जो ऑनलाइन इंफॉर्मेशन डेटाबेस एक्सेस और रिट्रीवल की सर्विसेज देने वाले हैं, सप्लायर विदेश में बैठा हुआ है और रेसिपिएंट 10 साल का छोटा बच्चा है जो ऑनलाइन गेम यहां पर खेल रहा है। ओइडार के संबंध में हमने पूरा कॉन्सेप्ट देखा था, उसमें सीखा था कि भाई यहां पर सरकार को जिद होती है कि हर हाल में हमें जीएसटी चाहिए, मतलब चाहिए चाहिए। और कोई भी चीज आपको तब मिलती है जब दिमाग से और दिल से आवाज निकले कि चाहिए मतलब चाहिए, दो बार निकले चाहिए तो वो चीज हमें मिल पाती है।
तो यहां पर आकर हमने वही बात करी मालिक और कहा कि भाई ये जो व्यक्ति है ये ओइडार वाला सर्विस प्रोवाइडर नहीं होना चाहिए। उसमें क्या होता है मैं आपको बताऊं कि यहां पर एक दस साल का बच्चा है जो गेम खेल रहा है, इंडिया के बाहर से सर्विस ली जाती है, सप्लायर बाहर बैठा हुआ है और ये बेसिकली इंपोर्ट ऑफ सर्विस होती है। लेकिन प्रॉब्लम यहां पर यह आती है कि रेसिपिएंट दस साल का छोटा बच्चा है, नॉन टैक्सेबल पर्सन है, उसे जीएसटी ले तो कैसे ले, क्योंकि इंपोर्ट ऑफ सर्विस है। इंपोर्ट ऑफ सर्विस पे नॉर्मली रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म अपना लगाया जाता है, है ना। लेकिन ये एक ऐसा एक्सेप्शन है, एक ऐसी सर्विस है जो इंपोर्ट ऑफ सर्विस होते हुए भी इस पर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म नहीं लगाया जाता है। वो जो बंदा सप्लायर उसी को यहां पर जीएसटी का पेमेंट करना पड़ता है। रिटर्न का चैप्टर चल रहा है। अभी हमने कुछ देर पहले देखा था कि फॉर्म जीएसटीआर फाइव ए के अंदर इसे अपनी मंथली फ्रीक्वेंसी पर रिटर्न भी भरनी होती है। ये स्कीम क्या इसके लिए एलिजिबल है? The answer is no, ये इसके लिए एलिजिबल नहीं है। मतलब इस बंदे को मंथली रिटर्न भर रहा है, मंथली ही भरता रहेगा। क्यूआर स्कीम इस विदेशी को हम नहीं देंगे, ये देसियों के लिए है। किसके लिए है ये? ये सुविधा, ये सुविधा देसियों के लिए है, इनके लिए बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा यहां पर बोल दिया जाता है। ठीक है, अच्छा जी सर, वो नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन उसको मिलेगी? ओ बुड़बक, हम थ्री बी की बात कर रहे हैं, थ्री बी की, कि जो थ्री बी है उसे लाइक भाई उनको कह रहे हैं कि भाई आपको ये आ, कैसे फाइल करना है, मंथली की बजाय क्वार्टरली भी कर सकते हो। जो नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन होता था उसका जीएसटीआर फाइव में जाती है रिटर्न, उसका थ्री बी से कोई लेना देना नहीं है। ठीक साहब, तीन चीजों को ध्यान रखना, टर्नओवर को ध्यान रखना है, पांच करोड़ की लिमिट दे दी है, और करंट ईयर में तब तक बने रहोगे स्कीम के अंदर उस क्वार्टर तक जहां पर आपका टर्नओवर क्रॉस करता है, वहां तक लास्ट बने रहोगे आप। और दूसरी शर्त आपने देखी कि आपकी लास्ट रिटर्न जो ड्यू हो गई थी वो आपने भर दी हो। और अगली बात यह कि आप ओइडार वाले व्यक्ति ना हो। आगे क्या बोलता है, अब सवाल ये उठता है कि ठीक है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो मैं पता लग गया कि हम एलिजिबल हैं या नहीं हैं, लेकिन अगर किसी क्वार्टर के लिए मुझे ऑप्ट करना है तो ऑप्ट करने का समय क्या होगा? मतलब लेट सपोज अगर मैं यहां पर अप्रैल मई जून, मैं इस क्वार्टर के लिए मैं इस क्वार्टर के लिए ऑप्ट करना चाहता हूं। लेट सपोज मेरा क्वार्टर वन है जी, फाइनेंशियल ईयर का ये मेरा क्वार्टर वन है, मुझे इसके लिए ऑप्ट करना है, तो मुझे कब ये या कब तक ऑप्शन ले लेना चाहिए? सपोज करो ये अप्रैल का महीना बीत गया, अप्रैल बीत जाने के बाद यहां मई में आकर मैं पंद्रह मई को चाहता हूं कि मैं मैं इसके लिए पूरा का पूरा भाई साहब क्वार्टरली स्कीम में आ जाऊं, क्या यह संभव होगा? नहीं सर। इसकी जो कट ऑफ डेट है, क्योंकि क्योंकि मेरी बात समझो, आपको अप्रैल की आपको अप्रैल की रिटर्न भरनी है मंथली या क्वार्टरली।
30 अप्रैल तक तो आप डिसाइड कर ही लोगे, हाँ या ना? मतलब लास्ट टू लास्ट अगर आप देखो कि महीना का जिस महीने की रिटर्न भरनी है वो महीना खत्म हो गया, तो अब तो अब तो फैसला कर लो मंथली या क्वार्टरली। तो here is the last date to choose the option for this quarter कि आपको ये मंथली भरनी है या फिर क्वार्टरली भरनी है, राइट। ओके सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सर कोई लॉक इन पीरियड है क्या इसके लिए कि मुझे एक बार अगर मैंने ये चूज कर लिया तो फिर यही रहेगा? जी नहीं, पोर्टल पर बड़ा आसान है, अब जब चाहे इसे चूज कर लो, जब चाहे एग्जिट कर जाओ, आपकी मर्जी है। बहुत आसान तरीके से दिखाऊंगा आपको करके पोर्टल पर भी कि कैसे स्कीम को ऑप्ट करते हैं और कैसे इसको ऑप्ट आउट करते हैं, राइट। तो जिस महीने की, अगर अप्रैल की मुझे पहली रिटर्न महीने की आ रही है यहां पर, तो भाई कम से कम यहां तक तो डिसाइड कर लो, अब तो डिसाइड कर लो कि मंथली या क्वार्टरली। तो here is the last date to choose for quarterly. Advance में कितना कितना पहले आप इसे कर सकते हो भाई, मैं यहां पर बता सकता हूं, इन्होंने दो महीने मुझे बता दिया, दो महीने पहले ही बता दिया कि भाई यहां तक, यानी कि ये इस क्वार्टर के लिए, तो इस क्वार्टर के शुरू होने से पहले जो दो महीने हैं ये एडवांस पीरियड दे दिया। तो अगर मुझे इसके लिए करना है तो एक फरवरी, अगर ये ईयर 2021 मेरा चल रहा है तो बोल रहे हैं कि भाई साहब एक फरवरी 2021 प्रॉपर लिखते हैं ना, एक फरवरी 2021 से लेकर 30 अप्रैल 2021 तक, मतलब क्वार्टर शुरू होने के एक महीना बाद तक और दो महीने पहले तक, ये जो बक्से आपके रेड रेड हो रहे हैं, प्रॉपर फुल फ्लेज्ड तीन महीने का समय मेरे पास में चूज करने के लिए। आप अगर अप्रैल में सोचो, आपका लेट सपोज आपका आगे अप्रैल आ रहा है, अप्रैल में आपको चुनाव करना है तो आप इसे कर सकते हो। जैसे अभी आगे बात करता हूं मैं आपसे, अभी चल रहा मालिक आपका जून, तो अप्रैल मई, अप्रैल मई और जून आपका चल रहा है। मान के चलो आप जुलाई अगस्त और सितंबर, जुलाई अगस्त सितंबर इसके लिए इसको ऑप्ट करना चाहते हैं तो कब तक कर सकते हैं और कहां से कर सकते हैं? तो क्या इस क्वार्टर के लिए आज ऑप्ट कर सकता हूं कि नहीं? तो देखो, जिस क्वार्टर के लिए चुनाव करना है वो क्वार्टर का पहला महीना खत्म होने के बाद वहीं पर आएगा। भैया अगर मंथली भरनी है तो आप यहां फैसला लो कि भाई जुलाई की आपको मंथली भरनी है और क्वार्टरली भरनी है, फिर जो भी आपका, तो here is the last date. और दो महीने पहले यहां तक आ जाओ, ये अप्रैल में एक मई, तो एक मई 2021 से लेकर 31 जुलाई 2021 तक मैं किसी भी वक्त इस क्वार्टर के लिए चूज कर सकता हूं कि मुझे क्यूआर स्कीम में आना है, ऐसे मैं ऑप्ट इसको कर सकता हूं, राइट? यस सर।
सर अगर मान लो 31 जुलाई तक ना कर पाए तो अगस्त आ गया, तो अगर अगस्त आ गया है तो फिर आप इस क्वार्टर के लिए नहीं, फिर अगले क्वार्टर के लिए आप चूज कर पाओगे, वैसे करके वहां पर बोल दिया जाता है। ठीक है जी, तो फिर आप अगले क्वार्टर के लिए कर पाओगे। Are you getting my point? जैसे अब यहां पर हम बात करें कि भाई यहां पर आपने अगर यहां तक 30 अप्रैल तक आपने चूज कर लिया, समझना 30 अप्रैल तक अगर आपने चूज कर लिया है तो इस क्वार्टर के लिए आपको बेनिफिट मिल जाएगा। लेकिन 30 अप्रैल अगर आपका निकल गया और 1 मई आ गया तो फिर कर पाओगे, लेकिन अगले क्वार्टर के लिए, नेक्स्ट क्वार्टर के लिए। तो आपको देखा जाए तो आप चूज कभी भी करो, ऑल द 365 डेज में आप कभी भी चूज कर सकते हो, कभी भी चूज कर सकते हो आप एट एनी टाइम, पर डिपेंड करेगा कि आपको वो कौन से क्वार्टर के लिए उसकी अवेलेबिलिटी आएगी, राइट। तो अगर इसकी बात करें तो ये है मेरा बेसिकली यहां पर क्वार्टर नंबर 1, और इसके बाद जो आ रहा है मेरा वो आएगा यहां पर क्वार्टर नंबर 2 निकल के आएगा, जैसे कि अप्रैल मई जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर। नीचे से हटा देता हूं उसको मैं, यहां से हटा देते हैं, ठीक है जी, ऐसे करके। तो क्वार्टर 2 आ गया जी, जुलाई, अगस्त, सितंबर। तो अगर 30 अप्रैल तक बोल दिए तो मुझे इस क्वार्टर 1 के लिए अवेलेबल हो जाएगा, और अगर इसके बाद बोले तो फिर मुझे मिलेगा क्वार्टर 2 के लिए। क्वार्टर 2 के लिए कौन कौन सा भाई साहब यहां पर निकल के आएगा अपना जी, ये बता रहे हैं आपको। अगर यहां से लेकर, अगर यहां से लेकर यहां तक आपने चुनाव कर लिया है, जो ग्रीन पोर्शन आपको दिख रहा है, तो फिर इसके लिए आपको क्वार्टर 2 के लिए इसका बेनिफिट अवेलेबल होगा। Is it okay? Yes sir. तो जिस क्वार्टर के लिए चाहिए उस क्वार्टर का पहला महीना और दो क्वार्टर पिछले के, तो उसके लिए बेनिफिट मिल जाता है। ठीक है जी। उसके बाद आगे बात करते हैं कि ऑप्शन को चूज कैसे करना होगा। तो ऑप्शन को चूज करने के लिए बड़ा सीधा सा तरीका है, आप पोर्टल पे जाएंगे, मैं करके दिखाऊंगा प्रैक्टिकली, पहले थियोरेटिकली बता दूं। वहां पर सिंपल सा ऑप्शन मिलेगा आपको कि भैया मंथली या क्वार्टरली, दोनों ऑप्शन आ रहे होंगे। आपको क्वार्टरली चाहिए तो क्वार्टरली को क्लिक करके सेव कर दो, बस हो गया काम। इतना से करना है। क्वार्टरली पे क्लिक करो, ड्यू डेट आपको बता दी जाएंगी कि अब आपकी ये ये ड्यू डेट पड़ेंगी और बात खत्म, इतना करना है। और अगर आपको भविष्य में फिर मंथली पे आना है तो मंथली को क्लिक करो, ड्यू डेट आपकी आ जाएंगी, सेव करो, खत्म। इतना सा काम है बस। ठीक है साहब। तो <clears throat> लेकिन सर अगर हम कुछ भी ना करें तो स्कीम तो आ चुकी है, लेकिन हम इसके संबंध में कोई किसी प्रकार का एक्शन नहीं लेते हैं, तो अब बताओ फिर अब क्या होगा? भाई साहब होगा क्या? उनकी अपनी जो डिफॉल्ट सेटिंग है वो क्या है? अगर मैं कुछ ना बोलूं ना स्कीम के बारे में तो वो क्या करेंगे? तो उन्होंने बताया कि सुनो देखो, और लॉजिकल भी है कि अगर आपका टर्नओवर 1.5 करोड़ तक का बनता है तो जैसा कि आप जानते हैं काफी पहले से यह है कि 1.5 करोड़ तक जिनका कारोबार है उनके लिए जीएसटीआर 1 ऑप्शनल है।
वो चाहे तो ऑप्शन मतलब क्वार्टरली ऑप्शनल है कि वो चाहे तो इसको क्वार्टरली अपना दे सकते हैं या फिर मंथली दे सकते हैं। तो अगर जो व्यक्ति क्वार्टरली दे रहे हैं या कुछ हो सकता है मंथली दे रहे होंगे, उनका डिफॉल्ट सेटिंग क्या रहेगी? जिन्होंने क्वार्टरली दिया है उनका ये थ्री बी भी क्यूआरएमपी स्कीम के अंदर क्वार्टरली ही जाएगा, क्योंकि ऐसा थोड़ी ना हो सकता भैया कि जीएसटीआर वन जो है आपका वो तो जा रहा है लाइक क्वार्टरली फ्रीक्वेंसी पर है, <clears throat> और आपका जो थ्री बी है जहां से पेमेंट करना वो मंथली चला जाएगा। How is it possible? Never ever, ये संभव ही नहीं है आपका। तो इसके लिए डिफॉल्ट सेटिंग आपको मिलेगी यहां पर क्वार्टरली की ही मिलेगी। ठीक है जी। दूसरा, अगर आपने ले रखा है कि भैया मुझे तो जीएसटीआर वन मंथली भरना है, तो डिफॉल्ट सेटिंग क्या होगी? मतलब पोर्टल जो है भाई दो ऑप्शन होते हैं मंथली क्वार्टरली, तो आपको कौन से पर रखेगा? अगर आप कुछ नहीं बोले तो, कुछ ना कहो, कुछ भी ना कहो, क्या कहना, क्या कहना है, क्या सुनना है। अगर कुछ भी सुनन कहन नहीं होती है तो पोर्टल क्या करेगा? पोर्टल कह रहा है भाई साहब मैं मंथली रख के चलूंगा, क्योंकि जीएसटी ये मंथली है तो मैं मंथली ही रखूंगा, क्योंकि कोई भी नई स्कीम या ऑफर आता है और वो ऑप्शनल है, तो जब तक मैं उसे प्रैक्टिकली कैच नहीं करूंगा तब तक मेरे लिए वो कैसे अप्लाई कराया जा सकता है? सोचने वाली बात है। ठीक है सर जी, बिल्कुल ठीक है। कोई स्कीम या मैं कोई ऑफर लेके आता हूं किसी भी तरीके का, पता नहीं अच्छा है या बुरा है आपके लिए, तो जब तक आपकी परमिशन नहीं होगी तब तक मैं उसे आपके लिए कैसे लगा सकता हूं साहब? नहीं लगा सकता। तो इसलिए यहां पर क्या है, मंथली है। तो सर इसका मतलब ये कि मंथली ही रहेगा ये ना मेरे मुन्ना, ये तो डिफॉल्ट सेटिंग है कि अगर आप कुछ नहीं करो, ये ये है, अगर आप अगर आप कोई एक्शन ना लो, कोई एक्शन ना लो तो ऐसा हो जाए, अगर आप कोई एक्शन नहीं लोगे तो ऐसा हो जाएगा। ठीक है। अच्छा सर ऐसा हो सकता है कि मतलब मैं इसे क्वार्टरली पे चेंज कर दूं? यस, आप अगर एक्शन लेंगे, मैनुअली जाके उसे सेलेक्ट करेंगे तो ये आपका क्वार्टरली हो जाएगा, लेकिन आप कुछ नहीं कहेंगे तो ये मंथली पर ऑटोमेटिकली पड़ा रहेगा। ऑटो मोड इसका मंथली है। ठीक है। अच्छा जी, अगर आपका डेढ़ करोड़ से लेकर पांच करोड़ तक का मसला पड़ता है तो जीएसटीआर वन तो मंथली ही जाएगा, क्योंकि आपका ऑप्शन ही खत्म हो गया वहां पर, तो, तो जाना ही मंथली है। तो आपकी डिफॉल्ट सेटिंग कैसी रहेगी? हालांकि थ्योरी में लिखा है क्वार्टरली कि ये डिफॉल्ट सेटिंग क्वार्टरली रहेगी, लेकिन ये कोई लॉजिकल कहीं से भी नजर नहीं आता मुझे, और पोर्टल पर प्रैक्टिकली भी मैंने देखा ये मंथली ही रहता है मालिक, तो मैं इसे मंथली ही पढ़ा के चलूंगा। थ्योरेटिकली वो गलत है कि अगर ये मेरा मंथली है, जीएसटीआर वन मंथली जा रहा है, मतलब ये क्या तरीका कि आप डेढ़ करोड़ तक के दायरे में है और ये आपका मंथली है, तो यहां तो डिफॉल्ट सेटिंग मंथली है आपकी थ्री बी के लिए। लेकिन अगर आपका ये यहां पर आकर <clears throat> अगर ये आपका यहां पर भाई साहब मंथली है तो आप इसे क्वार्टरली कैसे कर सकते हैं, जबरदस्ती कैसे थोप सकते हैं? सीधी बात, मोटी बात ये कहूंगा मैं आपसे, जो सेटिंग जो सेटिंग जीएसटीआर वन की है वही सेटिंग आपको थ्री बी की मिलेगी डिफॉल्ट सेटिंग में। अगर आप कुछ नहीं कहोगे, अगर आपका जीएसटीआर वन मंथली जाता है तो थ्री बी मंथली जाएगा, अगर आपका ये क्वार्टरली पे है तो वो भी आपका क्वार्टरली ही जाएगा। This is the default setting. अगर कोई व्यक्ति ऐसा टैक्स पेयर या कि भाई उसे पता ही नहीं कि ऐसी कोई स्कीम भी आई है, अगर ऐसी कोई स्कीम आई है तो उस स्कीम को इसके ऊपर थोपा नहीं जाएगा। सर फिर यहां कैसे? अरे यहां तो मजबूरी है ना, अगर बंदा ऑलरेडी ये क्वार्टरली लेके बैठा है तो थ्री बी अपना मंथली फाइल कर ही नहीं सकता, वैसे करके है, तो ये यहां पर स्थिति बनकर आ जाएगी। ठीक है सर जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मालिक, आगे बढ़ जाएं। यस सर। <clears throat> तो ये आगे डिफॉल्ट सेटिंग, अगर आप कुछ भी नहीं करोगे तो। उसके बाद एक प्रॉब्लम आती है यार, सरकार ने बोला था कि साहब यहां पर हम आपसे मंथली पेमेंट लेंगे, लेकिन समझो जरा समस्या क्या है। ये तो कह दिया, मैं जल ग्रहण कर लूं? हाँ जी कर लूं। <clears throat> ये तो बोल दिया कि रिटर्न क्वार्टरली दे दो और पेमेंट मंथली लाओ, लेकिन मंथली पेमेंट कैसे आएगा? क्योंकि अप्रैल मई जून हिसाब बनेगा जून खत्म होने पर, जुलाई में जाके हिसाब की बात आएगी। तो जब जुलाई में हिसाब की बात आएगी तो मुझे एक बात बताओ, हम यहां पर कैसे पेमेंट कर सकते हैं? मतलब अप्रैल की पेमेंट कैसे करेंगे, किस बेस पे करेंगे? हमारे पास कैलकुलेशन ही नहीं है, हिसाब ही नहीं है। रिटर्न फाइल करना मतलब हिसाब देना, जब हिसाब बनाया ही नहीं हमने मंथली तो पेमेंट कैसे करें? सरकार बोलती है नहीं भैया पेमेंट तो करना पड़ेगा। तो फिर उन्होंने तरीका निकाला इसका, क्या तरीका कि काम करते हैं हम आपसे ना फिक्स्ड पेमेंट लेते हैं कि जो भी, अगर आप मान लो पिछला क्वार्टर भी आपका क्वार्टरली में ही गया था, मान लो क्वार्टरली ही आपने थ्री भी गया था आपका पिछला, तो पिछले क्वार्टर में जितनी भी आपकी कैश लेजर से पेमेंट गई थी तीनों महीनों में, उस क्वार्टर के अंदर जो भी आपकी कैश लेजर से पेमेंट गई थी उसका 35% कर देते हैं पहले महीने के लिए, 35% दूसरे महीने देना है। तो अप्रैल की जो लायबिलिटी वो पे कब होगी? यहां पर ड्यू डेट जो पेमेंट की रखी गई है वो अगले महीने की 25 तारीख है जी, जो पेमेंट की ड्यू डेट है वो अगले महीने की 25 तारीख है। तो अप्रैल का पेमेंट कब करना होगा? अप्रैल के बाद आ, सर मई, 25 मई को, तो 25 मई को 35% पेमेंट कर दीजिए। प्रीवियस टर्नओवर का जो आपका पेमेंट था उसके आधार पर उसको बेस बनाकर, प्रीवियस क्वार्टर का, प्रीवियस क्वार्टर का जो टर्नओवर था उसके आधार पर। और फिर जो अप्रैल के बाद मई आया, तो मई के लिए आपकी जो ड्यू डेट पड़ेगी वो क्या पड़ेगी? मई के बाद पड़ेगी सर जी जून पड़ेगी, 25 जून पड़ेगी। 35% वहां पे कर दीजिए। और जून की कब पड़ेगी? जून की पड़ेगी 25 जुलाई, हम्म, 25 जुलाई। और इस क्वार्टर की जो रिटर्न है वो कब जाएगी? हम्म, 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 हम्म। सर इस क्वार्टर की जो रिटर्न है वो जाएगी आपकी 22 या 24 को, जुलाई को। समझना बात को जरा। तो अप्रैल, मई और जून का जो हिसाब है वो यहां पर होगा। 22 तारीख है वेस्ट, साउथ और जो मध्य आपका सेंट्रल, अ, इंडिया है उसके लिए, और 24 तारीख है नॉर्थ और ईस्ट के जो स्टेट्स हैं उनके लिए। 22-24 जुलाई को हिसाब हो जाएगा। तो जो जून वाली पेमेंट है वो मेरी 25 जुलाई को जानी है, तो इसका मतलब हिसाब होगा 22-24 जुलाई को, पेमेंट 25 को होनी है। तो ये वाली जून के महीने में जो पेमेंट बनी होगी वो तो मेरी एक्चुअल बेसिस पर जा सकती है, उसको किसी प्रीफिक्स्ड बेस पर रखने की जरूरत नहीं है। एम आई राइट? वो वाली तो एक्चुअल बेस पे जा सकती है। पहले दो महीनों में, क्योंकि यहां तक मेरे पास हिसाब आ चुका है, यहां तक मेरे पास हिसाब आ चुका है इस डेट तक, पहले दो महीनों में हिसाब मेरे पास में नहीं था, तो उनके लिए मैंने आधार बना दी कि भैया पिछले क्वार्टर में जो भी था आपका, तो मोटा मोटा वन थर्ड कर दिया ना, मोटा मोटा देखा जाए तो 35% यहां पे कर दो, 35% यहां पे कर दीजिए, ऐसा उन्होंने बोल दिया। 35% ऑफ कैश जीएसटी जो पे किया है लास्ट क्वार्टर के अंदर, और वो आपको यहां 25 मई तक भरना है। 35% of the cash GST paid किया जो लास्ट क्वार्टर में, 25 जून तक आपको वो भरना है। Is it okay? Yes sir. लेकिन अगर मान लीजिए पिछला जो टैक्स पीरियड था आपका, उसमें आपका मंथली पेमेंट सिस्टम था, पॉसिबल है? क्वार्टरली में अब अभी आप नए नए आए हो तो पिछला मंथली था, तो एक महीने का उसमें आ रहा होगा डेटा कि एक महीने की टैक्स लायबिलिटी क्या है। तो कह रहे जितना पिछले महीने की लायबिलिटी थी उतना ही अब इस स्कीम में यहां दे दो। भाई जितना पिछले मंथ में आपने दिया था कैश लेजर से उतना ही यहां दे दो, और उतना ही दे दो अगले महीने में, उतना ही दे दो अगले महीने में। और जब तीसरे महीने के पेमेंट की बारी आएगी तब तक हमारे पास पूरा हिसाब आ चुका होगा, तो जितना भी बनता है अपना पूरे हिसाब में तीनों महीनों का, उसमें से दो महीनों का काट कर जो बैलेंस होगा उसे आप यहां पर और पे कर दीजिएगा, है ना। ऐसे ही यहां पर कि 35% फिक्स आपने यहां पे कर दिया, ऑन अकाउंट पेमेंट एक तरीके से ऑन अकाउंट पेमेंट आपने कुछ यहां कर दिया, ठीक है जी, ऑन अकाउंट पेमेंट मतलब पूरा फाइनल पेमेंट नहीं है, ऑन अकाउंट पेमेंट है ये। और फिर यहां आते आते बैलेंस आप यहां पे कर दें, क्योंकि यहां पर आते आते आपके पास पक्का हिसाब आ चुका है। तो पहले दो महीनों में ही तकलीफ होगी, तीसरे महीने में तो एक्चुअल बेस पर पेमेंट हो जाएगा और पूरी पेमेंट आपकी यहां पर क्लियर हो जाती है। तो ये इन्होंने फॉर्मूला यहां पर अपना दिया है। अब 35% की कैलकुलेशन आपको स्वयं करनी है या पोर्टल करेगा? मतलब आप मैनुअली देखोगे कि यार मेरा पिछली बार मैंने कितना फाइल किया था, मतलब कितना पेमेंट किया था, ई कैश लेजर से वो डेटा निकालो, कैलकुलेटर उठाइए, उसका 35% करो, सीजीएसटी एसजीएसटी सबका अलग अलग पैंतीस पैंतीस परसेंट करो, फिर यहां भरो। ये काम आपको करना है या पोर्टल? पोर्टल स्मार्ट है, वहां पर ऑप्शन है कि आप 35% का चालान क्रिएट कर सकते हैं। तो आप जैसे उसमें चालान क्रिएट करेंगे तो अकॉर्डिंगली वो आपका ऑटोमेटिकली पिछले जो कैश पेमेंट आपने किया था उसको ध्यान में रखते हुए ऑटो कैलकुलेट करके आपको चालान बनाकर दे देगा, आपको बस पे करना होगा वो। Is it okay? वो ऑटोमेटिकली आपका बन जाएगा, तो आपको कैलकुलेटर लेकर अलग से बैठने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अच्छा जी, अब इसमें एक चक्कर और पड़ा। कुछ लोगों ने कहा जिनका बेसिकली सीजनल था बिजनेस, कि कहीं तो उनकी लायबिलिटी बहुत हाई होती है किसी महीने में और किसी महीने में लायबिलिटी बिल्कुल होती नहीं उनकी। जैसे मान लीजिए लाइक किसी का गर्म कपड़े का बिजनेस है तो उनकी जो सेल होती है वो भाई जनवरी, फरवरी, दिसंबर इन महीनों में अच्छी खासी होती है, लेकिन जून जुलाई में उसकी क्या सेल हो रही है भाई साहब, वहां दिक्कत है उसको। तो उससे कहा गया कि भैया आप मुझसे जो जो मैंने पैसा फरवरी मार्च जनवरी में या जनवरी फरवरी मार्च में जो पैसा दिया, मान लो पिछला क्वार्टर मेरा ये था, तो उसी के आधार पे आप मुझसे भरवा रहे हो अप्रैल मई जून में, तो वहां तो मेरी सेल अच्छी खासी थी, विंटर थी उस समय पे, तो अभी गर्मी आ गई तो मेरी सेल इतनी होगी नहीं, तो अब मैं क्या करूं भाई, मैं तो नहीं करूं, करूंगा इतना पैंतीस परसेंट दे दो कि भैया ऐसे करके दे दो। तो उन्होंने कहा चिंता मत कर, अगर आपको इससे दिक्कत है, फिक्स्ड जो हमने मेथड दिया है अगर इससे आपको दिक्कत है तो आप सेल्फ असेसमेंट मेथड अपना लेना और हर महीने कैलकुलेट करना अपनी टैक्स लायबिलिटी एक्चुअल बेसिस पर, और हर महीने एक्चुअल बेस पे कैलकुलेट करना और पेमेंट कर देना। अरे तो मेरे प्रभु एक बात बताओ, जब तुम्हें हर महीने एक्चुअल बेस पर लायबिलिटी कैलकुलेट करनी है तो हर महीने रिटर्न फाइल करने में कैसे तैसी हो रही है, क्या दिक्कत है? क्यों बिना बात के इतना लोड ले रहे हो सर पे कि सेलेक्ट करो, क्यूआरएमपी करो, ये करो और वो करो, फिर अलग से कच्ची कैलकुलेशन करो, फिर वहां डालो, फिर फाइनली अपनी रिटर्न बनाते समय तीनों क्वार्टर की फिर से बनाओ पूरी डिटेल। क्या है? अरे भैया सीधी बात कहते हैं ना कि समझ रहे हो, पहले यहां करो, यहां करो, यहां करो, फिर क्वार्टर खत्म हो जाए, फिर तीनों का मिलान करो, फिर रिटर्न फाइल करो, जो पे कर दिया उसे मैच कराओ कि भैया इतना बना, इतना हमने पे कर दिया। खामोखा क्यों? अरे भैया मैं तो कह रहा हूं कैलकुलेट कर दिया, रिटर्न भरो, खत्म, पर्ची फाड़ दो, बात खत्म। अब मतलब देखना नहीं पलट पलट के, नया महीना आया, कैलकुलेशन करो, रिटर्न फाइल करो, पर्ची फाड़ दो, बात खत्म। उसके बाद ये करो, पर्ची फाड़ने का मतलब अब पलट के वापस देखना नहीं है हमें। लेकिन यहां पर यहां पर पर्ची नहीं फाड़ सकते, पेमेंट कर जरूर रहे हैं, लेकिन एट द एंड रिटर्न जब क्वार्टरली फाइल होगी सारी मैचिंग करानी पड़ेगी कि हमने ठीक पेमेंट किया है। तो ऐसे करके यहां पर बात करी जा रही है। तो आप देखिए क्या चल रहा चक्कर खामोखा का, कितना आसान है ना। यहां पैंतीस परसेंट पे करो, यहां पैंतीस, पेमेंट तो वही हो रहा है, एक रिटर्न ही तो फाइल करने में आपको थोड़ी सहूलियत मिल रही है, काय बात की सहूलियत मिल रही है, सारा मैचिंग करानी पड़ेगी। पैंतीस यहां दो, पैंतीस यहां दो, फिर यहां फाइल करो, फिर देखो कि फाइनल कितना बनता है, कितना पे कर चुके हो और क्या बैलेंस बनता है, उसे निकालो, उसे पे करो। अब यहां पर आकर अच्छा ठीक है जी, कोई बात नहीं, आगे बढ़ जाते हैं। ये हमारी बात हो गई। अच्छा, इसमें एक और बात है कि अगर मान लीजिए ऐसा हो सकता है मालिक कि लेट सपोज मेरा ये पैंतीस रुपए मान लीजिए पैंतीस रुपए मुझे यहां पर देने थे, इतने का मुझे चालान क्रिएट करके अपने ई कैश लेजर में जमा कराना था इतना पैसा। तो अगर मेरे पास ऑलरेडी मेरे ई कैश लेजर में पैंतीस रुपए पड़े हुए हैं या ई क्रेडिट लेजर में मेरे पैंतीस रुपए पड़े हुए हैं, तो क्या मुझे अलग से ये जमा कराने की आवश्यकता है? अगर मेरे वॉलेट में इतना पैसा ऑलरेडी पड़ा हुआ है तो क्या पैंतीस परसेंट का चालान डिपॉजिट मुझे कराना पड़ेगा? ऑब्वियस अंडरस्टूड सी बात है, क्यों कराना पड़ेगा? नहीं कराना पड़ेगा। तो अगर, अगर मान लीजिए मेरे ई कैश लेजर या ई क्रेडिट लेजर के अंदर सफिशिएंट बैलेंस पड़ा हुआ है तो फिर मुझे ये सब करने की आवश्यकता नहीं है, ये मुझे जमा कराने की आवश्यकता नहीं है। कहते हैं भला यहां पर आकर कैसे भला? No tax is required to be deposited in the following situations. In situations में आपको टैक्स डिपॉजिट कराने की आवश्यकता नहीं है। कौन सी में? Where tax liability is <laughs> nil. Obvious सी बात है, अगर आपकी टैक्स लायबिलिटी निल आ रही है तो आपको कुछ भी जमा कराने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। दूसरा, हैव ऑलरेडी सफिशिएंट बैलेंस, आपका सफिशिएंट बैलेंस ऑलरेडी पड़ा हुआ है। जैसे मान लीजिए आप यहां अप्रैल की टैक्स लायबिलिटी आती है आपकी चालीस रुपए की आती है मालिक, ठीक है सर जी, और आपके यहां पर जो फंड पड़ा हुआ है ई क्रेडिट या ई कैश लेजर के अंदर वो सत्तर का पड़ा हुआ है, तो क्या आपको अलग से कुछ जमा कराने की जरूरत है? The answer is no. यहां आपकी टैक्स लायबिलिटी पचास रुपए की आती है और यहां आपका है ये पच्चीस का, तो क्या इस महीने में कराना है? साहब हमें देखना पड़ेगा हमारी क्यूमुलेटिव क्या बनती है हमारी। साहब देखो यहां से देखा जाए ऐसे करके तो टोटल लायबिलिटी नब्बे की है, जो झगड़ा पड़ेगा पहले दो महीनों का ही पड़ेगा, आखिरी महीने का तो हिसाब हो ही जाना है एक्चुअल बेसिस पर, क्योंकि वहां रिटर्न फाइल हो ही जानी है उस महीने के हिसाब से। पच्चीस को पेमेंट करना है, बाईस से चौबीस को रिटर्न आपकी क्लियर हो जाएगी। अगर यहां देखें तो यहां देखें तो हमारे पास पचानवे है, तो मेरे पास सफिशिएंट बैलेंस है। या ऐसे देख लो, ऐसे देख लो, चालीस की लायबिलिटी थी, सत्तर यहां पर था, तो चालीस का पेमेंट हो गया होगा, तीस ये बचा हुआ था और पच्चीस और आ गया यहां पर, तीस यहां था, पच्चीस यहां पर और है अपना, तो पचपन हो गया। यहां लायबिलिटी अपनी पचास है मालिक, तो ऑब्वियस सी बात है अभी भी हम एक्सेस में ही हैं। तो पहले महीने में देखोगे तो इंडिपेंडेंटली, दूसरे महीने में देखोगे तो क्यूमुलेटिवली। क्यूमुलेटिवली अगर मेरा ये इतना है, मतलब कुल मिला के मोटी बात ये कि आप जिस महीने पेमेंट कर रहे हो वहां आपके पास सफिशिएंट बैलेंस फंड पड़ा है या नहीं पड़ा है। अगर आपके पास सफिशिएंट बैलेंस है तो फिर आपको अलग से कुछ डिपॉजिट करने की आवश्यकता नहीं है। तो no need to deposit for April month and no need to deposit because हमारे पास यहां पर क्यूमुलेटिव सफिशिएंट बैलेंस है।
क्यूमुलेटिव सफिशिएंट बैलेंस हमारे पास में है, तो हमें 35% वाला चालान डिपॉजिट करने की आवश्यकता नहीं है। हमारे पास सफिशिएंट बैलेंस है या नहीं, वो जब आप चालान क्रिएट करने के लिए पोर्टल पर जाएंगे ना, 35% का चालान पर आप क्लिक करेंगे, वहीं आपको एक समरी दिखा देगा कि सुनो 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 सुनो, अभी दिखाऊंगा पोर्टल के ऊपर, वहां आपको समरी दिखा देगा कि बेटा आप 35% का चालान जमा करने तो जा रहे हो, लेकिन आपको भटकने की जरूरत नहीं है, तुम्हारा ई कैश लेजर का बैलेंस ये रहा, नीचे बॉटम में दिखा देगा पोर्टल पे, और ई क्रेडिट का ये रहा। अगर उसमें 35% के बराबर का बैलेंस है मालिक, तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर जी, तो <clears throat> फिर आपको अलग से वो चालान जमा कराने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ठीक सर, तो ऐसे हमारी बात यहां पर हो जाती है प्रभु जी। अब यहां पर मान के चलते हैं कि let suppose, uh, suppose tax in last quarter था आपका, uh, 100 रुपए का बनता था जी, जो ई कैश लेजर से आपने पे किया था, लास्ट क्वार्टर का 100 रुपए बनता था, और final tax of current quarter, year नहीं क्वार्टर, फाइनल टैक्स ऑफ जो करंट क्वार्टर वो आपका 102 का बनता है। जरा से करके दिखाओगे आप, मैं बताता हूं देखो कैसे होगा कि भाई, अ, यहां मैंने लास्ट क्वार्टर के अंदर जो मैंने कैश में पे किया, जो कैश पे किया भाई साहब वो था मेरा 100 रुपए का। अभी मुझे आगे का नहीं पता आगे का क्या सीन रहेगा, तो कह रहे हैं कि भैया यहां आप 100 रुपए का 35% 35 रुपए यहां पे कर दो और 35 रुपए आप यहां पे कर दीजिए, कर दिया इस पर बेस्ड होकर। अब जो अगला पेमेंट मुझे करना है 25 तारीख को, उससे पहले मेरे पास ये डेटा आ जाएगा। अब आएगा डेटा, ये दो पेमेंट करने के बाद कि 102 का आपका डेटा है, तो हमने कहा भैया 102 पूरा देना है, 35 ये दे दिया, 35 ये दे दिया, 70 गए, तो इसमें 70 माइनस कर दीजिए, क्या बचा भाई साहब 32 रुपए। 32 रुपए का बैलेंस आपको यहां पर और पे कर देना होगा। ऐसे करके यहां पर बात करी जाती है। I hope मालिक बात समझ में आ गई होगी। हाँ बोलो हाँ, हाँ सर जी बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन अगर आपके पास ऑलरेडी सफिशिएंट बैलेंस पड़ा हुआ है, पहले महीने में 35 का और दूसरे महीने में 70 का, पहले महीने में 35 का दूसरे के में 70 का, क्यूमुलेटिवली देखा जाए तो वहां पर आपको कुछ भी डिपॉजिट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। पोर्टल से लिंक करके दिखाऊंगा प्रॉपरली, डोंट वरी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक और समस्या आती है यहां पर, एक और समस्या आती है। पेमेंट की तो उलझन आपने देख ली, एक और समस्या आएगी कि आप पेमेंट ले रहे हो मंथली, लेकिन रिटर्न जा रही है बंदे की क्वार्टरली। अगर मैं अपना जो रिटर्न है, जो, अ, थ्री बी है, क्वार्टरली जा रहा है, कॉरस्पॉन्डिंगली मेरा जीएसटीआर 1 भी क्वार्टरली ही जा रहा है, क्योंकि जो कॉम्बिनेशन बन रहा था कि थ्री बी क्वार्टरली तो जीएसटीआर 1 भी मेरा क्वार्टरली ही जाएगा, क्वार्टरली ही जाएगा। ओके, अगर वो मेरा क्वार्टरली जाएगा तो चक्कर ये पड़ेगा कि मेरा जो रजिस्टर्ड बायर है उसे क्रेडिट कैसे मिलेगा।
पहले दो महीनों का। मतलब मतलब ये कि सप्लायर तो आ गया आपका अंडर क्यूआरएमपी स्कीम के अंदर क्वार्टरली बेसिस पर आ गया। महीना ये रहा जनवरी, फरवरी और मार्च का महीना है। मैं क्या करूंगा, जीएसटीआर वन इसका क्वार्टरली फाइल करूंगा दस अप्रैल को, राइट। और ये टू ए में दिखाई देगा अप्रैल के महीने में जाकर, और मेरा रजिस्टर्ड अगर क्लाइंट है तो उसको जो क्रेडिट मिलेगा वो अप्रैल में जाकर मिलेगा। अब इसकी लायबिलिटी तो मंथली आती है, अब मेरा जो रेसिपिएंट आदमी है उसकी लायबिलिटी तो मंथली आती है, तो उसके पास जब वो अपने जनवरी महीने की लायबिलिटी को डिस्चार्ज करेगा तो उसके पास क्रेडिट नहीं है, क्योंकि टू ए में दिख ही नहीं रहा, क्योंकि आपको तो क्वार्टरली करना है। फरवरी महीने की लायबिलिटी को डिस्चार्ज करते समय उसे नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि भाई साहब उसे क्वार्टरली उसका टू ए दिखाई देगा, यहां पर आकर उसमें दिखाई देगा अगले वाले में जो मार्च के बाद अपना फाइल करेगा उसमें। हाँ, मार्च के लिए जब अप्रैल में पेमेंट कर रहा होगा तो वहां जरूर दिख जाएगा, लेकिन जनवरी फरवरी में उसे यहां पर दिक्कत आएगी। पहले दो महीने उसे क्रेडिट को लेकर दिक्कत आएगी, तीसरे महीने में कोई दिक्कत नहीं है, वहां पर तो दिख जाएगा जी, उसको इकट्ठा दिख जाएगा सारा। लेकिन जनवरी फरवरी में इस रेसिपिएंट आदमी का जो कैश आउटफ्लो है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि क्रेडिट कम था। हालांकि वो मैनेज हो जाएगा तीसरे महीने में जाकर, लेकिन जनवरी फरवरी में तो भाई साहब इसकी जो लायबिलिटी को डिस्चार्ज करेगा वहां तो कैश फ्लो उसका बढ़ जाएगा, जिसके लिए बंदे को बैंक से हो सकता है शॉर्ट टर्म के लोन भी लेने पड़ जाए। दिक्कत वाला मामला है ये तो, रेसिपिएंट तो भाग जाएगा, कह रहा भाई साहब ड्रामा है, मेरा तो कैश फ्लो बढ़ गया तुमसे डील करने में। तो ये रेसिपिएंट बोलेगा भाई साहब मैं आपसे डील नहीं करूंगा, जो क्यूआरएमपी वाले हैं मैं उनसे डील बिल्कुल भी नहीं करने वाला, मेरे कैश फ्लो में फर्क पड़ जाता है। तो ऐसे तो स्कीम फेल हो जाएगी। स्कीम फेल होगी तो सरकार ने इसका एक सोल्यूशन निकाला कि एक काम करो आप, एक काम करो आप, अपना जो अपना जीएसटीआर वन है उसे भी ऑन अकाउंट फिल कर दो, उसमें वो वो एंट्री डाल दो, अपने जीएसटीआर वन में वो वो एंट्री डाल दो जो बी टू बी वाली है, जो मैंने आपको दिखाया था आज रिटर्न फाइल करते समय, फिर दोबारा से दिखा दूंगा। रिटर्न फाइल करते समय मैंने आपको दिखाया था जो बी टू बी वाली एंट्री ना बाबू, ए भाई इधर जो आपकी बी टू बी वाली एंट्री थी उनको डाल दो, उनको डाल के सेव कर दो, और समय भी दिया उसके लिए तेरह तारीख। आय हाय, वैसे नॉर्मली दस तारीख होती है अगले महीने की, लेकिन इससे बोला तेरह तारीख तक कर दोगे ना तो चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बी टू बी वाली एंट्री उसके पास टू ए में दिख जाएंगी, जिससे कि वो अपना मंथली क्रेडिट लेता रहेगा। अरे मेरे कहा भैया एक बात बता, जब मैं बी टू बी में मंथली अपने डाल सकता हूं, मैं हर महीने पेमेंट कर सकता हूं, हर महीने B to B GSTR one के अंदर वो बी टू बी वाली डिटेल डाल सकता हूं, तो फिर क्यों ले रहा हूं क्यूआरएमपी? क्यों, क्या फायदा मिल रहा है मुझे बता दो कि यह फायदा मिला, टेंशन के अलावा मिल क्या रहा है मुझे इसमें कि पैंतीस परसेंट यहां, पैंतीस परसेंट वहां, फिर बैलेंस को वहां पे कर, मैच कर, मिसमैचिंग कर। क्यों ना मैं हर महीने पेमेंट ले, रिटर्न ले, पर्ची फाड़, खत्म। अगला महीना पेमेंट ले, रिटर्न ले, पर्ची फाड़, खत्म खत्म। क्यों लटका रहा हूं?
क्यों घुमा रहा हूं यार? हां, अगर ऐसा होता क्वार्टरली पेमेंट क्वार्टरली रिटर्न ना ये चक्कर पड़ता रेसिपिएंट वाला, तो तो कुछ लगता कि कुछ मिला, लेकिन ये तो कलेश पाल लिया अपने लिए कि ठीक है आप बी टू बी वाली डिटेल डाल दो और सिर्फ दो महीने के लिए डालना, जनवरी और फरवरी, मार्च में तो अपना फॉर्मल जीएसटीआर वन देना। तो जो इन्होंने रफली डिटेल डाली इसको नाम दिया इन्होंने आईएफएफ, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी, कि जनवरी फरवरी में इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी के तहत तुम अपने बी टू बी वाले जो इनवॉइस है उनकी डिटेल डाल देना। कुछ नहीं, बस ये मान चलो मोटा मोटी जीएसटीआर वन भरवाया जा रहा बी टू बी वाला सेक्शन, दैट्स इट, जिसके आधार पर सामने वाले को क्रेडिट अवेलेबल हो जाएगा। <coughs> क्रेडिट अवेलेबल हो जाएगा। क्रेडिट ठीक है जी, कोई बात नहीं है। और हां, जनवरी फरवरी में डालना, फिर जब तू मार्च का भर रहा होगा जीएसटीआर वन ऑन टेंथ अप्रैल को, है ना, तो जो जनवरी फरवरी में डिटेल्स दिखा दी हैं उनको दोबारा डालने की जरूरत नहीं है। जो मार्च वाली बी टू बी थी उनका क्या, मार्च वाली बी टू बी जो थी उनको तो जीएसटीआर वन में ही दिखाएगा दस अप्रैल को, क्योंकि लास्ट वाले महीने में दिक्कत है ही नहीं। दिक्कत सिर्फ पहले दो महीने में होती, चाहे वो पेमेंट को लेकर हो, चाहे वो रिटर्न को लेकर हो, जो भी है वो पहले दो महीने में। लास्ट वाला जो महीना है वो तो है ही है भाई, उसमें कोई दिक्कत नहीं, सब क्लियर हो जाएगा उसमें। तो जब मार्च महीने के लिए तो जीएसटीआर वन भर रहा हो तो ऐसा नहीं कि तरह मार्च महीने की डिटेल्स आएंगी, मार्च महीने का बी टू बी आएगा, मार्च महीने का बी टू सी आएगा, पूरा मार्च का महीना आएगा, और जनवरी और फरवरी की बी टू यानी कि बी टू बी को छोड़कर जो बाकी ट्रांजैक्शंस थी वो सारी आएंगी। उनको मत डालना दोबारा जो पहले से डाल दी हैं। हालांकि बोलते तो ये है कि उनको मत डालना दोबारा, जबकि होता यह है कि वो पहले से ऑटो पॉपुलेट उसके अंदर हो जाती हैं, तो उनमें आपको ज्यादा टेंशन की आवश्यकता नहीं है। हालांकि जब ये बोला जाता है कि जनवरी फरवरी में जो डाल दिया है उसे जब मार्च की फाइल कर रहा हो, मार्च के हिसाब से फाइल कर रहा हो, दस अप्रैल को फाइल कर रहा हो, तो फिर उस समय उनको मत बताना जो ऑलरेडी आईआईएफ में दे चुके हो, तो बड़ा टेक्निकल सा लगता है सुनने में, लेकिन ज्यादा कोई टेक्निकल बात नहीं है वैसे, तो वो नहीं जाएंगी वहां पे। समझ में आ गई बात? तो जनवरी फरवरी में आईआईएफ, आईएफएफ और फिर पूरे क्वार्टर का जीएसटीआर वन दस अप्रैल को जाएगा, लेकिन उसमें वो ट्रांजैक्शन नहीं जाएंगी जो जनवरी फरवरी में बी टू बी आप ऑलरेडी बता चुके हो, डुप्लीकेसी नहीं होगी डेटा की। करेक्ट, ठीक है जी। सो कहते हैं यहां पर सॉल्यूशन दिया गया। So to overcome with the problem, supplier may furnish B to B invoices, debit credit note जो भी हैं, under IFF, that is invoice furnishing facility for each of the month January to February. ठीक है जी। For the month of March file करेंगे GSTR one for the month of March कह लो, not only month of March, for now, now for the quarter, ऐसे बोलेंगे now Now for the quarter, मतलब अप्रैल, अप्रैल कहां से आ गया, जनवरी फरवरी मार्च, जनवरी फरवरी और March. Now for the quarter GSTR one file होगा ऑल द थ्री मंथ्स का, एक्सेप्ट द इनवॉइसेस जो ऑलरेडी आप आईएफएफ में दिखा चुके हो, और ये देना है आपको थर्टींथ तक नहीं, वो तो आईएफएफ के लिए है, तो जो ऑलरेडी आप आईएफएफ के अंदर दिखा चुके हो वो आपको यहां पर देने की जरूरत नहीं है। No need to give detail of all those transaction जो ऑलरेडी आपकी जा चुकी हैं, ठीक है। और हाँ, एक बात और, जो आईआईएफ के थ्रू आप शो कर रहे हो बी टू बी ट्रांजैक्शन, वो बी टू बी ट्रांजैक्शन एक महीने में पचास लाख से ज्यादा की नहीं होंगी। हे भगवान, ये क्या दिया आपने, क्या कर रहे हो तुम, बिना बात का क्यों लोड दे रहे हो हमें एक क्यूआरएमपी के चक्कर में? हमें नहीं चाहिए क्यूआरएमपी। अरे हर महीने अपना हिसाब बनाएंगे, हर महीने रिटर्न देंगे, सरकार भी यही चाहती है। वो तो आप जिद कर रहे थे कि, कि क्वार्टर रिटर्न, क्वार्टर रिटर्न लेके आओ, वो लेके आओ, वो लेके आओ, वो भरेंगे, वो, वो करेंगे, वो करेंगे। करा हर महीने में आपका ये पचास लाख से ऊपर के बिल नहीं जा सकते, पचास लाख से बी टू बी के इनवॉइस हर महीने नहीं जा सकते। क्यों? क्योंकि इनका जो थॉट है वो कहीं ना कहीं पांच करोड़ को ध्यान में रखा हुआ है कि करंट ईयर में तब तक एलिजिबल होते जब तक पांच करोड़ को क्रॉस ना कर जाए। तो लगाया कि भाई हद से हद मंथली भी लिमिट दोगे तो बारह महीने बारह पंजे साठ, छह करोड़ पहुंच जाता है। तो फिर भी एक लिमिट डाल दी कि बी टू बी इनवॉइस जो है आपके वो पचास लाख से ऊपर के नहीं होने चाहिए, तभी आपको आईएफएफ सुविधा मिलेगी। मतलब आपके ज्यादा हैं तो आप नहीं दे पाएंगे, आप नहीं दे पाएंगे तो कस्टमर क्रेडिट नहीं ले पाएगा, कस्टमर क्रेडिट नहीं ले पाएगा वो आपको छोड़ के भागेगा। इससे पहले कि वो आपको छोड़ के भागे, आप इस स्कीम को छोड़ के भाग जाओ। तो अगर आपकी इनवॉइसिंग पचास लाख से ऊपर की जाती है बी टू बी, तो don't come into this scheme, आप मत आइएगा इसके अंदर, आप सीधा अपना प्रॉपर तरीके से जीएसटीआर वन फाइल कीजिएगा। आईएफएफ क्या है, ऐसे मानो जैसे कच्चा कच्चा एक provisional GSTR one. IIF is nothing but just ऐसे मान के चलना जैसे कि एक प्रोविजनल जीएसटीआर वन आप उसमें फाइल कर रहे हैं, ठीक है जी। It is restricted by keeping in mind the limit of five crore rupees को यहां पे रखा गया है। अब इतने सारे झगड़ों के बाद अभी सुनो ब्याज का सुन लो अभी तो, अब सुनते हैं इंटरेस्ट कैलकुलेशन। नॉर्मल केस में आप क्या देखते हैं, इंटरेस्ट का कितना सिंपल सा फंडा है भाई साहब कि जितना पैसा आपका ड्यू डेट तक आपने नहीं दिया है उस आउटस्टैंडिंग अमाउंट पर बिलेटेड पीरियड का ब्याज लगा दो। अब यहां सुन लो, यहां क्या सीन बनेगा, यहां क्या सीन बनेगा, इंटरेस्ट की कैलकुलेशन कैसे करी जाएगी, क्योंकि रिटर्न जा रही है आपकी यहां पर क्वार्टरली और पेमेंट हो रहा मंथली। सुनो जरा, वो कह रहे भाई साहब एग्जाम्पल लिया मैंने यहां पर, बड़ा शानदार वाला एग्जाम्पल, ध्यान रखना। आ, ये है अपना महीना अप्रैल, मई और जून करके है। टैक्स टू बी पेड, जो मुझे टैक्स पे करना है ऑब्वियस सी बात है 25 ऑफ नेक्स्ट मंथ तक मुझे करके चलना होगा। ठीक है जी सर जी, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक तो नहीं है, शाबाश। अच्छा जी, हम्म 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 हम्म, ठीक है सर, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, 25 ऑफ नेक्स्ट मंथ पे करना है। तो मान लेते हैं मुझे यहां पर वही 35% के हिसाब से पे कर रहा था मैं, तो मैंने मान लिया कि जो मेरा लास्ट क्वार्टर था उसमें जो मैंने कैश में पेमेंट किया था वो 100 का था, तो उसी के चलते हुए 35 मेरा यहां बना, 35 मेरा यहां बना, और बैलेंस मुझे यहां पे करना पड़ेगा, बैलेंस मुझे यहां पे करना पड़ेगा क्योंकि मैंने माना कि टोटल मेरा जो बनता है वो 102 बना करंट का, तो बैलेंस मेरा ये निकलेगा, 32 मुझे यहां भरने पड़ेंगे। टैक्स एक्चुअली पेड, मैंने वैसे वैसे करके पे कर दिया, जितना जितना बना वैसे वैसे मैंने पे कर दिया। 35 मैंने यहां पे कर दिया, 35 मैंने यहां पे कर दिया, 32 मैंने यहां पे कर दिया, जैसे बताया वैसे पे कर दिया। अब बताओ ब्याज इस केस में आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? सर नहीं आना चाहिए। जो सरकार ने बोला जैसे बोला वहां पर आपने किया तो आपके ऊपर ब्याज नहीं आना चाहिए। लेकिन देखो क्या कह रहे हैं, कह रहे सुनो, पहले महीने में 35 बना 35 पे किया, पहले महीने में कोई ब्याज नहीं लगाया जाएगा। 35 बना 35 पे किया, बात खत्म, पर्ची फाड़ो, दैट्स इट। लेकिन फाइनली जब असेस्ड हुआ तो यहां 40 निकला। जब फाइनली असेस्ड हुआ 102 था ना फाइनली, लेकिन ब्रेकअप क्या था? फाइनली का ब्रेकअप एक्चुअल में यह था कि 40 यहां बनता था, 25 यहां बनता था, 40 यहां बनता था, 25 यहां बनता था, 37 आपका यहां बनता था। समझ लेना बात को, मुझे भी दो बार में समझ में आई। 40 यहां बनता था, 25 यहां बनता था, 37 वहां बनता था। एक्चुअली फाइनली 102 का वास्तविक ब्रेकअप ये था, लेकिन ये पता कब चला होगा? At the end of the quarter. यार ये था, मैंने हिसाब जो बनाया वो ये था। आपने प्रीफिक्स पर जितना जितना बोला गया वैसे वैसे करते आप चले गए, वैसे वैसे करते आप चले गए। तो पहले महीने में बताइए मेरी कोई गलती है क्या, मैंने कुछ गलत कर दिया क्या? नहीं, मैंने कोई गलत नहीं किया जी। 35 बनते थे, 35 पे की। तो कह रहा है कि शुरू के मंथ में पहले महीने में ये कंपेयर कराएंगे कि जितना बोला था उतना पे कर दिया है तो कोई ब्याज नहीं लगेगा, सिर्फ उसकी तुलना है। एक्चुअल में फाइनली आपका क्या बना था उससे हमारी तुलना नहीं होगी। ठीक, अगले महीने में आ जाओ। अगले महीने में जितना बोला था उतना पे कर दिया मैंने, जितना बोला था उतना मैंने पे कर दिया, ठीक है, उतना मैंने पे कर दिया साहब। अब वो कह रहे हैं क्या गणित लगाया देखना, बोला देख 35 तेरा यहां था, है ना, जो 35 यहां पे किया, 35 यहां पे किया, तूने एक्चुअल में 70 पे किया ना, कह रहे हाँ, पर इन पहले दो महीनों का बनता कितना था? पहले दो महीनों का बनता था तेरा पैंसठ, तो तुझे इंटरेस्ट की जरूरत नहीं है, इंटरेस्ट भरने की आवश्यकता नहीं है। मतलब देखो, इन्होंने फाइनली असेस्ड के साथ तुलना पहले महीने में नहीं कराई, पहले महीने में रियायत दे दी कि चल तेरा भले ही ज्यादा हो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। पहले महीने में तुलना जो हुई है सिर्फ ये कि कितना फिक्स मैंने बोला था और कितना तूने उतना पे कर दिया, कोई इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन अगले महीने में जब आए तो इनके मन में लालच आने लगा कि यार तुझे 70 तूने पे किया है, लेकिन पहले दो महीने का 40 और ये इतना बेनिफिट दे दिया आपको यहां पर कि कॉम्पनसेट करने वाला बेनिफिट दे दिया। ऐसे मानो जैसे कि आपके ये दोनों ग्रुप, मतलब आपने दोनों ग्रुप इकट्ठे दिए हैं, इसको ऐसे ट्रीट कीजिए कि अगर बच्चा एक ग्रुप में फेल होता है दूसरे ग्रुप में नंबर ठीक ठाक आ जाते हैं तो कॉम्पनसेट होकर बच्चा पास हो जाता है। तो यहां सिंगल सिंगल ग्रुप का एग्जाम है ही नहीं। इन्होंने इसे ऐसे देखा है, ऐसे करके देखा है कि मैं इसे ये देखूंगा कि आपने पहले दो महीने में पैंसठ दिया, मैं ये नहीं देख रहा कि तूने पहले तेरे पहले दो महीने की फाइनली एसेस लायबिलिटी तेरी इतनी है। समझिए मेरी बात को, प्लीज समझने का प्रयास करना। वो ये नहीं कह रहा है क्योंकि भाई पहले जितने महीना जितना तुझे बोला गया तूने पे किया, जितना बोला तूने पे किया, तेरी कोई गलती नहीं यहां तक। लेकिन मैं ये भी देखूंगा कि पहले दो महीनों में, इनकी ग्रुपिंग करके बात करें, पहले दो महीनों में, पहले दो महीनों में, पहले दो महीनों में, लास्ट में तो पता लगेगा ना, एक्चुअल का पता लग गया, पहले दो महीनों में इतना बनता था लेकिन तूने पे कर दिया सत्तर, तो जा हम तुझसे कोई ब्याज नहीं ले रहे हैं। इंटरेस्ट पहले महीने में तो बात ही नहीं कर रहा इंटरेस्ट की, कह रहा जितना बोला था उतना दे दिया, बात खत्म। अब जब इकट्ठे दो महीने के अंदर सर अगर ऐसा हो, मान लीजिए यहां पर आकर लाइक अगर सीन उल्टा हो जाए तो, अगर सीन यहां पर सर उल्टा हो गया तो कि भाई मैं इन दोनों की लायबिलिटी को देख रहा हूं यहां पे आके कि देख फाइनली फाइनली चाहे अनुमान तेरा रहा हो या हमारा रहा हो, कुल मिलाकर देख भाई पहले दो महीने की फाइनल लायबिलिटी 75 थी, पहले दो महीने की लायबिलिटी 75 थी, लेकिन तूने पे किया था 70, तो बेटा तूने पांच कम पे किया। असल से झल्ला गया कि भाई साहब मेरी क्या गलती है फिर, अरे जितना तुमने बोला मैंने पे कर दिया, ब्याज मत मांगो मुझसे। अब मुझसे तुम कह रहे हो कि तुम्हें तेरी फाइनल लायबिलिटी पचहत्तर रुपए निकल रही है, तो तू पांच पे ब्याज लेके आ, तूने पे इतना किया। अरे साहब जितना तुमने बोला मैंने पे किया। अब उस समय तुम्हें भी नहीं पता था कि मेरी फाइनल लायबिलिटी क्या है। At the end, at the end पता लगा कि मेरी फाइनल लायबिलिटी क्या है, कि मेरे पहले दो महीने की लायबिलिटी क्या है। अब तुम मुझसे चीटिंग कर रहे हो कि नहीं तूने पे तो सत्तर ही किया था, बंदी तो पचहत्तर थी। और सब अब और सब देखो, और देखो मैं, मैंने, मैंने एक्चुअल में पेमेंट कर दिया। यहां इस महीने की सत्ताईस बनती थी ना इंडिविजुअली, लेकिन मैंने यहां बत्तीस का पेमेंट किया है, जो यहां कम रह गया तो मैंने पे कर दिया। आप क्वार्टर लेवल पे देखो ना, आपको पूरे क्वार्टर में एक सौ दो चाहिए थे, एक सौ दो ही पे किए हैं, तो बताइए ब्याज लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए?
सरकार यहाँ चीटिंग करने का प्रयास कर रही थी, पर टैक्स पेयर खेल गया। क्या तुम क्वार्टरली हिसाब किया तुमने मुझसे, क्वार्टरली हिसाब किया, कुछ पैसा ऑन अकाउंट लिया, जितना बोला उतना दिया, हिसाब पूरा किया टाइम पर, करे हाँ किया तो ठीक है, ब्याज किस बात का, जितना मांगा उतना दिया और at the end of the quarter tally कर लो, जितना चाहिए था जितना बनता था उतना दिया, तो फिर ब्याज किस चीज का। कर ठीक है, आगे आ जा। एक और सिचुएशन है, <clears throat> अगर मान लीजिए, <clears throat> अगर मान लीजिए अगर तीसरे महीने में, अगर तीसरे महीने में मैं यहां पर सत्ताईस रुपए ही पे करूं, तीसरे महीने में यहां पर मैं सत्ताईस ही पे करता, भैया इतने, इतने ही ये सत्ताईस पे करूं तो क्या होगा? क्योंकि मैंने एक्चुअल में पे किया है बत्तीस, मैंने एक्चुअल में पे किया बत्तीस बनते थे, बत्तीस बनते थे और बत्तीस मेरे बने, बत्तीस बनते थे और बत्तीस मैंने पे किए। अच्छा अच्छा गुरुजी, मोटी बात यह भी देख सकते हो, जितना बना जितना बना जितना बना जितना बना वो दे दिया, कोई ब्याज नहीं, जितना बना उतना दे दिया, कोई ब्याज नहीं। लेकिन अगर मैं आखिरी महीने में पांच कम दूं, मतलब घुमा फिरा के लिखा है बात को कि देख तेरा दो महीने का <laughs> यहां से देखा जाए तो ये पिचहत्तर तेरा बना, <clears throat> तेरा दो महीने का देखा जाए तो तेरा यहां पर आकर ये पिचहत्तर बनता है, लेकिन तूने यहां पांच रुपए कम पे किया ना, कह रहे यहां पांच रुपए कम पे किया, लेकिन अगर तू पांच रुपए यहां पर तूने ये पे कर दिया है, ये वाला पांच रुपया भी पे कर दिया, क्योंकि यहां का सत्ताईस बनता है तो तूने यहां पर पे कर दिया, तो क्वार्टर लेवल पर तू ओके है, कोई ब्याज नहीं लगेगा। लेकिन अगर तू यहां सत्ताईस ही पे करेगा, लेकिन अगर तू यहां सत्ताईस ही पे करेगा, <clears throat> सत्ताईस ही पे करेगा, तो वैसे वाले मामले में क्वार्टर लेवल पर, क्वार्टरली लेवल पर तेरी मैचिंग नहीं हो पाएगी, क्वार्टरली लेवल पर तेरी मैचिंग नहीं हो पाएगी, क्वार्टरली लेवल पर मैचिंग नहीं हो पाएगी। पांच रुपए का शॉर्ट पेमेंट दिखेगा तो उस पांच रुपए के ऊपर तो ब्याज दे देगा, पांच रुपए के ऊपर ब्याज तो दे देगा, और पांच रुपए के ऊपर जो ब्याज देगा तो पांच रुपए के ऊपर जो ब्याज देगा तो वो कहां से देगा? पांच रुपए के ऊपर जो ब्याज देगा तो वो कहां से देगा? मतलब इसकी जो ड्यू डेट थी यहां से, उसके बाद से, या फिर इसके बाद से। जो दूसरा महीना था मार्च अप्रैल मई के बाद, मई की जो ड्यू डेट थी उसके बाद से, या जो जुलाई की ड्यू डेट थी उसके बाद से, कहां से देगा तुम, कहां से देगा बताइए ना। आइए मैं आपको दिखाता हूं ये जो लीगल कंटेंट है किस प्रकार से इन्होंने उलझाकर लिखा हुआ है। एक बार इंटरेस्ट वाला पॉइंट पढ़कर देखते हैं। ये रहा जी, सुनो जरा। <clears throat> क्या tax liability mentioned in prefilled form GST PMT zero six is paid by twenty fifth of the month following. वो उसमें जो आपकी 35 बनती थी 35 दे दी, कोई इंटरेस्ट नहीं है। Tax liability mentioned in prefilled form GST zero six is not paid by twenty fifth, तो फिर ब्याज लगना शुरू हो जाएगा वहीं से, जो आपका <clears throat> 26 तारीख से of the following month till the date of payment, वहां से लगना शुरू हो जाएगा। आगे है final tax liability for the month first two month is less than और equal to the amount paid through, इतना इतना कोई नहीं आएगा, क्योंकि जैसे मान लीजिए जो बनती थी वो मेरी यहां पर बनी थी कितनी आकर सिक्सटी फाइव बनी थी, लेकिन मैं ऑलरेडी यहां पर सत्तर की बात कर चुका था, मैं सत्तर की बात कर चुका था, दे चुका था, वहां पर भी कोई इंटरेस्ट नहीं आएगा। <clears throat> उसके बाद में फिर कहते हैं कि भाई the tax final tax liability for the first two months is higher than the tax amount paid through this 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 and such excess liability has been paid within quarterly three B due date, तो भी नहीं लगेगा। मतलब क्या बोला इन्होंने, इन्होंने बोला कि पहले दो महीने का ये था टोटल फाइनल आपका, ये 75 था, लेकिन आपने इतना ही पे किया, लेकिन ये पांच रुपए आपने यहां पर पे कर दिए हैं, विद इन द क्वार्टर पे कर दिए हैं, तो भी ब्याज नहीं लगेगा क्योंकि आपका क्वार्टर लेवल पर सेट ऑफ पूरा का पूरा हो गया है। अच्छा जी, उसके बाद आगे क्या बोलते हैं यहां पर आकर, कह रहा final tax liability of the first two month is higher than the tax amount, वही वर्डिंग से, paid filled this and such excess liability has not been paid within the quarter, तो फिर इसमें ब्याज लगना शुरू होगा 18% of the tax liability from GSTR so and so due date till the date of payment. तो जो भी जीएसटीआर थ्री बी की ड्यू डेट थी उसके बाद से लगना शुरू हो जाएगा। मैं कहता हूं साहब आपने बिना बात के इन वर्डिंग्स को उलझा के रखा हुआ है। अगर मैं कहूं कि सिंपल वर्डिंग्स में बातों कहा जा सकता है कि आप सारा नाटक जितना भी है ये सब खत्म कर दो, ये सारा का सारा खत्म कर दीजिए, इसकी हमें कोई जरूरत नहीं है। आप इसे भी खत्म कर दो, आप इसे भी खत्म कर दो। और मैं ये कह रहा हूं कि आप मुझे ये ब्रेकअप भी मत दो, मत दो मुझे ये ब्रेकअप की फाइनली हर महीने कितना असेस हुआ, मुझे जरूरत नहीं है इस ब्रेकअप की। मैं बिल्कुल निचोड़ निकाल रहा हूं बाबू बात का, खामो खामे मुझे परेशान मत करो ब्याज लगाने के लिए। फंडा सिर्फ इतना सा रहेगा, मैं आपको फाइनली बता रहा हूं, फंडा सिर्फ इतना सा रहेगा यहां पे निकल के ना आप किसी से कोई कंपैरिजन करो ही मत, जितना मांगा उतना दिया तो कोई ब्याज नहीं लगेगा, सिंपल। जितना मांगा, जब जितना मांगा, जय बे जब जितना मांगा उतना दिया, कोई इंटरेस्ट नहीं। ये बात ऐसे लिखी जा सकती थी लॉ मेकर, लेकिन घुमा फिराना इसका काम है। और जब जितना कम दिया, जब जितना कम दिया, मांगने से कंपेयर कर रहा हूं, मांगने से कंपेयर कर रहा हूं, जब जितना कम दिया तब उतने पैसे पर तब के बाद से ब्याज लगेगा। जब जितना मांगा, जब जितना मांगा, जब जितना मांगा मालिक। लैंग्वेज भी पढ़ानी जरूरी थी और फाइनली क्रक्स भी देना बहुत जरूरी था। 35 मांगा 35 दिया, कोई ब्याज नहीं। 35 मांगा 35 दिया, कोई ब्याज नहीं। 32 मांगा 32 दिया, कोई ब्याज नहीं, कोई किसी प्रकार का ब्याज नहीं आएगा। लेकिन अगर ऐसा होता कि यहां पर, यहां पर मैं 27 दूं, अगर 27 दूं तो, अगर मैं 27 यहां दूं तो 5 रुपए पर इंटरेस्ट आ जाएगा। कहां से आएगा? विद इफेक्ट फ्रॉम, कब से? अप्रैल मई जून जुलाई ना, पच्चीस, सॉरी, चौबीस, मान लो दिल्ली का मामला है ये, 24 जुलाई को रिटर्न जानी है, विद इफेक्ट फ्रॉम, सॉरी, हाँ, तो 25 तारीख से, ट्वेंटी फिफ्थ से यहां पर ब्याज लगना शुरू हो जाएगा मालिक। 25 तारीख से यहां पर ब्याज लगना शुरू हो जाएगा। जब जितना मांगा उतना दिया तो कोई इस पर ब्याज नहीं लगाया जाएगा। I hope बात समझ में आ गई होगी मालिक। Are you getting my point? लेकिन उन्होंने घुमा फिरा के लिखा है, उसकी हमें कोई जरूरत नहीं है, राइट? Yes sir. अब मुझे बताइए, क्या आप इस QRMP स्कीम को <laughs> लेंगे या हर महीने पर्ची फाड़ेंगे? पर्ची फाड़ने का मतलब समझ गए, पेमेंट करो और निकलो, दैट्स इट। तो ये था अपना पूरा QRMP का डिस्कशन। मैं एक बार इसको एक समराइज कर दूं आप लोगों के लिए, एंड उसके बाद फिर इसका टेक्स्ट भी हम पढ़कर देखेंगे मालिक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है साहब, <clears throat> आइए मालिक यहां से देखते हैं QRMP। सबसे पहली बात, what is QRMP? Quarterly return है और मंथली यहां पर पेमेंट्स हैं। अच्छा एक, एक मिनट, अभी उससे रिटर्न से पहले उसको तो आ जाओ। अभी पोर्टल पर तो देखिए, पोर्टल पे क्या होता है। पोर्टल पर मुझे कंपनी चेंज करनी पड़ेगी। आ, पोर्टल पे कंपनी चेंज करनी पड़ेगी, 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 क्योंकि आभास एजुटेक में ये नहीं होगा। टर्नओवर, दूसरी जो कंपनी है आरएनवी, इसमें मेरा टर्नओवर 5 करोड़ से कम है, तो यहाँ पर बात बनेगी मालिक। ठीक है, मैं इसमें जरा लॉगिन करता हूँ इसका। यस, मैंने लॉगिन कर दिया। तो यहाँ लॉगिन हो चुका है और देखो मालिक अब ये क्या बोलता है।
यहां ये कहता है साहब आप सर्विसेज में आइएगा। अब मुझे दो चीजों से ध्यान रखना है, एक सर्विस वाले, एक रिटर्न से और एक पेमेंट से। तो पहले रिटर्न में देखते हैं क्योंकि रिटर्न क्वार्टरली है और पेमेंट मंथली है। तो रिटर्न्स में चेक करते हैं। रिटर्न्स में return dashboard, track return status, ITC form है, टीडीएस टीसीएस है, opt in for quarterly return. यहां पर आइए जरा, ऑप्ट इन क्वार्टरली रिटर्न पे मैं आया और यहां पर आकर ये फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस दिखाया, मैंने सर्च पे डाल दिया। सर्च पे डालते ही मेरे सामने ये स्थिति मालिक नजर आ रही है। क्या बोलता सुनो, क्वार्टर है April to June, selected frequency monthly है और सिलेक्शन अवेलेबल फ्रॉम, मुझे बताइए अप्रैल टू जून के लिए अगर मुझे क्वार्टरली रिटर्न फाइल करनी होती तो मेरे पास सिलेक्शन पीरियड कौन सा था? सर अप्रैल टू जून के लिए तो अप्रैल का पूरा महीना और दो महीने पहले मेरे पास अवेलेबल थे, फरवरी मार्च अप्रैल, फरवरी मार्च अप्रैल ये थे। एक फरवरी से लेकर तीस मार्च तक का ये पीरियड था इसमें क्वार्टरली सेलेक्ट करने के लिए। ठीक, दूसरा <clears throat> जुलाई से सितंबर, ये जो मेरा क्वार्टर है मेरे पास कितना क्राइटेरिया है? तो जुलाई का पूरा महीना इकतीस जुलाई और दो क्वार्टर पहले मई जून जुलाई, तो एक मई से लेकर इकतीस जुलाई, एक मई से इकतीस जुलाई तक। क्या अभी मैं थर्ड क्वार्टर, अभी चल रहा है जून का महीना, तो मैं यहां पर फॉल कर रहा हूं, तो मैं इस क्वार्टर के लिए जुलाई टू सितंबर क्वार्टर के लिए आज सिलेक्शन कर सकता हूं। मुझे अगर अगले क्वार्टर के लिए सिलेक्शन करना होगा क्वार्टर थ्री के लिए, तो आज नहीं कर सकता मैं सिलेक्शन, उसके लिए डेट आएगी मेरे पास एक अगस्त से वो डेट आएगी। तो ये पूरी इन्होंने चार्ट शीट दे रखी है यहाँ पे कि आप कौन से क्वार्टर के लिए कब किस रेंज में कर सकते हो। तो अभी जून चल रहा है तो मैं इस क्वार्टर के लिए अभी सिलेक्शन कर सकता हूं, ना इससे पिछले के लिए ना इसके लिए। Is it okay? Yes sir. <clears throat> यहां पर बाय डिफॉल्ट मैंने कहा था क्या सेलेक्टेड है, मंथली, इसे बोलते हैं डिफॉल्ट सेटिंग। अगर मैं कुछ भी ना करूं तो ये अपना मंथली का जुगाड़ लगाकर बैठा हुआ है, कह रहा जीएसटीआर वन वो भी मंथली है और आपका ये भी मंथली है। हम जानते हैं कि जो जीएसटीआर वन है ये कौन से महीने के लिए है, जुलाई से अगस्त। तो जुलाई के बाद में आता है आपका भाई सितंबर, सितंबर अक्टूबर नवंबर। तो सितंबर अक्टूबर नवंबर में इनके जीएसटीआर वन जाने हैं। तो देखिए अगले महीने की ग्यारह तारीख लिखी हुई है, लॉ में दस बोलता है ना मालिक जीएसटीआर वन के लिए, लेकिन प्रैक्टिकली पोर्टल पर ग्यारह है, आप चेक कर सकते हैं। हालांकि ऐसा नहीं कि गलत है, गवर्नमेंट को पावर एक्सटेंड करने की तो उन्होंने एक्सटेंड कर रखी है, एक दिन बढ़ा रखा है।
थ्री बी के लिए आप यही पढ़ते हो ना, अगले महीने की 20 तारीख होती है। ये तो मंथली चल रहा है ना भाई साहब, ये तो क्यूआरएमपी नहीं है ना, मंथली है ना, नॉर्मल है ना अपना। तो ये कह रहा है कि अगले महीने की 24 तारीख, तो ये जो आपका है जुलाई टू सितंबर, ये जो क्वार्टर है, तो इसके लिए आपकी ये, ये ड्यू डेट पड़ेंगी और बाकी अभी क्वार्टर आने बाकी है, तो जब उसका सिलेक्शन क्राइटेरिया मेरे पास में आएगा तो मैं यहां पर अपना बता दूंगा। क्या मैं यहां पर चेंज कर सकता हूं? देखिए अभी सेव का जो बटन है वो डीएक्टिवेट आपका यहां पर पड़ा हुआ है मालिक, ठीक है। तो आ, मैं यहां पर आकर क्या करता हूं कि मैं इसे क्वार्टरली क्वार्टरली पे जैसे मैं क्लिक करता हूं ना, यहां पर आकर मालिक क्वार्टरली पे जैसे मैं क्लिक करूंगा तो ये सेव का बटन मेरा एक्टिवेट हो गया और देखिए मेरी डेट भी आगे मालिक ये चेंज हो गई है, डेट भी आगे चेंज हो गई है। कैसे कैसे करके अभी आ गया GSTR one oblique I F F. I I F कुछ और नहीं, जीएसटीआर वन का ही अंग है, उसी की एक टेबल होती है, वो टेबल भी दिखाऊंगा आपको मैं आईआईएफ वाली। उसके अंदर कह रहे हैं कि भाई देखो यहां थ्री बी तो आपको इन महीनों में नहीं भरना, पहले दो महीने में थ्री बी नहीं जाना, थ्री बी तो आपका वही जाएगा क्वार्टर एंडिंग पर, उसकी ड्यू डेट पड़ेगी भाई ये क्वार्टर जो चल रहा है आपका जुलाई सितंबर, सितंबर अक्टूबर, जुलाई सितंबर के बाद अक्टूबर, तो ये आएगा आपका 24 अक्टूबर। ये यूपी की आ, कंपनी है, यूपी हाँ यूपी की, हाँ यूपी की है, गाजियाबाद यूपी की ये कंपनी है और रजिस्ट्रेशन यूपी में है, तो 24 तारीख इसकी यहां पर आ रही है। ऐसे करके यहां पर थ्री बी की कोई तारीख नहीं है। दूसरा ये जो आपका आईएफएफ है, <clears throat> ये जो आपका आईएफएफ है ये ऑप्शनल होता है, जरूरी थोड़ी ना है, मेरा रजिस्टर्ड कस्टमर है लेकिन वो कह रहा नहीं चाहिए भाई कोई कोई दिक्कत नहीं क्रेडिट की, तो, तो मेरी मर्जी है ना कि मैं मैं पहले दो महीने की डिटेल्स डालूं या ना डालूं। हालांकि मुझे डालनी चाहिए so that my buyer can take the credit, पर गवर्नमेंट करे कोई जरूरत थोड़ी ना है, क्योंकि गवर्नमेंट कोई चीज मैंडेट तब करती है जब गवर्नमेंट का फायदा होता है। गवर्नमेंट इसे मैंडेट क्यों करे? क्योंकि गवर्नमेंट इसे मैंडेट करती है सामने वाले को क्रेडिट मिल जाएगा, तुरंत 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 क्रेडिट मिलेगा तो उसका कैश आउटफ्लो घटेगा। तो सरकार मैंडेट नहीं करे, ऑप्शन तेरी मर्जी है, तू दे मत दे तेरी मर्जी है। अगर मैं नहीं देता तो कस्टमर को नुकसान होगा, कस्टमर मुझे छोड़ के भागेगा या फिर वो खुद नुकसान झेलेगा और गवर्नमेंट का कैश फ्लो उसमें बढ़ जाएगा। तो गवर्नमेंट ने आईएफएफ ऑप्शनल रखा हुआ है, बस सोल्यूशन दे दिया कि भाई इसका क्या करें, तो तेरी मर्जी, तो देना चाहे दे दियो। लेकिन आईआईएफ की जो तारीख है वो तेरह दे रखी है। जीएसटीआर वन की होती है मालिक <clears throat> जो फॉर्मल भरा जाता है अगले महीने की थ्योरेटिकली दस है, प्रैक्टिकली ग्यारह है, लेकिन आईआईएफ की तारीख होती है तेरह तारीख, ठीक है जी। तो यहां पर आप तेरह आठ तेरह नौ तक दे सकते हो, लेकिन <clears throat> आपका जब ये जीएसटीआर वन फाइनली जब जाएगा ना आपका अगले मतलब तेरह अक्टूबर में जब जाएगा, तो जो डिटेल्स आप यहां ऑलरेडी दे चुके होगे वो डिटेल्स अब आपकी आगे वहां पर नहीं आएंगी। Is it okay? Yes sir, कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये तो रही बात आपकी स्कीम की चेंज करने की। सर अगली बार मैं क्या करूंगा, अगली बार जो भी आपका है स्टेटस यहां पर आ रहा होगा आप उसे चेंज कर सकते हैं, बस इतना ही तो करना है। डिच क्यों डिच क्यों डिच क्यों डिच क्यों, यही तो करना और करना है क्या। देखो मंथली करूंगा तो डेट्स अलग चेंज हो गई, GSTR one three B IFF हट गया, क्वार्टरली करते ही वो डेट आगे चेंज हो जाएंगी और यहां पर मुझे बस सेव करना होगा। तो ऐसे ही बस ऑप्ट इन ऑप्ट आउट हम यहां पे कर सकते हैं एक सेकंड के अंदर। Is it okay? अच्छा जी, अब मुझे बताइए, आप फाइनली बताइए भाई साहब, अभी तो उस पर चलते हैं, पेमेंट्स के ऊपर चलते हैं, आइए।
ये सर्विसेज में रिटर्न्स, रिटर्न के बाद हम जाते हैं रिटर्न्स में चलते हैं। अभी रिटर्न्स के अंदर रिटर्न डैशबोर्ड में आए हम, और रिटर्न डैशबोर्ड के अंदर आकर मैंने भाई साहब यहां पर आया, यहां पर आकर ये आया हमारा जीएसटीआर वन, यहीं पर आपका आईएफएफ और लिखा हुआ आ जाएगा जब मैं क्वार्टरली को सिलेक्ट कर लूंगा तब, ठीक है। आईएफएफ ऑब्लिक आईआईएफ यहीं पर लिखा आएगा, इसी टेबल के अंदर आपका आएगा। तो यह है आपका यहां पर details of outward supply of goods और सर्विसेज। तो हमने इसको यहां पर क्लिक कर दिया कि ठीक है भैया आप दीजिए। तो जब मैं जीएसटीआर वन पे क्लिक करता हूं वहीं पर आईआईएफ लिखा हुआ आता है। तो इसमें अलग अलग ये बॉक्स या टेबल्स बनी हुई हैं। तो पहले वाले के अंदर देखिए बी टू बी की बात कर रहे हैं कि ये जो बी टू बी वाले हैं यहां पर आप क्या डालना चाहते हैं। तो मैं जैसे इस पर क्लिक करता हूं मालिक, तो यहां पर मुझे डालनी होंगी और इसमें ऐड डिटेल्स में कर दूंगा और यहां पर सामने वाला जो रेसिपिएंट है उसका मैं रजिस्ट्रेशन नंबर दूंगा साहब। अब मैं चलो यहां पे एक रजिस्ट्रेशन नंबर पकड़ता हूं आपके लिए, <clears throat> मैं डालता हूं, एक सेकंड जरा जी साहब। तो यहां पर मैं नंबर डाल रहा हूं, रजिस्ट्रेशन नंबर, ये एक डिजिट रह गया इसमें और ये रह गया अभी सी रह गया है, जीएसटी ऑफ रेसिपिएंट। आप देखेंगे जो आगे वाले बॉक्स हैं, जो रेसिपिएंट का नेम एटसेट्रा है, वो ऑटो पॉपअप यहां पर हो जाएगा, ऑटो फिल हो जाएगा, नंबर पूरा होते ही। जेड के बाद एक सी और आता है, सीमेंट डाल दिया, ओके कर दिया यहां पर आकर। तो ये आ गया जी बीबी वर्चुअल्स, ये भंवर सर का है रजिस्ट्रेशन नंबर। और उसके बाद में ये महाराष्ट्र इसका ऑटोमेटिकली इसने अपना कोड पकड़ लिया, 27 से शुरुआत हो रही है। तो यहाँ तमाम प्रकार के स्टेट्स हैं अपने, तो ये ऑटोमेटिकली इसको स्टेट को पकड़ लेगा, प्लेस ऑफ सप्लाई महाराष्ट्र आ जाएगा। और ये नीचे एक टेबल खुल जाती है, तो जितने भी मेरे इनवॉइस मुझे अपने बी टू बी वाली पार्टी वाले थे तो मुझे यहाँ पर इस पर डाल देने होंगे, तो मैं यहाँ पर डालकर उसको सेव कर दूंगा। इसी प्रकार से अगर और भी पार्टीज के मेरे इनवॉइस हैं तो बैक में जाऊंगा, ऐड डिटेल्स करूंगा और ऐसे ऐसे करके रजिस्ट्रेशन नंबर वाइज डाल डाल के मैं उसको फिलअप कर दूंगा और डेटा को सेव कर दूंगा, ठीक है। तो ऐसे करके हमारा ये आईआईएफ पर चीजें फर्निश अपनी यहां पर कर दी जाएंगे। सबमिट भी करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ उसमें डाल के सेव कर दीजिए बस, वो फिर आप लौट नहीं सकते, वो काम हो गया मान के चलिए आप मालिक, ठीक है जी। तो वो डॉट डेटा पोर्टल पर जाकर सेव हो जाता है, जिसके आधार पर सामने वाली पार्टी को क्रेडिट अवेलेबल करवा दिया जाएगा। तो ये कहानी है आपके आईएफएफ की। अब मैं चलता हूं आपको पेमेंट की तरफ लिए चलता हूं मालिक। जब पेमेंट्स में हम आते हैं तो मैं पेमेंट करने के लिए अच्छे से जानते हैं हमें चालान यहां पर क्रिएट करना होता है। तो मैं आऊंगा क्रिएट चालान के ऊपर। चालान क्रिएट करने पर आएंगे तो सबसे पहले हमसे पूछ रहे हैं भाई साहब ये बताइए आप चालान क्रिएट क्यों कर रहे हैं। जब से क्यूआरएमपीएस आया है आपको ये दो बटन यहां पर दे दिए गए हैं, पहले नहीं होता था बटन। कह रहा monthly payment for quarterly return, quarterly return वाले वो क्यूआरएमपी स्कीम के अंदर है क्या? मैंने कहा हाँ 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 उसी में ही हूं मैं। तो जैसे ही मैं इसे सेलेक्ट करूंगा मेरे सामने डेटा आ जाएगा। कह रहा फाइनेंशियल ईयर कौन सा, मैंने कहा इक्कीस बाईस, और कह रहा इक्कीस बाईस में कौन से महीने के लिए भर रहे हो।
अप्रैल या मई, कौन से महीने का भर रहे हो तुम, तो जो भी अपना महीना है उसे मैं यहां पर सेलेक्ट कर लूंगा। ठीक है मालिक, मान लो जैसे मैंने अप्रैल यहां पे सेलेक्ट कर लिया है, तो कह रहा पैंतीस परसेंट का चालान बनाकर दिखाइएगा, पैंतीस परसेंट का चालान यहां पर बना के दिखाइएगा। तो अब आपको चालान कैसे बनाना है, आपको दो बातें बताई थी मैंने यहां पर आकर, भाई बताई थी मैंने आपको बातें कि सर जी एक तो वो आ, क्या बोलते हैं लाइक कि मेरे पास पैंतीस परसेंट वाली स्कीम है, ठीक है, और दूसरी मेरे पास है लाइक अपनी सेल्फ असेसमेंट वाली, ठीक है ना, सेल्फ असेसमेंट वाली मेरी अपनी स्कीम है उसकी, और उसके अंदर हम बात कर सकते हैं कि आ, हम उस पे करेंगे। तो या फिर आप फिक्स पे ना करके अपने हिसाब से बना रहे हो, सीजनल हो कि भाई चालान ऑन सेल्फ असेसमेंट बेसिस जो भी है आप प्रोसीड्स कीजिए, वो डिटेल आपके सामने ऑटोमेटिकली यहां पर निकलकर मालिक आ जाएगी। Your filing preference is monthly for current period, hence you are not eligible so so and so, क्योंकि मैंने अपने रिटर्न फाइलिंग के अंदर वो मंथली सेलेक्ट कर रखा है, इसलिए भाई साहब हमसे ये कह रहे हैं कि आप 35% वाला चालान बनाने के लिए एलिजिबल नहीं हो। अगर हम वहां पर क्वार्टरली से सेव कर देते हैं, सेव करने के बाद यहां पर आते तो निश्चित तौर पर हमारे 35% का चालान अवेलेबल हो जाएगा। तो मुझे कुछ नहीं करना, मुझे बस क्लिक करना होता है, मेरे फिगर्स वगैरह सारा कुछ भर के वहां पर निकलकर आ जाएगा मालिक, वैसे करके बात करी जाएगी, ठीक है जी। लेकिन अगर मैं बोलता हूं कि नहीं भैया मैं क्यूआरएमपी स्कीम के अंदर नहीं हूं, मैं तो एनी अदर में जा रहा हूं, अगर मैं एनी अदर के अंदर जाऊंगा तो भाई साहब वो कह रहा कि ठीक है फिर आराम से आप प्रोसीड्स कीजिए और अपना ये आपका फॉर्म आ गया, इसमें डिटेल्स भरिए और अपना चालान क्रिएट कीजिए और जो भी e payment over the counter NEFT वगैरह जो भी है आप वहां पे पेमेंट कीजिए, बात खत्म, सिंपल सा। Is it okay? तो पेमेंट में और रिटर्न दोनों को लेकर पोर्टल पर चेंजेस यहां पर कर दिए गए हैं मालिक, ऐसे करके मैं अपनी बात आपके सामने रखना चाह रहा था। तो फिर से एक बार हम इसका पूरा एलएमएस एक रिकैप बनाकर आपको दिए देता हूं। ये रही आपकी पूरी स्कीम कि what is QRMP quarterly return, monthly payment है, एलिजिबल कौन है, जिसका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में पांच करोड़ तक सीमित था पोर्टल के मुताबिक, और अब वो इसे यहां पर लेना चाह रहे हैं तो ले सकते हैं, लेकिन ये तब तक इसमें रहेंगे जब तक उनका क्यूमुलेटिव टर्नओवर पांच करोड़ के पार नहीं निकल जाता। जिस क्वार्टर में पांच करोड़ के पार निकल जाएगा वो क्वार्टर उनका आखिरी क्वार्टर होगा क्यूआरएमपी के लिए, उसके बाद फिर मंथली में वो शिफ्ट कर दिए जाएंगे। डिफॉल्ट बाय डिफॉल्ट पोर्टल उनको मंथली में ही डालेगा। उसके बाद टर्नओवर इन प्रीसीडिंग ये हो गया अपना जी। उसके बाद में आपकी जो भी लास्ट ड्यू रिटर्न है वो आपकी फाइल्ड होनी चाहिए। उसके बाद आगे बोलते हैं कि आप ओईडीआर की सर्विस देने वाले व्यक्ति नहीं होने चाहिए। उसके बाद बोलते हैं कि ऑप्शन कब एक्सरसाइज करना है। पोर्टल से भी मैंने आपको ये मैच करा दिया है कि अप्रैल मई जून पहले क्वार्टर के लिए कर रहे हैं, तो जिस क्वार्टर के लिए कर रहे हैं उस क्वार्टर का महीना वो महीना और पिछले दो महीने वो ही क्यों, वो भी मैंने आपको लॉजिकली बता रखा है कि इसके पीछे क्या लॉजिक है, यही तीन महीने क्यों। तो अगर मैं 30 अप्रैल तक चुन लेता हूं तो क्वार्टर वन के लिए ऑप्शन चूज कर पाऊंगा, और अगर एक मई को चुनता हूं तो फिर चूज तो कर पाऊंगा लेकिन अगले क्वार्टर के लिए होगा, वो क्वार्टर टू के लिए मैं कर पाऊंगा।
How to opt for, कैसे ऑप्ट करना है, एलिजिबल पर्सन जो होगा वो ऑप्ट कर पाएगा, सर्विस में जाएगा, रिटर्न में जाएगा, ऑप्ट इन पे जाएगा, बात खत्म। डिफॉल्ट सेटिंग आपको इससे मिलेगी और हालांकि डिफॉल्ट कुछ भी मिले उससे मुझे फर्क नहीं, आप जाइए जाकर जो मर्जी करना चाहें आप उसमें कर सकते हैं वैसे करके। यहां पर तो बात आई पेमेंट की कि पेमेंट कैसे करना होगा। तो पहले दूसरे महीने में आपको पेमेंट की दिक्कत आएगी, तो उन्होंने कहा कि आप सेल्फ जो फिक्स्ड परसेंटेज हम बता रहे हैं कि पिछले अगर आप क्वार्टरली सी रहे थे तो पिछले क्वार्टर में आपने जो भी कैश लेजर से पेमेंट करी है, जो भी कैश लेजर से आपने पेमेंट कर रखी है ना, तो उसके मुताबिक आपको यहां पर देखना होगा साहब। और उसका 35% पहले महीने, 35% दूसरे महीने और तीसरे महीने के लिए तो आपके पास हिसाब पक्का बनकर आ ही जाएगा, वहां दिक्कत वाली बात आपको नहीं है। लेकिन अगर पिछले आपका मंथली टैक्स पीरियड चलता था तो पिछले महीने में जो आपने पैसा दिया है उसका 100%, उसका 100% और फिर आखिरी महीने में आपको पूरा हिसाब मिल ही जाएगा। या फिर सेल्फ असेसमेंट, आप हर महीने अपना हिसाब निकालिए करंट एक्चुअल बेसिस पर, कम है तो कम, ज्यादा से ज्यादा, उसके हिसाब से भी आप यहाँ पे टैक्स भर सकते हैं। पोर्टल पर इसके लिए सुविधा मौजूद थी साहेब। उसके बाद अगर आपके electronic cash ledger, e credit ledger के अंदर सफिशिएंट बैलेंस अवेलेबल है तो आपको ये सब यहां पर अलग से ये चालान क्रिएट करके आपको जमा कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। ओहो हो, एक सेकंड में कुछ दिखाना चाहता हूं आपका, एक मिनट का समय दो आप मुझे। जी साहब, मैं दिखाना चाह रहा था, जब हम यहां पे आते हैं चालान क्रिएट करने के लिए, monthly payment for quarterly return, और ये फाइनेंशियल ईयर में रखा 35% का चालान बनाने को मैं तैयार हूं, या यहां पर ये चालान बनाने को मैं तैयार हूं, तो कह रहा है कि सुन भाई, अगर हमारे पास बोलता है कि अगर तेरे पास ई कैश लेजर या इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के अंदर तेरे पास सफिशिएंट बैलेंस है तो आपको ये चालान भरने की जरूरत नहीं है। यही नीचे टैब दे रखा है व्यू लेजर बैलेंसेस, तो मेरे लेजर में कितना बैलेंस है अभी ये फैच करके इसको बता रहा है, ये रहा, जिससे कि मुझे वही पता लग जाए कि मुझे पेमेंट करनी है कि नहीं करनी है। इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के अंदर बैलेंस ओह जीरो पड़ा है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के अंदर मेरे पास बैलेंस टोटलिटी में 63,000 का यहां पर पड़ा हुआ है। तो अगर मेरी इस महीने की लायबिलिटी जो 35% के हिसाब से निकल कर आ रही है, अगर 63,000 या उससे कम है तो मुझे यहां पर कुछ भी जमा कराने की इस महीने के लिए आवश्यकता नहीं है, because I have sufficient credit balance to make payment thereof. I hope बात समझ में आ गई होगी। हालांकि मैं इस क्रेडिट को इस मोमेंट पर एडजस्ट नहीं कर सकता क्योंकि मैं रिटर्न फाइल नहीं कर रहा हूं, लेकिन अगर मान लीजिए मंथली रिटर्न फाइल करता तो मुझे अलग से कैश पेमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ती। एम आई राइट? बोलो ना प्लीज, क्यों ऐसा बोला गया है भाई? अगर मैं यहां पर मंथली पेमेंट करता और मेरी इस महीने की जो लायबिलिटी बनती उसके लिए मेरे पास ये था, बैलेंस था, तो मैं जो कैश में तो पे करना ही नहीं पड़ता ना, तो फिर मैं बिना बात के कैश में 35% की किश्त जमा क्यों करूं? मैं नहीं करूंगा। तो इसलिए कह दिया कि if you have sufficient balance in your e credit ledger तो आपको ये अभी चालान के थ्रू जमा कराने की जरूरत नहीं है। या फिर मान लीजिए मेरे क्रेडिट लेजर में नहीं था, मेरे कैश लेजर में बैलेंस था। कैश लेजर में बैलेंस मेरा अपना बैलेंस होता है, मेरा अपना बैलेंस होता है मालिक यहां पर आकर, तो भी मुझे ये जमा कराने की वैसे भी जरूरत नहीं थी, क्योंकि मैं अपने कैश लेजर में बैलेंस तब जमा कराता हूं जब वहां पर इनसफिशिएंट बैलेंस मेरा आ रहा होता है, वैसे करके बात करी जाती है, राइट। ठीक साहब, तो यहां पर ये मेरी बात होगी मालिक। एंड उसके बाद में फिर बोलते हैं साहब कि इन, ये वन मोर प्रॉब्लम कि पहले दो महीनों में जो आपका बायर होगा, जो कस्टमर है, रजिस्टर्ड है अगर वो, तो उसे दिक्कत आएगी क्रेडिट लेने में, तो आप आईएफएफ फैसिलिटी का इस्तेमाल कर सकते हो। कुछ नहीं, प्रोविजनल मान लो, प्रोविजनल जीएसटीआर वन है आपका और कुछ भी नहीं है वो, ठीक है। वहां पर बी टू बी वाली ट्रांजैक्शंस को आप उसमें डाल देंगे, जिससे कि आपका बायर क्रेडिट वहां पर ले पाएगा। और जब क्वार्टर एंड पर जीएसटीआर वन अपना फाइल कर रहे हैं ना, तो फिर वहां पर जो डिटेल्स आप ऑलरेडी दे चुके हैं पहले दो महीनों की, उन डिटेल्स को वहां पर देने की आवश्यकता नहीं होगी। और हर महीने आप पचास लाख से ऊपर की बात नहीं कर सकते हैं ऐसे करके। एंड uh, उसके बाद में बोलते हैं साहब कि इंटरेस्ट की कैलकुलेशन कैसे करेंगे। इन्होंने पता नहीं क्यों इतना घुमा फिरा के दे रखा है। सीधी बात यह कि जितना सरकार ने जब जब मांगा तब तब तुमने उतना जमा करा दिया। पैंतीस मांगा पैंतीस दिया, पैंतीस मांगा पैंतीस दिया, बत्तीस मांगा बत्तीस दिया, आपको एक धेले का इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेकिन आपने जहां पर भी कमी करी उसके बाद उसकी जो ड्यू डेट थी उसके अगले दिन से ही आपके ऊपर ब्याज लगना शुरू हो जाएगा, वो भी अट्ठारह परसेंट पर एनम से ब्याज की बात कर ली जाएगी। Is it okay? तो मालिक ये क्यूआरएमपी स्कीम थी और आईएएफ की बात कर रहे थे। मेरी तरफ से कॉन्सेप्ट पूरा हुआ है ये। आप जरूर जरूर मुझे बता रहे हैं कि ये समझ में आया या नहीं आया। मैंने अपना पूरा बेस्ट करके दिया है, इससे अच्छा शायद मैं नहीं कर सकता था, क्योंकि जो थ्योरी है उसको जोड़ा, जोड़ के एनालाइज किया, एग्जाम्पल सेट किए, पोर्टल से लिंक किया। I think अब आपके दिमाग के अंदर कोई किसी प्रकार का डाउट इसमें नहीं बचा होगा। Thank you so much. और मुझे बताइएगा, मुझे बताइएगा मालिक कि क्या वाकई में ये क्यूआरएमपी स्कीम लेनी चाहिए? क्लाइंट तो दबाव बनाता सीए के ऊपर कि मेरे लिए क्वार्टरली स्कीम लो, क्वार्टर रिटर्न फाइल करो ताकि तुम्हारी फीस कुछ कम होगी, लेकिन कलेशबाजी नहीं बिना बात की। क्यों बिना बात की आफत मोल लेना भाई साहब? तो मुझे तो ठीक लगी नहीं है, मैं बताऊं, ठीक है जी। तो ऐसे करके यहां पर आपकी बातें कंप्लीट हो जाती हैं। बाबू मेरे, कुछ बातें और छोटी छोटी मुझे आपको बतानी है यहां पर, जैसे कि कहीं कोई किसी प्रकार की कंफ्यूजन ना आ जाए तो मैंने एक टेबल आपके लिए और बनाई है इसी सीरीज के अंदर कि जो जीएसटीआर वन फाइलिंग की डेट है वो क्या है। भाई पहले तो दस ही तारीख पढ़ते थे, अभी वो दस की बजाय हो गई है आपके यहां पर करके ग्यारह तारीख। और इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी जो आपकी लाइक जैसे क्यूआरएमपी स्कीम के अंदर हमें जरूरत पड़ती है तो वहां पर उसकी तेरह तारीख रखी जाती है। जीएसटीआर थ्री बी की डेट्स क्या हैं, तो नॉर्मली बीस तारीख है और जीएसटी पेमेंट की डेट भी बीस तारीख है। तो ये तो हो गया आपका नॉर्मल तरीके से, ठीक है। लेकिन जब क्यूआरएमपी की आप बात करके चलोगे तो वहां पर जीएसटीआर वन थर्टींथ को है, जो रिटर्न फाइलिंग की डेट है वो है ट्वेंटी सेकेंड एंड ट्वेंटी फोर्थ। जो आपका नॉर्थ ईस्ट रीजन है उसमें ट्वेंटी सेकेंड हो गई है ना। North region, north and east वाले जो स्टेट है, north sorry north east region north and east वाले जो स्टेट्स हैं उनके लिए बाईस है और बाकी के लिए इन्होंने ट्वेंटी फोर्थ यहां पर कर दी है। और ध्यान दीजिएगा जीएसटी पेमेंट की जो ड्यू डेट है वो यहां पर पच्चीस तारीख अपनी रखवाई गई है। I hope ये बात मैं पहले भी बता चुका था, बट टेबुलर फॉर्म के अंदर मैंने इनको यहां पे लाके रख दिया है। अब एक बड़ी बात और निकलकर आ रही है, सरकार कर क्या रही है, ये क्यों इतनी सारी बातों को यहां पर बार बार लेकर आ रही है कि ये नहीं किया तो ये कर देंगे, ये नहीं किया तो ये कर देंगे। अब वो कह रहे हैं कि भाई आपका ना, हम आपको जीएसटीआर वन फाइल नहीं करने देंगे। कब कब नहीं करने दोगे जीएसटीआर वन फाइल? कहते कि अगर आपकी जो जीएसटीआर थ्री बी है, जीएसटीआर जो थ्री बी है, अगर आप उसे नहीं देते हो तो आपको जीएसटीआर वन भी अगले पीरियड के लिए फाइल नहीं करने देंगे। अगर जीएसटीआर वन फाइल नहीं हुआ मेरा तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, मेरा ई वे बिल की जो फैसिलिटी वो ब्लॉक हो जाएगी, और वो फैसिलिटी अगर मेरी ब्लॉक हो जाती है तो मुझे वहां पर भी दिक्कतें हो जाएंगी, मैं अपना काम धंधा आगे फिर नहीं कर पाऊंगा। दूसरी बात, अगर जीएसटीआर वन नहीं फाइल करूंगा तो मेरा टू ए के अंदर रिफ्लेक्ट नहीं होगा और जो रेसिपिएंट आदमी है वो अपनी किताबों के अंदर क्रेडिट नहीं ले पाएगा, तो वो एसटीसी वहां से करेगा। तो जिनको मैं सप्लाई कर चुका उनको क्रेडिट ना मिलेगा, वो दबाव बनाएंगे, और जिनसे मुझे सप्लाई करनी थी उनको कर नहीं पाऊंगा क्योंकि मेरा ई वे बिल की जो एलिजिबिलिटी थी उसको खत्म कर दिया जाता है। कैसे कैसे बोलते हैं, if not filed for two tax period, generally अगर आप दो टैक्स पीरियड के लिए, दो महीने के लिए सपोज आप जीएसटीआर थ्री बी फाइल नहीं कर रहे हो तो फिर आप जीएसटीआर वन भी फाइल नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर आप 86 बी के अंदर फॉल कर रहे हैं, सोचिए आप 86 बी जो अभी हम पढ़कर आ रहे थे पीछे, अगर आप उसमें फॉल कर रहे हैं, एक परसेंट वाली रिक्वायरमेंट में आ रहे हैं, तो आप तो पहले से फ्रॉड थे, आप तो हमारे रडार पे पहले से ही थे। और अगर आपने अपनी एक भी रिटर्न, एक एक मच्छर, एक भी रिटर्न अगर आपने अपनी मिस कर दी तो हम आपको जीएसटीआर वन फाइल नहीं कर देंगे, because आप ऑलरेडी हमारी नजरों में एक फ्रॉडलेंट इंटेंट वाली कैटेगरी में आए हुए हो। तो जिनके ऊपर एक परसेंट की रिक्वायरमेंट आ रही है तो मान लेना वो पूर्णतया रडार पर हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है जी।
Then GSTR one not to be filed, और जिससे आपको ये ये समस्याएं यहां पर पैदा हो जाती हैं। एक और है क्यूआरएमपी स्कीम के अंदर not to filed for one tax period. तो कहने का मतलब यह है कि जनरली टू टैक्स पीरियड, लेकिन अगर 86 बी फ्रॉडलेंट वाले थे या क्यूआरएमपी में तो रिटर्न भी क्वार्टरली आपकी जाती है, यहां पर आ रहे थे तो एक टैक्स पीरियड का भी अगर आपने मिसिंग कर दी यहां पर आकर ना, क्योंकि यहां पर क्या था, यहां पर आपको हमने लिबर्टी दी थी कि चल भाई ठीक है हर महीने फाइल ना करके तू हर क्वार्टरली फाइल कर देना। तो अगर आपने क्वार्टरली फाइल नहीं की, वो बेसिकली तीन महीने की तो रिटर्न थी, आपने वो फाइल नहीं की तो भाई साहब हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे, ऐसे कि तैसे में जान दो सारी सुविधाओं को। तो ध्यान रख के चलेगा, अगर आप क्यूआरएमपी में आ रहे हैं तो आपकी कोई भी रिटर्न मिस नहीं होनी चाहिए, वरना वहीं से आपको तकलीफें मिलनी शुरू हो जाएंगी। क्योंकि जब जब सरकार आपको कोई सुविधा देती है तो उसके लिए वो उसे फॉलो करवाती है स्ट्रिक्टली, क्योंकि अगर आप स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं करेंगे तो वो आपको सुविधा फट से आपसे छीन लेगी और कई सारी समस्याएं आपके लिए पैदा हो जाएंगी। एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दिमाग में बैठा लीजिएगा। If you are not filing your GSTR three B for two tax period और one tax period as the case may be, then ऐसे केस में आप जीएसटीआर वन अपना फाइल नहीं कर पाएंगे। ओके जी, अब यहां पर आया है आपका एक रूल नंबर सिक्सटी करके मालिक आया है, उसको अमेंड किया गया या ये कहूं कि रीड्राफ्ट किया गया है। उसमें ये कुछ बातें बताई गई हैं कि कौन सा फॉर्म कहां जाकर खुलता है। तो ये तो आपके लिए नॉट रेलिवेंट, तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा रेलिवेंट नहीं है, मैं ये बोलूंगा आपको। फिर भी एक बार दिखा देता हूं कि कैसे कैसे खुलता है। जब आप जीएसटीआर वन फाइल करते हैं या अपना आईएफएफ, आईएफएफ क्या वही जीएसटीआर वन का ही तो कंपोनेंट है, आईआईएफ देते हैं तो वो आपका खुलेगा जाकर जीएसटीआर फोर ए, सिक्स ए और जीएसटीआर जो टू ए है ना, उसके पहले तीन पार्ट थे ए बी सी, अब इसके चार पार्ट कर दिए गए हैं, तो उसके इस पार्ट ए के अंदर जाके खुलेगा। जो जीएसटीआर फाइव जो नॉन रेजिडेंट वाले हैं वो यहां पर जाके खुलेगा, जीएसटीआर टू ए के पार्ट ए में जाके ये दिखना शुरू हो जाएगा। और अगर मैंने सप्लाई मेरा आईएसडी से क्रेडिट आया तो मेरा यहां पर जाकर दिखेगा। टीडीएस टीसीएस है वो मेरा यहां पर आकर दिखना शुरू हो जाएगा। एक नई चीज जो ऐड करी गई वो ये कि मेरा जो इंपोर्ट ऑफ गुड्स की हम बात करते थे, सर्विस की बात नहीं कर रहा, इंपोर्ट ऑफ सर्विस पे तो आरसीएम आपका लगा दिया जाता है, तो वो मैनुअली क्रेडिट बुक कर लेता हूं, उसे किसी को देखने दिखाने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन इंपोर्ट ऑफ जब गुड्स की बात करते हैं, जहां पर कस्टम लॉ एप्लीकेबल आपका हो जाता है, जहां पर बिल ऑफ एंट्री के माध्यम से क्रेडिट लिया जाता है, तो अब वो चूंकि हमारा जीएसटी का पोर्टल कस्टम से इंटीग्रेट कर दिया गया है, तो अब जो इंपोर्ट ऑफ गुड्स के ऊपर हमने जीएसटी भरा है वो जीएसटीआर टू ए के पार्ट डी के अंदर हमें दिखाई दे रहा होगा, ऐसे करके मालिक बोल दिया जाता है। ठीक है जी, यस सर, और कोनो दिक्कत वाली बात सर जी नहीं है। ठीक है साहब। या फिर एसईजेड से हमने सप्लाई ली हो, क्योंकि एसईजेड को भी तो हम ऐसे मानते हैं जैसे कि ये सिचुएटेड आउटसाइड इंडिया है, तो वहां से सर्विस ली है, सॉरी सप्लाई ली है गुड्स की, या फिर हमने इंडिया के बाहर से ली है, तो उस पर जो आईजीएसटी हमने भरा है वो आपका यहां पर दिखना शुरू हो जाएगा। तो ये फॉर्म वाली बात एग्जाम के लिए रेलिवेंट नहीं है, आप यहां देखिए। अब सरकार ने एक नया फॉर्म और लॉन्च किया है जीएसटीआर 2B करके। तो पहले उसके गुण दोष मैं आपको बताऊं क्या कैसे, पहले मैं आपको दिखा दूं कि ये रहा 2A और ये रहा 2B, और उसको दिखाने के बाद फिर बात करें उसके बारे में कि क्यों आया, कैसे आया, क्या जरूरत पड़ी, तो आई थिंक अंडरस्टैंडिंग बेटर तरीके से आ सकती है। जहां तक सवाल है थ्योरी का, तो वो समझिए क्या है कि जब एक सप्लायर अपना इनवॉइस इश्यू कर देता है और उस इनवॉइस को वो पोर्टल पर जाकर अपडेट भी कर देता है, तो हम जानते हैं कि रेसिपिएंट के यहां वो खुलता है पोर्टल पर जाकर जीएसटीआर 2A के अंदर। अब वही इनवॉइस को सरकार कह रही है कि 2A के साथ साथ उस इनवॉइस को हम 2B के अंदर भी खुलवाएंगे। हाँ, मतलब जो जीएसटीआर 1 फाइल किया गया, तो जीएसटीआर 1 जो फाइल किया जाता है, आगे चलकर इसके दो स्टेटमेंट बनेंगे, एक बनेगा जीएसटीआर 2A बनेगा और एक जीएसटीआर 2B यहां पर दिखाई दे रहा होगा। अब क्या रोल है 2B का? अब 2A था जिसके आधार पर हम क्रेडिट लिया करते थे, तो अब फिर 2B क्यों लेकर आए? और जब 2B ले आए तो फिर 2A की जरूरत क्या, उसे खत्म कर दो, है कि नहीं? तो क्या लॉजिक है, क्या मतलब है, काफी कंफ्यूजन बाजार के अंदर रहती हैं, मैं आपको बताता हूं। तो थोड़ी सी ना थ्योरी समझना आप इसकी। जो जीएसटीआर, क्योंकि अंतर क्या है, जो जीएसटीआर 2A है वो आपका एक डायनामिक डॉक्यूमेंट बोला जाता है, जबकि जीएसटीआर जो 2B है आपका वो स्टैटिक डॉक्यूमेंट होता है, वो फिक्स्ड होता है डॉक्यूमेंट। कैसे? अब जैसे मान के चलो मैं आपको प्रैक्टिकली पोर्टल से चीज दिखा कर लाऊंगा कि सपोज करो एक इनवॉइस इश्यू किया जाता है in the month of April और वो <coughs> शो किया जाता है इन जीएसटीआर 1 ऑफ जून, जो कि आपका फाइल होना है थर्टींथ ऑफ जुलाई को। 11 और 13 जीएसटीआर 1 की डेट होती है, विच एवर is letter हम बाद वाले लेते हैं, 13 तारीख ले लेते हैं हम, क्यूआरएमपीएस के लिए 13 तारीख अपनी काम करके चलती है, तो यहां पर उसको हम 13 तारीख पकड़ लेते हैं। तो ये अप्रैल महीने का एक बिल था तो उसे बेसिकली आना था अप्रैल के बाद मई, तेरह मई को जिस दिन जीएसटीआर वन या आईआईएफ दे रहे हो उसमें आना चाहिए था, लेकिन आपने जो जून का डेटा था उसके जो जीएसटीआर वन या आईआईएफ जा रहा था उसमें दिखाया, यानी कि तेरह जुलाई को सरकार को आपने सूचित किया। अब ये कैसे कैसे दिखाई देगा? ये रिफ्लेक्ट करेगा टू ए के अंदर। कौन से टू ए में जाएगा? टू ए आपका हर महीने बनता है, है ना? तो जब आपने अप्रैल मंथ का जीएसटीआर वन आपके वेंडर ने भर दिया होगा तो क्या रेसिपिएंट को अप्रैल के टू ए में दिख रहा होगा उस मोमेंट पर? The answer is no, not at all. लेकिन जैसे ही वो जून के जैसे ही वो जून के जीएसटीआर वन या आईआईएफ के थ्रू दर्शाया गया तेरह जुलाई को, तो वो अब रिफ्लेक्ट करेगा। किसमें रिफ्लेक्ट करेगा? अरे भैया, जो अप्रैल मंथ का डेटा था उसका जो टू ए था उसमें जाके रिफ्लेक्ट करेगा, यानी कि पीछे चला जाएगा, उसका रिफ्लेक्शन वहां पे होगा। मोटी बात मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जीएसटीआर टू ए जो होता है ना, वो भाई साहब आपका इनवॉइस मंथ या इनवॉइस डेट को पकड़ता है। जीएसटीआर जो टू ए है, जो रेसिपिएंट को खुलता है, वो इनवॉइस डेट के मुताबिक होता है। अगर अप्रैल मंथ का इनवॉइस था तो भले ही आप उसे छह महीने बाद दिसंबर में डाले आपका वेंडर, आपका सप्लायर, लेकिन आपके वहां वो दिखेगा अप्रैल के जीएसटीआर टू ए के अंदर ही। तो मुझे बताइए, क्या टू ए एक भरोसेमंद डॉक्यूमेंट है या चंचल है? सर भरोसेमंद तो है, बट ये ऐसा नहीं कि जो जीएसटीआर टू ए में पिक्चर आज दिख रही है, जो अमाउंट आज दिख रहा है वही कल को दिखेगा। हो सकता है कि छह महीने बाद वो चेंज हो जाए, कोई बिल रह गया था बाद में अपडेट किया तो आपका जीएसटीआर टू ए चेंज हो जाएगा। जीएसटीआर टू ए डेली बेस पर अपडेट होता है। अगर कोई बिल आज किसी व्यक्ति ने डाल दिया, अपडेट कर दिया, तो आपके जीएसटीआर टू ए के अंदर दिखना शुरू हो जाएगा। अगर इस महीने का बिल छह महीने बाद डाला जाता है तो भी आपके इसी महीने के जीएसटीआर टू ए के अंदर दिखना शुरू हो जाएगा। तो ये एक बहुत ही डायनामिक, गतिशील डॉक्यूमेंट आपका होता है, क्योंकि ये इनवॉइस डेट के हिसाब से चलता है। दूसरी तरफ बात करें, जो टू बी होता है बेसिकली ये स्टैटिक होता है। ये मान के चलो कि जैसे सामने वाले उस वेंडर ने अपना जीएसटीआर वन जो था वो फाइल कर दिया और मुझे यहां पर टू ए में दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अब मंथ एंड होने पर जो भी जितना मेरे पास डेटा आ गया, तो इस डेटा का एक स्क्रीनशॉट लेकर टू बी नाम से वो मेरे यहां पर खोल दिया जाता है। जीएसटीआर टू ए से एक स्क्रीनशॉट लिया और उसका बना दिया टू बी, ताकि हमें पता रहे कि इस डेट पर जीएसटीआर टू ए की पोजीशन ये थी। जीएसटीआर टू ए का एक स्क्रीनशॉट लेकर टू बी बना दिया गया है, क्योंकि जीएसटीआर टू ए आज जैसा दिख रहा है, चार महीने बाद हो सकता है कि कुछ और यहां पर दिखाई दे रहा हो वैसे करके। अब क्यों लिया जाता है स्क्रीनशॉट वो सब भी मैं आपको बता के चलूंगा वैसे करके। दूसरी बात एक और कि जैसे मान लीजिए आपका ये फर्स्ट जनवरी इकतीस जनवरी है, ठीक है, तो आपका जो जीएसटीआर टू ए होता है वो एक पर्टिकुलर मंथ को पकड़ता है। जैसे मान लो एक व्यक्ति है, उसकी रिटर्न वगैरह यहां पे जानी है, तो इसमें जो जीएसटीआर टू ए होगा उसमें इस दौरान की पूरी की पूरी एक पर्टिकुलर मंथ की अपडेशन होगी। जबकि जो टू बी आपका होता है उसमें यहां से लेकर यहां तक की अपडेशन होगी। यहां से यहां तक का मतलब क्या हो गया? यहां से यहां तक का मतलब ये हो गया मालिक कि जैसे लाइक जो जीएसटीआर वन फाइल करने की ड्यू डेट होती है उसके अगले दिन से वो शुरू होता है और यहां तक चलता है, तो इसका जो एक महीना काउंट होता है वो यहां से यहां तक काउंट किया जाता है। अब ये क्यों किया जाता है सब बताऊंगा, चिंता मत करो, पहले ये देख लो ये होता कैसा है, क्यों होता है, वो सब भी मैं आपको बता के चलूंगा। तो टू ए आपका एक गतिशील डॉक्यूमेंट है, डायनामिक है, चेंज होता है, लेकिन ये आपका स्टैटिक है, मंथ में वाइज क्या स्टेटस था वो आपको बता के चलेगा, क्योंकि ये ये आपकी फाइलिंग मंथ को पकड़ता है कि जौन सा इनवॉइस जिस महीने के अंदर फाइल किया गया था, बताया गया था, उसको वहीं पर पकड़ के चलेगा। यानी कि अगर कोई मान लीजिए अप्रैल मंथ का इनवॉइस है और वो जून में अपडेट किया जा रहा है, तो जीएसटीआर टू ए में तो ये अप्रैल के टू ए में दिखाई दे रहा होगा, लेकिन टू बी के अंदर जब बात करेंगे तो ये जून में आपका दिखाई दे रहा होगा। एक बात बताइए, सामने वाले ने अप्रैल का जो मेरा इनवॉइस था वो नहीं दिखाया आपने जीएसटीआर वन के अंदर, जून में दिखा रहा है, तो ये जो क्रेडिट होगा इसे मैं अप्रैल में इस्तेमाल कर पाऊंगा या जून में इस्तेमाल कर पाऊंगा? सर जब तक वो नहीं दिखाएगा तो मेरे यहां पर क्रेडिट भला कैसे आएगा? नहीं मिल सकता। मिलेगा भी तो बस मिसिंग इनवॉइस का कितना पांच परसेंट मिलता है वो मिलेगा, पूरा क्रेडिट तो मुझे नहीं मिलेगा। तो जब तक वो नहीं दिखाएगा मुझे क्रेडिट नहीं मिलेगा, तो मुझे मिलेगा बेसिकली जून में जाकर, मुझे मिलेगा बेसिकली जून में जाकर। तो इसलिए सरकार ने ये एक फिक्स्ड यहां पर फॉर्मेट निकाला कि भैया यहां तक तुम्हारा क्या अपडेशन था, क्योंकि टू ए तो आगे चलकर आपका चेंज हो भी सकता है कि अप्रैल का टू ए आज कुछ और दिखाई दे रहा है और तीन महीने बाद कुछ और यहां पर बोल सकता है, तो इस पर इतना रिलाय हम नहीं कर सकते हैं। हमें तो कट ऑफ चाहिए, मंथ टू मंथ चाहिए होता है कि इस महीने में आप कितने के लिए एलिजिबल होते थे वो चाहिए। दूसरी बात, जब जीएसटीआर थ्री बी आपका फाइल किया जाता है तो थ्री बी को सरकार ने लिंक कर दिया है अब टू बी से।
टू बी के अंदर जितने के लिए आप एलिजिबल थे वो क्रेडिट आपका थ्री बी के अंदर वहां पर शो कर रहा होगा, इसकी लिंकेज वहां से है। टू ए से लिंकेज नहीं है, थ्री बी से है, क्योंकि टू ए तो आपका गतिशील है, चेंज होता रहता है। तो इन्होंने क्या किया कि ये रहा महीना, इस महीने की लायबिलिटी, इस महीने का ये रहा जितने के लिए आप एलिजिबल थे वो आ गया, एंड दैट्स ऑल, उसको वहां से लिंक कर दिया गया है मालिक, क्योंकि टू ए आपका डायनेमिक डॉक्यूमेंट है, चेंज होता रहता है। अच्छा जी, <clears throat> लिखा है मैंने यहां पर टू ए के अंदर आपकी लिमिटेड इंफॉर्मेशन होती हैं, लेकिन टू बी के अंदर आपकी बहुत सारी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन आपकी होती है। कैसे, मैं आपको दोनों चीजें दिखाता हूं। आइए मालिक पोर्टल पर चलते हैं, असल में समझ में बात वहीं से निकलकर आती है। तो पोर्टल पे हम आ जाते हैं, मैं एक बार लॉगिन कर लूं। हाँ जी कर लो, यस मैंने लॉगिन कर दिया है। और लॉगिन करने पर मैं यहाँ आ गया जो मेरा मेन पेज है इसका, और यहाँ से मैं सर्विसेज पे जाता हूँ, वहां से मैं रिटर्न्स पे क्लिक करता हूँ, रिटर्न से रिटर्न डैशबोर्ड पे मैं चला जाता हूँ। यहाँ आ गए। अच्छा जी, अभी दिख रहा है ये अगस्त का महीना आपका दिखाई दे रहा है। मैं पिछले क्वार्टर में चलता हूँ, ठीक है, अप्रैल टू जून वाले में चलता हूँ, वहां से कुछ दिखाना है, टू बी थ्री बी वहां पे दिखाता हूँ मैं आपके। वैसे अगर यहाँ पे देखते तो क्या होता सर, अगर मान लो मैं अगस्त का ही देख रहा हूँ तो यहाँ पर क्या होगा, ये रहा आपका खुल के आता है G S T R one, two A और टू बी। टू बी में व्यू करके देखूं अगस्त में टू बी क्या कह रहा है, नहीं नहीं, form two B shall be available only after last cut off date that is thirteenth now two thousand twenty one. मतलब अभी वो आपका जनरेट यहां पर नहीं हुआ है, अभी होगा, अभी होगा साहब, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मालिक। उसके बाद में आगे चलते हैं, मैं पिछले पीरियड का देखता हूं, वहां पर मुझे पूरा डेटा मिल जाएगा। ये हर महीने जनरेट होता है और जीएसटीआर वन की ड्यू डेट से लेकर जीएसटीआर वन की जो ड्यू डेट होती है वहां तक के लिए चलता है। अभी आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि ये डेट बड़ी अजीब सी क्यों ली है, क्यों उस प्रकार की डेट ली है, वो भी मैं आपको बता के चलूंगा मालिक। तो यहां पर हम आते हैं और यहां पर लेट सपोज हमारा ये जून में देखते हैं, quarter one April to June ये आ गया। और इसका मैं देखता हूं साहब यहां पर ये G S T R two B view करते हैं तो ये कंपनी का एक रियल डेटा आपके सामने आया हुआ है और ये टू बी हमारे सामने खुल चुका है। ऊपर देखेंगे यहां एक समरी और यहां पर है ऑल टेबल्स, यहां पर समरी है और आगे फिर ऑल टेबल्स है। तो एक कंपनी का ये जून मंथ का इनवर्ड सप्लाई आप देख रहे हैं जो कि टू बी में आके खुला हुआ है। तो समरी तो, तो ये हमारे यहाँ पर ऑल टेबल्स पे हम आ जाते हैं। तो ऑल टेबल्स पर देखिए कई सारे बिल यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं टू बी के अंदर, विजार्ड का, डीएमए का, पी एंड आर का, पावर ऑल का, एराइड का, जॉइंट लॉजिस्टिक का, ओ मार्ट प्रेस का, बहुत सारे बिल यहाँ पर मालिक आपके दिए हुए हैं। ठीक है जी, अब एक काम करते हैं साहिब, हाँ, अब इसको ना आप चेंज भी कर सकते हैं, इनका एक एक्सेल फॉर्मेट है बेसिकली ये, जैसे ये है तो आप इसको यहाँ पर किसी प्रकार से इसको आप दूसरे एंगल से देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो ये इनवॉइस नंबर, इनवॉइस नंबर के हिसाब से आप इसको अरेंज कर सकते हैं, मतलब डेटा को रीअरेंज किया जा सकता है। इनवॉइस नंबर के आधार पर ये आपका ऑर्गेनाइज हो जाएगा। इनवॉइस टाइप रेगुलर, रेगुलर यानी कि जहां से मैंने ये बिल लिए हैं उनको रेगुलर स्कीम के अंदर वो आते थे। इनवॉइस की डेट, डेट वाइज की सॉर्टिंग कर सकते हैं हम। तो देखिए इसमें कुछ इनवॉइस है, मतलब ये जून महीने का आपको दिखाई दे रहा है, जून मंथ का टू बी है, ये जून मंथ का टू बी है और इसमें इनवॉइस है पांच चार दो हजार इक्कीस का, मतलब ये इनवॉइस अप्रैल का था, ये इनवॉइस अप्रैल का था। कौन सा वाला? विजार्ड इन्फोवेज प्राइवेट लिमिटेड का। इनवॉइस नंबर भी आप चेक कर लीजिए, ध्यान रखना, आप नोट कर लीजिए, प्लस डब्ल्यू I P L इक्कीस बाईस जीरो दस, इनवॉइस नंबर जीरो दस नंबर का इनवॉइस था ये, सत्रह हजार सात सौ रुपए का ये इनवॉइस था मालिक, और अप्रैल का इनवॉइस था, लेकिन ये जून का इस समय हमने खोल रखा है आपका साहब ये जीएसटीआर टू बी। ऊपर ध्यान दीजिएगा ये क्या लिखा है, जनरेशन डेट है इसकी चौदह जुलाई दो हजार इक्कीस, ठीक है। तो ये कहां से कहां तक था बेसिकली, ये था आपका पिछला महीना जून का था ना, इसका पिछला महीना, तो ये चौदह जून से लेकर चौदह जून से लेकर तेरह जुलाई तक का है ये। जीएसटीआर की जो ड्यू डेट होती थर्टीन, उसके बाद से लेकर यहां तक का होगा। तो तेरह सॉरी चौदह जून से लेकर तेरह जुलाई तक का ये डॉक्यूमेंट है और चौदह जुलाई को ये आपका यहां पर दिखाई दे गया है। नेक्स्ट डे आपका यहां पर आ जाता है, दिखाई दे गया है, ठीक है जी। तो सर ये डेट्स अजीब सी क्यों ली जाती हैं, एग्जैक्ट मंथ क्यों नहीं लेते, वो मैं आपको बताऊंगा अभी। तो ये यहां पर अप्रैल का इनवॉइस था, लेकिन दिखाई दे रहा है जून महीने के अंदर आकर, ठीक है। अच्छा दूसरी बात, मैं इसे चेक करता हूं कि भाई मैंने लेट अगर ये डाला है तो टू बी में तो जून में दिखाई दे रहा है, अगर टू ए का हम चेक करें तो टू ए में कहां दिख रहा होगा, टू ए में मेरा ये कहां दिखाई दे रहा होगा। अगर मैं इसका टू ए में जाकर चेक करता हूं तो ये हो गया सर्विसेज, रिटर्न्स आ गई। रिटर्न्स के अंदर रिटर्न डैशबोर्ड में मैं आ जाता हूं और यहां पर आकर मैं पिछला क्वार्टर मैंने पकड़ा, पिछला क्वार्टर ये रहा, जून का महीना है, और मैं देखता हूं फाइल्ड G S T R one, इसका मालिक चेक करते हैं, सॉरी वन नहीं टू ए, इसका चेक करते हैं G S T R two A. ये रहा जीएसटीआर आपका टू ए, व्यू करते हैं तो व्यू के अंदर बी टू बी इनवॉइस में आ जाते हैं, यहाँ चेक करते हैं तो ध्यान दीजिए ये रहा जी आपका, कौन सा खुल गया ये? नहीं नहीं एक सेकेंड, अप्रैल, अप्रैल खोलना था मुझे वहां पे, सॉरी जून नहीं, ये अप्रैल खोलना था क्योंकि अप्रैल की डेट थी ना उस इनवॉइस के ऊपर। तो अप्रैल मैंने यहाँ पर आकर खोला और अप्रैल के अंदर जीएसटीआर टू ए मैंने चेक किया, टू ए के अंदर बी टू बी में मैं गया, ये देखिए ये रहा वो इनवॉइस आपका विजार्ड इन्फोवेज वाला। हमने इसको पंच किया है जाकर एक जुलाई, जुलाई के महीने में डाला हुआ है और अप्रैल 2021 इसका पीरियड था। तो आप क्या देख रहे हैं मालिक कि जो इनवॉइस की डेट होती है उसके हिसाब से ये टू ए पकड़ता है। ये आपका वही बिल है जो वहां पर बता रखा था, ठीक है। तो भले ही मैंने अगर कोई लेट फाइलिंग करी है तो वो टू ए में दिखेगी और विद डेट दिखाई देगी। कुछ लोग ये कहते हैं कि भाई साहब पता नहीं चलता कि टू ए में कब क्या हो जाए, ऐसा नहीं होता। ऐसा नहीं है कि अगर टू ए में लेटर ऑन कोई चेंज अगर आता है तो वो टू ए में दिखाई नहीं देगा, देगा डेट के साथ दिखाई देगा कि देख भाई ये वाला ना तेरा, ये वाला तेरा लेट फाइलिंग हुआ, ये वाला तेरा लेट फाइलिंग हुआ है। तो आपने क्या देखा, अप्रैल मंथ का एक बिल था जो कि आपका डाला गया है जुलाई में, सॉरी जून में जाकर, जून के उसमें जाकर, तो टू बी में तो जून में दिख रहा है जहां पर डाला गया, जहां उसकी एलिजिबिलिटी बनती थी आपकी, क्योंकि जब तक आपका वो बिल नहीं डलेगा आप वो क्रेडिट नहीं ले सकते। लेकिन ये आपका दिखाई दे रहा है टू ए के अंदर in the month of April back date में आकर वो यहां पर दिखाई दे रहा है क्योंकि इनवॉइस डेट के हिसाब से पकड़ता है। आप खुद बताइए जीएसटीआर थ्री बी आपका किससे लिंक होना चाहिए, टू ए से लिंक होना चाहिए कि टू बी से लिंक होना चाहिए? सर टू बी से, क्योंकि टू ए क्या है, जब आपका टू ए अगर थ्री बी से लिंक होगा तो अप्रैल मंथ के अंदर ये मेरा बिल था, ठीक है, तो अप्रैल वाले मंथ के अंदर तो ये नहीं आ रहा था, तो अगर ये टू ए से मेरा थ्री बी लिंक होता तो मैं इसका क्रेडिट उस समय नहीं ले पाता क्योंकि उस समय था ही नहीं। अब जून महीने के अंदर हम आ गए, जब जून महीने के अंदर आऊंगा तो मेरा पीछे दिखाई देगा, तो अब तो मैं जून महीने का टू ए पकड़ूंगा ना, तो ये वहां पर वैसे स्किप कर जाएगा, उसमें वो दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि वो अप्रैल में जाकर पहुंच गया है। इसलिए टू ए से नहीं दिखाया जा सकता, लिंक नहीं कर सकते, थ्री बी से लिंक करेंगे कि जिस पीरियड में आपका इनवॉइस के लिए एलिजिबिलिटी आई, आपकी क्रेडिट की एलिजिबिलिटी आई, तो वो टू बी है जो कि एक फिक्स्ड है कि इस पीरियड के अंदर कितना आपका क्रेडिट बनता था। इसलिए टू बी इन्होंने लेकर आए जो कि स्टैटिक है, उसकी जो प्रॉपर्टी है, उसकी जो उसकी जो इंपॉर्टेंस बस इस बात से लेकर है कि एक तरह का स्क्रीनशॉट है कि इस पीरियड में you are entitled for this credit, और वो आपका थ्री बी से जाकर लिंक इन्होंने कर दिया है। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। ठीक सर, अब मेरे बच्चा यहां आ, मैं वापस तो देख, अब तू यहां देखना जरा, <clears throat> जो आपका टू ए होता है कितनी लिमिटेड सी इंफॉर्मेशन इसके अंदर। जीएसटीएन ऑफ सप्लायर बिल्कुल ठीक है, सप्लायर का नाम आ गया दो, और आपका ये जीएसटीआर वन फाइल्ड है नहीं क्या है, कब फाइल हुआ है और ये कब का था, और इस पीरियड का आपका थ्री बी फाइल हो चुका है कि नहीं, बस इतनी सी इंफॉर्मेशन यहां पर आपकी दी हुई है। लेकिन जब आप टू बी देखेंगे ना, जिसको थ्री बी से लिंक किया गया है, उसमें तो कमाल की इंफॉर्मेशन आपको मिलती है, मतलब एकदम कतई जहर चीज मिल जाएगी आपको वहां पर जाकर। देखते हैं मालिक, तो मैं देख रहा था आपके लिए यहाँ पर <coughs> ये देख रहा था टू बी, तो ये रहा जी आपका टू बी। आप देखो कैसी कैसी इंफॉर्मेशन इसके अंदर आ रही हैं। ये तो आई, ये समरी है, समरी में आईटीसी अवेलेबल क्या बोलता है, पार्ट ए दे रखा है और एक इसका पार्ट बी करके दे रखा है समरी के अंदर। पार्ट ए के अंदर बता रखा है आईटीसी आपको इतना इतना अवेलेबल है और पार्ट बी के अंदर बता रहा है कि आपका रिवर्सेबल आईटीसी कितना है। यानी कि आप ये मान के चलिए कि टू बी जो है आपका ये स्मार्ट, स्मार्ट है, स्मार्ट ये बता रहा है कि आपको इतना मिलेगा इतना नहीं मिलेगा। जब टू ए था हमारे पास में, टू बी नहीं था, तो हमें अपनी खुद की इंटेलिजेंसी को ध्यान में रखना होता था कि भैया किसका मिलेगा किसका नहीं मिलेगा, कितना रिवर्सल करना है, कितना क्या करना है, वो सब हमें खुद ही करना पड़ता था। बट अब जो टू बी है ये आपका स्मार्ट फॉर्म है बेसिकली, मतलब आज के जमाने का फॉर्म है, सब बताएगा, पूरी हेल्प करेगा आपकी। दूसरा थ्री बी से कहां लिंक कर रखा है, ये आपका ऑल अदर आईटीसी जो सप्लाई फ्रॉम रजिस्टर्ड पर्सन है, ये आपका थ्री बी में ये लिंक है फोर ए फाइव की जो आपकी टेबल है ना, वहां पर जाकर आपका ये लिंक कर रखा है, ये वहां आपको थ्री बी फाइल करते समय दिखाई दे जाएगा। इनवर्ड सप्लाई वहां से मिली है आपकी, तो वो ये आपको यहां पर दिखाई दे जाएगा। वैसे करके बात कर रहे हैं, कितना टैक्स बनता तो वो सारी बात आ गई। उसके बाद में आते हैं, अच्छा दूसरा आईटीसी नॉट अवेलेबल, आपको किन किन चीजों को आईटीसी कितना कितना नहीं मिल रहा है वो सब भी आपका यहां पर आ जाएगा। अगर आप सारा डिटेल में देखना चाहते हैं तो सारे बिल आपके यहां पर दिख जाते हैं, इनवॉइस नंबर आपका आता है, इनवॉइस टाइप आपका यहां पर आता है, इनवॉइस डेट आपकी यहां पर आती है कि कौन सी डेट को पंच किया गया था, अब तो उस नहीं, सॉरी, कौन सी डेट का आपका इनवॉइस था वो यहां आ रहा है, इनवॉइस की वैल्यू आपकी आ जाती है, प्लेस ऑफ सप्लाई आपका दिख रहा है। जी देखिए कितनी सारी इंफॉर्मेशन है, वहां आपकी चार पांच चुनिंदा इंफॉर्मेशन थी और यहां देखिए इंफॉर्मेशन का अंबार लगा पड़ा है। आपका प्लेस ऑफ सप्लाई क्या बनता है, रिवर्स चार्ज अट्रैक्ट होता है कि नहीं होता, वैल्यू कितनी, आईजीएसटी कितना, सीजीएसटी कितना, सेस कितना, आपका ये जीएसटीआर वन का फाइल हुआ, वो तमाम प्रकार की बात आपकी यहां पर आ रही है। उसके बाद आईटीसी अवेलेबल है कि नहीं है भाई साहब, क्या स्मार्ट है, वो खुद बता रहा है आपको कि आपको आईटीसी मिलेगा नहीं मिलेगा वो बता रहा है। और अगर मान लीजिए नहीं भी मिल रहा है ना, तो वो आपको रीजन भी देगा कि आपको आईटीसी क्यों नहीं मिल रहा है, रीजन भी देगा। जैसे मोटर कार का हमें आईटीसी अवेलेबल नहीं होता तो बता देगा भैया कि मोटर कार का सेक्शन 17(5 के मुताबिक नहीं मिलता, हम तुझे भी नहीं दे रहे। लाइफ इंश्योरेंस करा रखा है उसको क्रेडिट नहीं मिलता, मना कर देगा कि भैया हम नहीं दे रहे हैं। अब एक बात और बड़ी ध्यान से सुनिएगा, बहुत बेहद अहम बात मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। आईटीसी किसका मिलेगा किसका नहीं मिलेगा, we will have to consider our ITC chapter section 16 and section number 17।
फाइनली फाइनली मेरा जो आईटीसी है वो मुझे सेक्शन 16, 17 या 18 जो भी मेरे बनते हैं उस लॉ के मुताबिक ही मिलेगा। ये टू ए टू बी तो सिर्फ एक गाइडिंग फैक्टर है, ये टू ए और टू बी तो सिर्फ एक गाइडिंग फैक्टर है। जैसे कि मैं आपको बताऊं, अब यहां पर आकर यह कह सकता है किसी पर्टिकुलर क्रेडिट के बारे में कि भैया तुमने मोटर कार खरीदी है ना, यहां मेरे लिए बोल सकता है कि इसका क्रेडिट नहीं मिलने वाला, किसी को बोल दिया इसका क्रेडिट नहीं मिलेगा तुम्हें, पर मैं कहूं भाई साहब तुम गलत कह रहे हो, टू बी टू बी तुम गलत कह रहे हो, मैं तो मोटर कार में ही डील करने वाला व्यक्ति हूं, मेरा तो शोरूम है, तो मुझे मिलेगा। तो मैं टू बी के कॉन्ट्रेरी जाकर क्रेडिट क्लेम कर सकता हूं अगर मैं सही हूं तो। तो कहने का मतलब यह कि टू बी अगर किसी के लिए बोल रहा है कि इसका तुझे क्रेडिट नहीं मिलेगा, तो वो कोई फुल एंड फाइनल नहीं है, वो ये नहीं कि डिपार्टमेंट का अधिकारी ऐसा बोल रहा, ये तो सिर्फ एक गाइडिंग फैक्टर दिया गया है कि भाई हमारे हिसाब से नहीं है, बाकी तुम्हारी अपनी समझ काम करती है, अगर तुम्हें लगता है कि मिलेगा तो आप मैनुअली जाकर क्लेम कर सकते हो। तो ये आपका टू बी यहां पर इस प्रकार से लॉन्च किया गया है और वो भी पूरी डिटेल के साथ, और मल्टीपल फिल्टर्स यहां पर आप अपने लगा सकते हैं, देख सकते हैं। और फाइनली टू बी आपका थ्री बी से लिंक किया गया है। अगर यहां कोई क्रेडिट डिनाई कर रखा है तो आपका वहां नहीं दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा तो आप थ्री, थ्री बी के अंदर आप क्लेम करो कि नहीं भैया इसका मुझे क्रेडिट मिलेगा, मिलेगा, मिलेगा। और अगर आपने ऐसा क्रेडिट लिया है तो उसके लिए इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट को दिखाई दे रही होगी सॉफ्टवेयर के अंदर बैकएंड पर जाकर के इसने हमारा टू बी मना कर रहा था बट इसने लिया है, तो अधिकारी उसको मैनुअली चेक करेगा कि भाई लिया है तो क्यों लिया है, इसके पीछे कारण क्या है। अगर उसको लगता है कि आपने गलत क्लेम कर रखा है तो आपको चिट्ठी डाल देगा। तो टू बी में क्या क्या खूबी आई, फिक्स्ड है, स्टैटिक है, पीरियड वाइज, मंथ वाइज है कि जिस पीरियड के लिए आपको जितना एलिजिबल बनते थे उतने का ही आपको वहां पर क्रेडिट मिलेगा, वो बता के चलता है। सजेशंस देता है बेसिकली, बट आप सजेशन से बाउंड नहीं हो उनसे, किसका मिलेगा किसका नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा तो क्यों नहीं मिलेगा, सारी बात बता के चलते हैं। फाइलिंग डेट को पकड़ता है, इनवॉइस कब फाइल किया गया उस महीने के आपके टू बी में दिखाई देगा, जबकि टू ए पकड़ता है आपकी इनवॉइस की डेट को। तो ये इसमें अंतर है। तो सर टू ए को खत्म नहीं कर सकते क्या? टू ए खत्म करो, नहीं, टू ए भी खत्म नहीं कर सकते मालिक, क्योंकि टू ए एक डायनेमिक डॉक्यूमेंट है, ढेर सारे चेंज करने पड़ते हैं, पूरा ट्रेल पता लगता है कौन कहां था, कहां से था, कैसे था। टू ए की अपनी अलग अहमियत है और टू बी की अपनी अलग अहमियत है। मोर ओवर टू बी का एक और बड़ा रीजन मैं आपको देता हूं कि वो क्यों लाया गया। आप देखते हैं मिसिंग इनवॉइस का जो क्रेडिट होता है वो कितना मिलता है कि जो आपका जीएसटीआर टू ए में दिख रहा होता है, है ना, या टू ए में दिख रहा होता है, ये तो बोलते हैं टू ए में दिख रहा है, यानी कि उसका ऑब्जेक्टिव ही होता है कि जीएसटीआर वन जो फाइल किया गया था उससे आपका जो एलिजिबल क्रेडिट यहां पर बन रहा होता है उस एलिजिबल क्रेडिट के पांच परसेंट तक का आप और क्रेडिट ले सकते हो for your missing invoices. Am I right? Yes sir.
लेकिन उसमें कट ऑफ डेट क्या पकड़ी जाएगी। अब जैसे मान लीजिए मैं यहां पर ले रहा हूं भाई साहब, इस ये मेरा पर्टिकुलर एक मंथ है यहां पर आकर, और मैं यहां अपना क्रेडिट ले रहा हूं, थ्री बी के अंदर अपना मैं क्रेडिट लेके चल रहा हूं। तो हम कौन सी डेट पर अपना जीएसटीआर टू ए चेक करके चलें कि इस डेट तक का बताइए भाई, यहां तक हमें चेक करके चलना है कि जहां पर जो भी मेरा बैलेंस अवेलेबल है उसका पांच परसेंट निकालूं मैं। तो उसके लिए एक सर्कुलर आया हुआ था पीछे ही, जिसमें बताया जाता है कि जीएसटीआर वन जिस दिन आप फाइल कर रहे हो, मतलब जो आपका ये जो डेट्स होती हैं जीएसटीआर वन टू जीएसटीआर वन, ये जो ब्लॉक होता है जितने पीरियड के लिए टू बी होता है, कह रहे ये वाला पकड़िए, कट ऑफ डेट वो पकड़ो जिस दिन आपका जीएसटीआर वन फाइलिंग की जाती है। This is the cut off date for checking the ITC balance कि आप कितने के लिए एलिजिबल थे, वो कट ऑफ डेट पकड़ता है। तो उस रिक्वायरमेंट को पूरा कर देता है आपका टू बी। तो टू बी के अंदर वो बैलेंस हमें वहां से मिल जाता है और उसका पांच परसेंट जाकर हम अपना आईटीसी कैलकुलेट कर लेते हैं। तो कहने का मतलब यह है इन सिंपल वर्डिंग्स में कि टू बी एक डिटेल्ड है, टू ए की जो इंफॉर्मेशन थी मंथली उनका एक प्रकार से स्क्रीनशॉट लेकर उनको अलग से ड्राफ्ट कर दिया गया है, डिटेल्ड है, और आपका जो थ्री बी है वो टू बी से यहां पर लिंक कर दिया गया है। ठीक है, तो इस प्रकार की बातें यहां पर थी मालिक जो मैंने आपके सामने रखी हुई हैं। तो ये था जी आपका। तो इस प्रकार से यहां पर आपका जो रूल नंबर 60 था वो मालिक कंप्लीट हो जाता है और ये तमाम प्रकार की बातें रिटर्न चैप्टर के अंदर आपकी आई हुई हैं, आप इन्हें खुद से पढ़कर देख सकते हैं। मतलब जितना भी था मैंने सारा कुछ पढ़ा दिया मालिक, लगभग दो घंटे का समय लगा दिया मैंने आपके इस रिटर्न चैप्टर के अंदर आकर कि विद इन सच टाइम, मतलब उस Q R M P S, Q R M P उसकी वजह से चेंजेस हैं आपके और साथ में इसकी वजह से हैं। ठीक है, तो कहां पर क्या रहेगा जी आपका, तो वो निल रिटर्न की बात होगी हमारी, यहाँ पर ये अपना <clears throat> IFF की बात आगे निकल के, फिर उसके बाद में फिर फॉर्म ये 60 आ गया कि कौन सा फॉर्म कहाँ जाके खुलेगा, फिर आपके G S T R two B की यहाँ से बात आ गई कि वो कैसे कैसे दिखाई देगा, है ना। और फिर फर्निशिंग ऑफ रिटर्न की हम बात कर ली कि डेट क्या रहेगी क्यू आर एम पी के लिए रिटर्न फर्निशिंग की डेट, वो सारी बातें आपकी यहाँ पर हैं। मैं तो कहूँगा कि आपको ये लीगल टेक्स्ट देखने की जरूरत भी नहीं है, जो मैंने आपको लिख कर दिया, जो नोटिंग करके दिया, वो अपने आप में मालिक यहाँ पर सफिशियंट है ऐसे करके। ठीक है, दूसरी बात मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि इसकी जो मैंने लाइक समरी बना कर दी है, कतई जहर समरी बना कर दी है, आपको पूरा पूरा मजा सा उसमें आ जाएगा। और समरी मैं आपको दिखाता हूं यहां पर आकर साहब, फाइलिंग ऑफ रिटर्न चैप्टर की, यहां से देखिएगा, ये रही इसकी समरी रिटर्न फाइलिंग चैप्टर की। इंट्रोडक्शन ऑफ क्यूआरएमपी स्कीम के अंदर क्या है क्यूआरएमपी स्कीम, कौन इसके लिए एलिजिबल आपका होता है, when to exercise the option, दो महीने पहले एक महीने बाद आप कर सकते हैं, और how to avail the option portal पर जाकर कैसे आपको अवेल करना है। उसके बाद में पेमेंट आपको कैसे करना होता है 35% के हिसाब से या फिर हर महीने आप असेस करते हो एक्चुअल बेसिस पर। सेल्फ असेसमेंट वाला ये आ गया अपना। How the registered buyer will get the credit, वही आईआईएफ वाली बात निकल के आ गई। इंटरेस्ट कैलकुलेशन, इसकी जो वर्डिंग से काफी घुमा फिरा के दे रखी थी, लेकिन इसमें सीधी बात ये निकल के आती है कि जब जितना मांगा, जब जितना मांगा सरकार ने उतना मैंने दिया, कोई ब्याज नहीं, और जब जितना मांगा उससे कम दिया तो जितना कम दिया जितने पीरियड के लिए उस पर ब्याज लगा दिया जाएगा। और करस्पॉन्डिंग इंपैक्ट आपके यहाँ पर भी आए हैं। और स्पेशली इसके अंदर आया था आपका G S T R, G S T R जो आपका लाइक टू बी है वो आपका यहाँ पर निकल कर आता है ऐसे करके मालिक। ठीक है जी, ठीक है सर। अच्छा जी, एक छोटी सी बात और बताऊं मैं आपको, चलो यही था बेसिकली। और इससे अब आपका चैप्टर कनेक्टेड है ई वे बिल का, तो आप जरा चलिए अपने ई वे बिल के चैप्टर की तरफ, वहां से इसकी कनेक्टिविटी निकल कर आती है साहब। तो मैं आ जाता हूं अपने ई वे बिल चैप्टर के ऊपर। ये रहा जी आपका ई वे बिल का चैप्टर साहिब। तो यहां पर आकर एक जो करस्पॉन्डिंग इंपैक्ट आया है blocking of e way bill, कि आपको ई वे बिल बनाने से कब रोका जा सकता है। पहली बात, जब आप जीएसटी सीएमपी जीरो एट आप अपना लगातार दो पीरियड के लिए फाइल नहीं करते हो तो आपको रोका जा सकता है। पुरानी बात, नया कुछ नहीं है। जीएसटीआर थ्री बी अगर आप अपना फाइल नहीं करते हो, जीएसटीआर थ्री बी फाइल नहीं करते हो आप अपना, तो भी आपको ई वे बिल नहीं बनाने दिया जाएगा। अब यहां पर आकर बोलते हैं कि अगर आपने जीएसटीआर वन फाइल नहीं किया, जीएसटीआर वन अगर आपने फाइल नहीं किया तो भी आपको ई वे बिल बना, सारा कुछ घूम का रहा है यार, वही मास्टर डायग्राम के ऊपर जीएसटीआर वन थ्री बी, मेरा जीएसटीआर वन या सप्लायर का जीएसटीआर वन, वही पिक्चर आपस में घूम रही है कि भैया ये फॉर्म बड़े महत्वपूर्ण है, ये आपको देने पड़ेंगे, नहीं दिए हम इनकी कंपैरिजन करेंगे, तुलना करेंगे, दिक्कत अगर निकल के आती तो हम छोड़ेंगे नहीं किसी भी कीमत पर। जीएसटीआर वन आपको भरना जरूरी, ये कहना क्या चाहते हैं, आपको जीएसटीआर वन भरना बेहद जरूरी है, थ्री बी भरना बेहद जरूरी है, सीएमपी जीरो एट भरना बेहद जरूरी है। और आपका ध्यान रखिए कुछ ऐसे कांड मत करना जिससे कि आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंड करना पड़े, बिकॉज सस्पेंड अगर हो जाएगा तब भी हम आपको ई वे बिल नहीं बना देंगे, आपका काम धंधा हम बीच में आकर रोक देंगे। तो GST where a person has not furnished the statement of outward GSTR one for any two months और क्वार्टर्स। सर टू मंथ्स मतलब, अरे भैया वही आप जानते हो कि ये मंथली भी और क्वार्टरली भी अपना आ जाता है एज द केस में भी। और आरसी आपकी अगर सस्पेंड आरसी अगर आपकी सस्पेंड हो जाती है, आरसी सस्पेंड कब हो सकती है? जब आप खुद अप्लाई करते हैं कि भाई हमें अब रजिस्ट्रेशन नहीं चाहिए, तो पहले सस्पेंड कर दिया जाता है, या अधिकारी कुछ इरेगुलरिटी पाता है तो, या फिर जीएसटीआर 1 और 2A के कंपैरिजन करने पर कुछ दिक्कतें आती हैं तो भी आपकी आरसी को सस्पेंड किया जा सकता है। अगर आपकी आरसी सस्पेंड हो गई है तो फिर आप यहां पर नहीं फाइल कर सकते, मतलब ई वे बिल अपना नहीं बना सकते। मोटी बात दिमाग में रख के चलना, GSTR 1, 3B, CMP 08 और आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंशन, यहां पर दिक्कतें हैं तो आपको ई वे बिल नहीं बनाने दिया जाएगा, ऐसे करके मालिक बोल दिया जाता है। ई वे बिल के अंदर एक छोटा सा बदलाव और किया गया है। यहां पर पहले 100 किलोमीटर लिखा होता था, अभी यहां पर 200 किलोमीटर कर दिया गया है। नॉर्मल कार्गो के लिए टाइम लिमिट हुआ करती थी, जो ई वे बिल की वैलिडिटी चेक करने के लिए कि ई वे बिल की लाइफ क्या रखी जाएगी उसके हिसाब से हम बात किया करते थे मालिक। तो वहां पर क्या बदलाव किया गया है मैं आपको बताना चाहता हूं। तो जैसे ये नॉर्मल कार्गो है आपका, एक होता है आपका ओवर डायमेंशनल कार्गो, कुछ इस तरीके से, ओवरलोड नहीं ओवर डायमेंशनल, कि जो कार्गो है उसकी डायमेंशंस और जो व्हीकल है उसकी डायमेंशंस थोड़ी डिफरेंट हो रही है, मतलब गुड्स बाहर निकल रहा है तो उसमें ट्रक की स्पीड थोड़ी स्लो हो जाती है। तो आपका नॉर्मल कार्गो है तो जो टाइम काउंट किया जाएगा पहले 100 किलोमीटर पर डे और पार्ट there of की हम बात किया करते थे, 100 किलोमीटर और part thereof per day, अब वो बस डबल कर दिया गया है 200 किलोमीटर और पार्ट there of, क्योंकि जिसमें क्या था कि आपको ना बार बार ई वे बिल को एक्सटेंड नहीं कराना पड़ेगा, क्योंकि अगर मान लीजिए एक व्यक्ति का ई वे बिल एक्सपायर हो गया है और फिर भी वो रोड पर ही दिखाई दे रहा है, अधिकारी पकड़ लेता है, तो ऐसे व्यक्ति का गुड्स सीज हो सकता है। तो यहां पर क्या था कि आजकल आप जानते हो भाई सड़कें बन रही हैं, समस्या पैदा हो रही है, कहीं भी रोक के खड़े जाते हैं, ट्रैफिक लग जाता है, तो ये देखने में आ रहा था कि ई वे बिल बार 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 एक्सटेंड हो रहे थे नॉर्मल केसेस के अंदर, क्योंकि यहां तो अच्छा खासा आपको समय दे रखा था कि 20 किलोमीटर की दे रखी थी, लेकिन यहां पर समय थोड़ा कम लग रहा था, तो इसलिए इस लिमिट को बढ़ा दिया गया, जिससे कि बार बार फ्रीक्वेंटली ई वे बिल के एक्सटेंशंस के हमें जरूरत ना पड़े। मल्टी मॉडल के अंदर वही सेम पिक्चर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि अगर मल्टी मॉडल आपका है, मतलब और उसमें मल्टी जैसे ट्रक भी है और उसमें एक मोड आपका वेसल का भी आता है, तो वहां पर जो लिमिट है आपकी ई वे बिल की जो लाइफ सेट करने की वो है 20 किलोमीटर पर डे और पार्ट there of ऐसे करके, तो उसमें कोई चेंज नहीं, वो वैसे के वैसे ही है, ये अपना वैसे के वैसे, बस यहां 100 का 200 हुआ है। इस प्रकार से हमारे दो चेंजेस आपके ई वे बिल के अंदर रखवाए गए हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। तो आज की कथा हम यहाँ पे अपनी समाप्त करके चलते हैं मालिक, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, खुश रहना।